जीरो टू वन पीटर थील हिंडी ओडियोबुक डोट कॉम प्रस्तावना व्यवसाई में हर मोका केवल एक बार आता है अगला बिल गेट्स एक ओपरेटिंग सिस्टम नहीं बनाएगा अगला लेरी पेज या सरगई वरीन एक सर्च इंजन नहीं बनाएगा और अगला मार्क जुकरबर्ग एक सोसल नेटवर्क साइट नहीं बनाएगा यदि आप इन लोगों की कोपी बना रहे हैं तो आप उनसे सीख नहीं रहे हैं बेशक कुछ नया बनाने के बज़ाए किसी भी मोडल में थोड़ा फेर बदल कर नकल बनाना आसान है एसा करना दुनिया को एक से एन तक ले जाना है लेकिन हर बार जब हम कुछ नया बनाते हैं तो हम जीरो से एक तक जाते हैं हर बार कुछ नया बनाने के कारिया के परिणाम बहुत ही अलग और अजीब होते हैं जब तक कम्बनिया नई चीजों को बनाने के कठिन कारिय में निवेश नहीं करती है, तब तक वे भविश्य में ऐसफल ही रहेंगी, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उनके मुनाफ़े आज कितने बड़े हैं, हमें जो विरासत में मिला है, वह व्यावसाई की पुरानी त संभव है, यह स्थिती 2008 के संकट से कहीं जारा बगतर दिखाई देती है, आजकल की सरवतम मान्यताओं के कारण नए रास्ते अवरुद हो गई हैं, विशाल परसासनेक नोकर्शाहों की दुनिया में सारवजनिक और नेजी, दोनों ही एक नए रास्ते की तलास में एक चमत कार की उम्मिद लगाए बैठे हैं, यदि अमेरिकी व्यवसाय सभल होने जा रहा है, तो हमें असल में सैंकडों नहीं, हजारों चमतकारों की आवशकता होगी, यह एक महतपूर्ट तका निराशा जनक तत्य है, कि मनुश्य अन्य जातियों से ज़्यादा, चमतकारों के का चमता बढ़ाने की तकनिक को खोजता रहता है, प्रोधोगी की चमतकारी है, क्योंकि यह हमें हमारी मौलिक चमताओं को उचस तर तक पहुंचाने के लिए कम से कम करने की अनुमती देती है, अन्य जानवरों को सहज रूप से बांधों या हनिकॉन जैसे चीजों को बनाने के लिए प्रेरित किया जाता है, लेकिन हम के वलवे हैं जो नई चीजों का आविश्कार कर सकते हैं और उन्हें बनाने के बहतर तरीके खोज सकते हैं, मनुश्य तैन नहीं करते हैं कि पहले से दिये गई विकल्पों की कुछ, बर्माडिय सूची से विकल्प बनाकर क्या बनाना है, इसके बजाए नई टेकनोलोजी बनाकर हम दुनिया की योजना को फिर से लिखते हैं, ये प्रात्मिक सकते हैं जो हम दूसरे ग्रेडर को सिखाते हैं, लेकिन उन्हें ऐसे दुनिया में भूलना आसान है, जहां हम जो भी करते हैं, वह दोराया जाता है, जो पह संस्थापक और फिर फेस्बुक सैंकणो स्टार्ट अप में निवेशक के रूप में सिखा है, लेकिन जब मैंने कई पैटर्न देखे और उन्हें यहां से जोडता हूँ, तो यह पुस्तक सफलता के लिए कोई सुत्र नहीं देती है, सिक्षन उद्मियता का विरोधवास यह है कि एसा सुत्र आवशक रूप से अस्तितों में ही नहीं हो सकता, क्योंकि प्रतेक नवाचा नया और अनुठा है, दरसल मैंने देखा है कि एक मातर सबसे सक्टिशाली पैटर्न यह है कि सफल लोगों को ऐ प्रत्याशित स्थानों में मुल्य मिलता है, और वे सुत्रो के बारे में एक कोर्ट से उत्पन होती है, जिसे मैंने 2012 में स्टैन्फोर्ड में पढ़ाया था, कोलेज के कुछ सात्र विशेस्ताओं में बेहद कुशल बन सकते हैं, लेकिन कई लोग कभी नहीं सीखते कि व्यापक दुनिया में उन कुशल के साथ क्या करना है, कक्षा को पढ़ाने में मेरा प्रात्मिक लक्षय था, कि मेरे चात्रों को अकादमिक विशेस्टा उन दुवारा बनाए गए ट्रैकों से परे व्यापक भविशे में देखने के लिए मदद करें, उन चात्रों में से एक, ब्लैक मास्टर ने विश्तरत कक्षा नोट्स ले लिए, ज एसा कोई कारण नहीं है कि भविशे के वल स्टैन्फोर्ड या कोलेज में या सिलिकोन वैली में ही है, धन्यवाद, हिंदी ओडियोगुक डोट कॉम, आईए चलते हैं अध्याए एक की और, जो है भविशे की चुनोती, 021, हिंदी ओडियोगुक डोट कॉम, अध्याए एक, भविशे की चुनोती, जब भी मैं किसी नोकरी के लिए किसी का साक्षात कर लेता हूँ, तो मैं इस सवाल से शुरू करता हूँ, क्या आप कोई ऐसा महतवपूर्ण सत्या जानते हैं, जिससे बहुत कम लोग सहमत हों, यह सवाल सुनने में आसान लगता है, क्योंकि यह सीधा है, असल में इसका जवाब देना बहुत मुश्किल है, यह बोधिक रूप से कठिन है, क्योंकि स्कूल में हर किसी को जो ग्यान सिखाया जाता है, वह परिभासा पर निर्वर करता है, और यह वग्यानिक रूप से भी कठिन है, क्योंकि उत्तर देने का प्रियास करने वाला कुछ ऐसा कहेगा, जो जारा पर सिद्ध नहीं है, जिसे वो जानता है, हम जानते हैं कि शानदार सोज दुरलब है, लेकिन यह भी तो सच है, कि साहस प्रतिभा की तुलना में कम नहीं होना चाहिए, आम तोर पर मैं इस तरह के उत्तर सुनता हूँ, हमारी सेक्षनिक पर नाले टूट गई है, और ततकाली से ठीक करने की जरूरत है, या अमेरिका ऐसा धारन है, या कोई भगवान नहीं है, आदी आदी ये बुरे जवाब है, पहला और दूसरा कतन सत्य हो सकता है, लेकिन कई लोग पहले से ही उनके साथ सहमत है, तीसरा उत्तर बस एक परिचित पहस को एक दरब ले जाता है, एक अच्छा जवाब निमन लिकित जैसा हो सकता है, अधिकांस लोग इसमें विश्वास करते हैं, लेकिन सत्य इसके विवरित है, मैं इस अध्याय के बाद में अपना उत्तर दूंगा, इस विरोधाबासी प्रशन का भविश्य के साथ क्या सबंद है, सबसे कम शब्दों में इसका आर्थ यह है, कि भविश्य बस आने वाले सभी ख्षेनों का एक सेट मात्र है, लेकिन भ यह है एक एसा समय होगा जब दुनिया आज से अलग दिखाई देगी, इसका मतलब है कि अगर हमारे समाज में अगले सो वरसों तक कुछ भी नहीं बदलता है, तो भविश्य सो साल से अधिक दूर है, अगर अगले दसक में चीज़े मूल रूप से बदलती हैं, तो हात में है, कोई भी भविश्य की सटीक भविश्यवानी नहीं कर सकता, लेकिन हम दो चीज़ें जानते हैं, कि कुछ अलग होने जा रहा है, और यह है आज की दुनिया का मूल है, विरोदाबासी प्रशन के अधिकांस जवाब वर्तमान को देखने के विभिन तरीके हैं, अ प्रगती का भविश्य है, जब हम भविश्य के बारे में सोचते हैं, तो हम प्रगती की उमीद करते हैं, वह प्रगती दो रुप्वों में होती है, शेतीज या होरीजेंटल प्रगती या व्यापक प्रगती का आर्थ उन चीजों की नकल बनाना है, जो एक से इन तक काम कर होरिजेंटल प्रगती की कल्पना करना आसान है क्योंकि हम पहले ही जानते हैं कि यह कैसा दिखता है। और वैसे ही सो टाइप राइटर बनाते हैं तो आपने क्षतिज यानि होरिजेंटल प्रगती की है। चीन वेस्वी करन का बेहतरिन उधारन है। इसकी 20 साल की योजना आज के अमेरिका की तरह बना है। चीनी हर उस सामान या सेवा की नकल बना रहा है जो विक्सित दुनिया में पहले से मौजूद है। 19 सदी के रेल बार्ग, 20 सदी के एर कंडिशनिंग और यहां तक की पूरे शहर भी। वे चीजों को बनाने की प्रोसेस के कुछ स्टेप पही छोड़ते या बदलते हैं। जैसे उधारन के लिए वे सीधे लेंड लाइन स्थापित किये बिना वाइरलेस पर जा रहे हैं। आखिर में वे सभी की नकल ही तो बना रहे हैं। टेक्नोलोजी वर्टिकल प्रगती 0 से 1 का बहतरिन उधारन है। हाल के दसकों में सूचना प्रगती की तीवर प्रगती ने सिलिकोन वैली को सामन्य रूप से टेक्नोलोजी की राजदानी बना दिया है। क्योंकि कम्प्यूटर के लिए तकनीक सीमित होने का कोई कारण नहीं है। उचित रूप से समझने के लिए चीजों को बनाने का कोई भी नया और बहतरिन तरीका तकनीक ही है। चुकि वैस्वीकर्ण और तकनीक प्रगती के दो भिन तरीके हैं। इसलिए दोनों एक ही समय में या तो हैं या नहीं है। उधारन के लिए वैस्वीकर्ण और तकनीक ने सन 1815 से 1914 तक तेजी से विकास किया पहले विश्वीकर्ण और किसिंजर की यात्रा के बीच 1901 में चीन के साथ सबंदों को फिर से खोलने के प्रियास हुए उस समय चीन में तेजी से तकनीकी विकास तो हो रहा था लेकिन वैस्वीकर्ण अभी ने के समान ही था 1901 के बाद हमने सीमित तकनीकी विकास के साथ तेजी से वैस्वीकर्ण देखा है जो ज़्यादातर information technology तक ही सीमित है वैस्वीकर्ण के इस युग में हमारे लिए कल्पना करना आसान है कि आने वाले दस्कों में अधिक एक रुपता और समानता आएगी यहां तक कि हमारी रोजमर्रा की भासा भी बताती है कि हम एक प्रकार से तकनीकी इतियास के अंत में विश्वास करते हैं दुनिया के विभाजन से हमारा तात्प्रिय है कि तथा कतित विक्सित और विकास सिल देशों में बटवारा विक्सित दुनिया के देश पहले से ही प्राप्त करने योग्य चीजों को प्राप्त कर चुके हैं और गरीब देश इन चीजों को पाने के लिए दोड़ लगा रहे हैं लेकिन मुझे नहीं लगता कि यह सच है विरोधाबासी प्रशन का मेरा जवाव यह है कि जादातर लोग सोचते हैं कि दुनिया का बविश्य वैस्विकन द्वारा परिवाशित किया जाएगा लेकिन सच जाउत पादन को दुगना कर देता है तो यह इसके वाईयू परदुशन को भी दुगना कर देगा यदि भारत के लाकों परिवार अमेरिकियों की दिन्चरिया अपनाएगा और केवल अपने आपको पास्चात्य जिवन शैली से परिपूर्ण करने में लगा रहा तो परे जब संसादनों की दुनिया में नई तकनीक के विना वैस्वी करन ऐस्थाई है नई तकनीक कभी भी इतिहास की एक स्वयचालित विसेस्ता नहीं रही है हमारे पूर्वद स्थेर वैन्यून समाज में रहते थे जहां सब भलता केवल दूसरों की चीजों को जब्द करना मा नोंने धन कमाने के केवल कुछ ही नाममात्र के नए विकल्ब बनाए और लंबे समय तक वे उपाए एक ओसत व्यक्ति को कठिन जीवन से बचाने के लिए परियाप्त नहीं थे फिर लगबग दस हजार वर्सों बाद प्राचीन योग में क्रिशी, पवंचकी, मिट्टी के बरतन और सोल्वी स्तावदी में एस्ट्रो लेप्स और फिर अजानक आधुनिक दुनिया ने 1760 के दसक में भाप इंजन के आगमन से लगबग 1970 तक निरंतर तक्निकी परगती क परिणाम स्वरू हमारी किसी भी पिछली पीडी की कलपना के मुकाबले हमें एक अमीर समाज विरासत में मिला है हमारे माता पिता और दादा दादी को छोड़कर कोई भी पीडी 1960 के दसक के अंत में जो सोचते थे कि यह प्रगती इसी तरह निरंतर चलती रहेगी वे उन्होंने उमीद की थी कि वे घर के लिए बहुत सस्ती विजली का उप्योग करेंगे और एक चार दिवसिया टूर बनाकर चंदरमा पर छुट्टियां मनाएंगे पर वहन नहीं हुआ हमारे स्मार्टपोन हमें इस तथ्य से भी विजलित करते हैं कि हमारे आसपास का परिवेश अजीब तरह से पुराना है केवल कम्प्यूटर और संचार के मादेमों में नटकिये रूप से सुधार हुए हैं इसका मतलब यह नहीं है कि हमारे माता पिता एक बहतरीन भविशे की कलपना करने में गलत थे बस वे तो केवल कुछ स्वेचालित होने की उमीद कर रहे थे आज हमारी चुनोती नई टेकनोलोजी की कलपना और निर्मान करना दोनों है जो बीस्वी स्थाब्दी की तुलना में एक्किस्वी स्थाब्दी को अधिक शांतिपूर्ण और समरद बना सकते हैं स्टार्टप सोच नई तकनीक नए उदमियों से शुरू होती है जिसे स्टार्टप कहते हैं राजनिती में संस्थापक पिता से विज्ञान तक रोयल सोसाइटी से चेर फेल्ड सेमी कन्डेक्टर के व्यापार तक मिशन की भावना से जुटे लोगों के चोटे समूँ ने दुनिया को बहतर बनाने के उदेश्य से काम किया और दुनिया को बहतर बना दिया इसके लिए सबसे आसान स्पस्टी करन नकारात्मक है बड़े संग्ठनों में नई चीजों को विक्षित करना मुश्किल है और इसे अपने आप करना भी मुश्किल है नोकर शाही पदा नुकरम दीरे दीरे बढ़ते हैं और लाबों को हानी से दूर रखते हैं दूसरी तरफ एक अकेला परतिवावान इंसान कला या साहिते के क्षेतर को तो बढ़ा सकता है लेकिन वे है कभी भी पूरे उद्ध्यों को नहीं बना सकता है स्टारट अप इस सिद्धान पर काम करते हैं कि आपको समान प्राप्त करने के लिए अन्य लोगों के साथ काम करने की जरूरत है लेकिन आपको भी इतना छोटा रहने की आपशकता है ताकि आप वास्तों में वह काम कर सकें सकारात्मक रूप से परिवासित स्टार्ट अप उन लोगों का सबसे बड़ा समू है जिने आप एक अलग भवशे के निर्वान की योजना के बारे में समझ सकते हैं एक नई कंपनी की सबसे महत्वपून टाकप नई सोच है जो अपने सहचरों को सोचने के लिए हावशक सुतंतरता प्रदान करती है यह पूस्तक उन प्रशनों के बारे में है जिनके आपको उत्तर जानना चाहिए कि नई चीजों की खोज में सफल कैसे हुआ जाए ग्यान का कोई मैनुवल या रिकोर्ड नहीं है बलकि सोचने का ही अभ्यास है क्योंकि स्टार्ट अप को यही करना है प्रशनों से प्राप्त विचारों के माद्यम से व्यवसाई पर पुनर विचार करना वै उसमें आवशक बदलाव लाकर दुनिया के जीवन स्तर में बदलाव लाना धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक डोट कों आईए चलते हैं अध्याई दो की ओर आपका दिन शुब हूँ अध्याई दो साल 1999 की तरह उच्छो मनाई हिंदी ओडियोबुक डोट कों यक्ष प्रशन वह कौन सा मैतव पूर्ण सत्य है जिससे कुछ लोग सैमत है इस प्रशन का सीधा उत्तर दे पाना मुश्किल है सीधे उत्तर दे शुरुवात से शुरु करना आसान हो सकता है क्या सभी इस पर सैमत है व्यक्तियों में काम के प्रति पागलपन दुरलब है लेकिन समूहों, पार्टियों, वैराश्ट्रों में यह नियम की तरह काम करता है निच्षे ने पागल होने से पहले लिखा था कि यदि आप एक ब्रह्मपुर्ण लोग प्रिय दारना की पहचान कर सकते हैं तो आप इसके पीछे छिपी हुई चीजों को पा सकते हैं यह एक विरोदावासी सकते हैं एक प्रारंबिक सत्य पर विचार करें कंपनिया पैसे कमाने के लिए बनी है इसे खोने के लिए नहीं यह सोच स्पस्ट रखनी चाहिए लेकिन 1990 के उतरार्द में कई लोगों के लिए यह इतनी स्पस्ट नहीं थी जब तक कि किसी का भी उज्वल वविशे के लिए किया गया निवेश पूरी तरह दूब नहीं गया नई अर्थव्यवस्ता की परंपरिक ज्यान का आदिकारिक स्विकारियमत है कि छोटे-छोटे लाब पैदल सैनिकों की तरह लाबदायक होते है परंपरागत मानेताएं है कि केवल हमें नुक्सान के समय ही बीटी बातों की जांज करने की याद आती है जब भी कोई बड़ा नुक्सान होता है तो बस यह ہیں एक बुलबले की भांती ही होता है लेकिन जब ये बुलबले दिखाई देने लगे तब हमें मैदान नहीं छोड़ना चाहिए 1939 के बाद 90 के दसक का इंटरनेट बूम सबसे बड़ा बुनवुला था इसने टेकनोलोजी के बारे में हमारे सबी स्थापिद विश्वासों को पूरी तरह तहस नहस कर दिया था स्पस्ट रूप से सोचने का पहला कडम यह है कि हम अतीद के बारे में क्या जानते है 90 के दसक का संक्षिप्त इतिहास 1990 के दसक की एक अच्छी छवी है हम इसे एक स्मरग आशावादी दसक की रूप में याद करते हैं जो इंटरनेट बूम के साथ स्माप्त हुआ हम एक दसक तक वैस्विक संदर्ब से दूर ही रही थे नवंबर 1989 में बरलिन की दिवार हटने के साथ 90 के दसक की शुरुआत उल्लास के साथ हुई यह अल्प कालिन था 1990 के मध्य तक संयुक्त राजे अमेरिका में मंदी का दोर था तक्निकी रूप से मंदी मार्च 1919 में स्माप्त हुई लेकिन इसकी गती धीमी थी और जुलाई 1929 तक वेरोजगारी बढ़ती रही मैनुपेक्चरिंग सेक्टर भी पूधी तरह से पुन और जीवित नहीं हुआ था सेवाक्षेत्र की अर्थवे वस्ता में बदलाओ लंबा और दर्दनाग था 1992 से 1994 के अंत तक बहुती उदा सिंता का समय था इन दिनों केबल टीवी पर मातर सुमालिया में मरत अमेरिकी सैनिकों के समाचार ही प्रसारित होते रहते थे वैस्वी कर्ण और अमेरिकी प्रतिसपरदा के बारे में चिंता और ज़्यादा तब होने लगी जब रोजगार का बहाव मेक्सकों की तरफ तेज हो गया इस निराशावादी माहूल ने ततकालिक राश्टरपती बुस को कारेले से बाहर कर दिया और आस पे रोटकी 1992 में लगवग 20% अधिक मोटों से प्रिया जीत हुई साल 1912 में थियोडोर रुजवेल्ट के बाद यह तरतिय पक्स के उमिदवार के लिए सबसे अच्छी जीत रही लेकिन इस जीत के बाद जो निर्वान जैसे बैंड, तेज संगी और हीरोई नादी की और संस्कृतिक आकरशन से भी आशा या आतों विश्वास परति भिम्बित नहीं होता था सिलिकोन वैली भी सुस्त मैसूस कर रही थी, जापान सेमी कंड़क्टर युद जीत रहा था यूजर फ्रेंडली वेब ब्राउजर ने होने की वज़े से इंटरनेट अभी तक आंशिक रूप से चल रहा था लेकिन इसका वानेजी कुप यूग 1992 के अंत तक परतिबंदित था जब मैं 1985 में स्टैनफोर्ड कहुंचा तब वहाँ पर कंप्यूटर साइंस की बजाई इकोनिमिक्स विशेज सबसे लोग प्रिये था विश्विद्यले परिशर में ज़्यादातर लोग तकनिकी क्षेतर को मूर्ख तापूर्ण यहां तक कि इसके बारे में बात करने वाले को गवार तक कह दिया जाता था लेकिन इंटरनेट ने सब कुछ बदल दिया मोजेक ब्राउजर को आधिकारिक तोर पर नॉम्बर 1993 में रिलीज कर दिया गया जिससे लोग नियमित इंटरनेट का प्रियोग करने लगे मोजेक नेटस्केप में बदल गया जिसने 1994 के अंत में अपने नेविगेटर ब्राउजर को जारी किया बारा महिने के अंदर ही नेविगेटर इतना मशुवर हो गया कि जनवरी 1995 में ब्राउजिंग बाजार के उप्योग को 20% से बढ़ा कर 80% कर दिया नेटस्केप अगस्त 1995 में अपना IPO लाने में सक्षम हो गया था बहले ही वह अभी तक लाब दाइक स्तिती में नहीं था पांच महिने में ही नेटस्केप के शेर का स्टोक भाव 28 डोलर से 134 डोलर परतिशेर तक बढ़ गया था अन्य तकनिकी कंपनिया भी तेजी से बढ़ रही थी याहू अप्रेल 1996 में 848 मिलियन डोलर की वैलिवेशन के साथ सारवजनिक हो गया एमेजोन की कीमत मई 97 में 438 मिलियन डोलर थी 98 के वसं तक प्रतेग कंपनी के शेरों की कीमत चोगुनी से भी अधिक हो गयी अनेक मार्केट क्रिटिक्स ने गयर इंटरनेट कंपनियों के मुकावले इंटरनेट कंपनियों की कमाई और राजसों के गुणांकों पर सबसे ज़ादा सवाल उठाया अब यह निशकर्ष निकालना आसान था कि बाजार पागल हो गया था निशकर्ष समझ में आया लेकिन कलत समय पर डिसंबर उन्निस्सों चानमे में बुलबुले फटने से तीन साल पहले फेड चेर्मेन एलन ग्रीन स्पैन ने चितावनी नी थी कि अनावशक रूप से बढ़ी होई एसेट वेल्यू तरकेन अधिक्ता हो सकती है टेक्नोलोजी के निवेशक उच्छा में थे लेकिन यह स्पष्ट नहीं था कि वे कितने तरकेन थे यह जानना बहुत आसान है कि उस समय बाकी दुनिया में चीजें बहुत अच्छी तरह से नहीं चल रही थी पूरवी एसेई विद्य संकत जुलाई 1997 में आया क्रोनी पूंजीवाद और भारी विद्यसी करज ने थाई, इंडोनेशियाई और दक्षिन कोरिया यार्थवे वस्ताओं को उनके गुटनों के बल बैठा दिया था अगस्त 2008 में रूबल संकत उबरकर सामने आया डिफाल्टर हो गया अमेरिकी निवेशक पूरी तरह पर बाधार्थ व्यवस्ता को लेकर डरे हुए थे डाउजोंस ओध्योगिक सुचकांक उसत दिनों के मुकावले 10 प्रतिसत से वियदिक किर गया था लोगों का चिंतित होना स्वभाविक था रूबल संकट के कारण लोग टरम कैपिटल मैनेजमेंट एक अत्यदिक लिवरेज यूजर हेज फंड अस्तितों में आया 1998 के उत्राद में LTMC 4.6 बिलियन बचाने में कामियाब रहा और फेड ने बड़े पैमाने पर बेलव प्राप्त कर और ब्यासदरों में कमी कर सिस्टमिक आवदा को रोकने के प्रियास किये यूरोप इसे बेहतर तरीके से मैनेज नहीं कर पाया जनवरी 1999 में बड़े संदे और उदासिंता के समय में यूरो को लॉंच किया गया यूरो की कीमत अपने जनम यानि व्यापार के पहले दिन 1.19 डोलर हो गई थी लेकिन दो साल के भीतर यह 0.83 डोलर का रह गया था साल 2000 के मद्दे में G7 सेंटरल बैंकरों को इसे मल्टी बिलियन डोलर के हस्क शेप के साथ आगे बढ़ाना पड़ा तो सितंबर 1998 में शुरू होने वाले अलकालिन डोट काम भूम की प्रश्ट भूमी एक एसी दुनिया थी जिसमें कुछ भी काम नहीं कर रहा था पुरानी अर्थव्यवस्ता वेस्वी करन की चुनोतियों का सामना नहीं कर सकी काम करने के लिए कुछ जरूरी था और वहे भी बड़े पैमाने पर काम करने के लिए भविश्य सभी के लिए बहतर होगा एप्रतेक्स प्रमान से इंटरनेट की नई अर्थव्यवस्ता आगे के लिए एक मातर रास्ता था सितंबर 1998 में से मार्च 2000 तक का पूम सितंबर 1998 में से मार्च 2000 तक के वल 18 महिने तक ही डोट कॉम उलास पागलपन के स्तर तक था इसे हम सिलिकोन वैले की सोने की दोड़ कह सकते हैं हर जगे पैसा था और उच्छा जनक लोगों की कोई कमी नहीं थी हर हपते दरजनों नए स्टार्ट अप ने सबसे भवया लॉंचिंग पार्टी देने की परतिस परदा की लेकिन पेपर करोड़ पती हजारों डोलर के डिनर बना रहे थे और अपने स्टार्ट अप के शेरों के साथ बुगदान कर रहे थे कभी-कभी यह काम भी कर जाता था लोगों के जूंड बड़ी पगार वाली अच्छी नोकरियां चोड स्टार्टम ने शामिल हो रहे थे एक चात्र जो मुझे पता था कि 1999 में छे अलग-अलग कम्पनियों को चला रहा था आम तोर पर इसे 40 वर्षी असना तक होने के बाद एक बार में आदे दर्जन कम्पनियों को शुरू करने के लिए पागल माना जाता है लेकिन 90 के उत्रार्द में लोग विश्वास कर सकते थे कि यह एक विजेता उद में था सभी को यह पता होना चाहिए था कि बूम एस्तिर था सबसे अधिक सफल कम्पनियां एक तरह के एंटी विजनस मोडल को गले लगाने लगी थी जहां वे पैसा खो देते थे जैसे संगीत बजने पर लोगों को नाचने के लिए दोश देना तरक हिन लगता है वैसे ही यह तरक हिन्तावी तरक संगत थी कि अपने नाम के पीछे डोटकोम जोडने से रातो रात आपका मुल्यदोग ना हो सकता है पेपाल भूम जब मैं 1999 में पेपाल चला रहा था तो मैं अपने कामों से डर गया था इसलिए नहीं कि मैं अपनी कमपनी में विश्वास नहीं करता था लेकिन इसा लग रहा था कि यहां पर हर कोई हर किसी पर विश्वास करने को तैयार था जहां भी मैंने देखा लोग कमपनी शुरू कर रही थे और कमपनीों को बंद कर रही थे एक परिचित वेक्ति अभी ने मुझे बताया कि कैसे उसने अपनी कमपनी को शुरू करने से पहले अपने बेडरूम से आई पियो की योजना बनाई थी उसे यह बिलकुल वी अजीब नहीं लगा इस तरह के बातावर्ण में सैदान्तिक रूप से अभीने करना संकी लग रहा था कम से कम पेपाल के पास तो एक उप्योगत बड़ा मिशन था हम अमेरिकी डोलर की जगए एक नई इंटरनेट मुद्रा बनाना चाते थे हमारा पहला उत्पाद लोगों को एक पाम पीडिये से दूसरे में पैसे बेजना था इस विचार को दस सब से खराब व्यवसाइक विचारों में से एक चुना हालांकि पत्तरकारों को छोड़कर उस उत्पाद के लिए किसी का भी कोई उप्योग नहीं था पाम पीडिये अब भी एलोग प्रिये ही थे इसकी जगे इमेल पहले से ज़्यादा परसलन में था इसलिए हमने इमेल के द्वारा पैसे बेजने और प्राब्द करने का एक तरीका अपनाने का फैसला किया 1999 के अंत तक हमारे इमेल से बुगतान के उत्पाद थे अच्छी तरह से काम करना शुरू कर दिया कोई भी हमारी वेबसाइट पर लोगिन कर सकता है और आसानी से पैसे ट्रांसपर कर सकता है लेकिन हमारे पास प्रयाप्त गरहात नहीं थे विकास धीमा था और खर्च बढ़ गए पेपाल के काम करने के लिए हमें कम से कम दस लाग उप्योग करताओं के वल्यूम को अपनी ओरा कर्शित करने की आवशकता थी अगर भी ग्यापन किया जाए तो इसकी लागत कमाई से ज़्यादा थी बड़े बैंकों के साथ करार पर बावी नहीं हो रहे थे इसलिए हमने लोगों को साइन अप करने के बगले में कुछ बुगदान देने का फैसला किया हमने नई ग्राहक को शामिल होने के लिए दस डॉलर दिये और जब भी उसने किसी मित्र को साइन अप करवाया तो हमने उने रैफरल के तोर पर दस डॉलर और दिये वे ऐस उरक्षित थी जब आप लोगों को अपने ग्राहक बनने के रूप में बुक्तान करते हैं तब गुनात्मक उरदी के साथ साथ आप अपनी सरंचना लागत को भी बढ़ा लेते हैं उस समय यह ऐसा मन्य लागत समान्य थी लेकिन हमने सोचा कि हमारी बढ़ी लागतें क कम थी एक बड़े कस्टमराधार के बाद पेपाल ने ग्राहकों के लेंदेन पर एक छोटा सा सुल्क लगाकर अपने लाग के लिए एक आसान वे बहतरिन रास्ता निकाल लिया था हम जानते थे कि हमें उस लक्षे तक पहुँचने के लिए और अधित दनाश्य की आफशक के लिए अपने मिशन में निवेश्कों के विश्वास की अपेक्शन नहीं कर सकते थे इसलिए हम धन जुटाने के लिए तेजी से काम कर रहे थे 16 फरवरी 2000 को वर्ल स्टिर्ज जनरल ने हमारे वाइरल विकास की सराहना करते हुए एक कहानी सुनाई और इन्वेस्टर्स को सुझाओ दिया कि पेपाल की कीमत 500 मिलियन डॉलर के पार थी हमने अगले महीने 100 मिलियन डॉलर जुटाई हमारे मुखे निवेस्टर्स को ने जर्नल के मुल्यांकन को आधिकारिक रूप में स्विकार कर लिया अन्या निवेसक निवेस की जल्दबाजी में थे एक दक्षिन कोरियाई फरम ने बिना पहले कोई सोदेवाजी किये या किसी दस्तावेस पर हस्ताक्सर किये बिना मुझे 5 मिलियन डॉलर वायर किये थे जब मैंने पैसे वापस करने की कोशिश की तो उन्होंने मुझे नहीं बताया कि इसे कहां भेजना है मार्च 2000 में जब हमने अपने आपको मार्केट में स्तापित कर भेजना शुरू किया तब इसमें पेपाल को सफलता मिलने शुरू हो गई थी जैसे ही हमने सोदे की डील फाइनल करना शुरू किया तब भूम का बुलूला फट गया सीख सिखी नासडग मार्च 2000 के मद्दे में अपने चरम सुचकांग 5048 पर पहुंच गया और फिर अपरेल के मद्दे में यही सुचकांग 3321 तक गिर गया जब अक्टूवर 2002 में यह सुचकांग 1114 पर पहुंचा तब देश ने 90 के दसक के तकनिकी आशावाद के खिलाब किये गई बाजार के पतन की व्याठ्या को सही माना कार्नुकोपियन उमीद के अनुसार इस यूग को मुर्ख लालच के यूग का पुने लेवल लगा दिया गया और इसे स्थाई माना गया हर किशे ने भविश्य को मौलिक रूप से एनिस्चित्ता के रूप में मानना सीखा और योजनाओं को तिमाईयों के बजाई वर्सों में मापा जाने लगा वैस्वी कर्ण ने भविश्य की आसा के रूप में टेकनोलोजी को बदल दिया 1990 के प्रोम ब्रिक टूप क्लिक विचार ने उमीद के अनुसार काम नहीं किया निवेशक इंटो यानि आवास और ब्रिक्स यानि वैस्वी करण पर वापस लोट गए नतीजा इस बार रियल इस्टेट के रूप में एक और भूम का पुलवुला सिरिकोन वैली में फसे उदमियों ने डौटकाम दुरगटना से चार बड़े सबग सीखे जो आज भी व्यापारी वर्ग को मार्गदर्शन देते हैं पहला व्रदशील प्रगती करें बड़े लक्षों ने भूम के बुलबुले फूलाए इसलिए उन पर जादा निर्बन नहीं होना चाहिए कोई भी जो कुछ महान करने में सक्षम होने का दावा करता है वह संदे में होगा और जो भी कोई दुनिया को बदलना चाहता है वह अधिक विनमर होना चाहिए छोटे वरदसील कदम एक मातर सुरक्षित मार्ग है दूसरा नरम वैद लचिले रहो सभी कंबनियों को हर समय लचिला होना चाहिए आपको पता नहीं होता कि आपका व्यावसाई क्या करेगा और योजना बनाना ठकाऊ वे कठिन काम है इसके बजाए आपको चीजों को पुन्रावर्ती करने की कोशिश करनी चाहिए और उद्मिता सिल्टा को जीरों से शुरू करना चाहिए तीसरा परतियोगिता में सुधार करें समय से पहले एक नया बाजार बनाने की कोशिश मत करो आपके पास एक वास्तविक व्यावसाई है यह जानने का एक मातर तरीका है कि पहले से ही मौजूद गिराहक से शुरुवात करना है इसलिए आपको सफल परतिस परदियों द्वारा पहले से पहचाने जाने युग्य उत्पादों में सुधार करके अपनी कमपनी का निर्मान करना चाहिए चोथा उत्पाद पर ध्यान के अंदिरित करें विक्री पर नहीं यदि आपके उत्पाद को बेशने के लिए विग्यापन या सेल्स पोर्स की आवशक्ता है तो यह प्रयाप्त नहीं है नई तकनीक मुख्य रूप से उत्पाद के विकास से संबंदित होती है वित्रण के बारे में नहीं किरावट के दोर में विक्यापन या प्रयाप्त होते हैं इसलिए केवल टिकाव तकनीक ही असल विकास है ये सबक स्टार्टप दुनिया में सिधांत बन गई है जो लोग उन्हें अंदेखा करेंगे उन्हें साल 2000 में आने वाली प्रोदोगी की दुरगटना को आमंतरित करने वाला माना जाएगा और फिर भी इसके विपरित सिधांत शायद अधिक सही है पहला तुछता से साहस का जोखिम उठाना बहतर है तूसरा योजना नए होने के तुलना में खराब योजना बेहतर है तीसरा परतिस परदी बाजार लाग कम करते हैं चोथा बिक्री उतनी ही महतोगून है जितने की उतपाद यह सच है कि प्रोदोगी की में एक बबल था 90 का उतराद अभिमान करने का समय था लोग 0 से 1 तक जाने में विश्वास करते थे लेकिन वास्तों में बहुत कम स्टार्टप वहां पहुँच रहे थे और कई लोग इसके बारे में केवल बात ही करते थे लेकिन लोगों ने सोचा कि कुछ नए करने से तो अच्छा है कि कुछ करने के तरीके खोज जाए मार्च 2000 का बाजार अपने उच्छ सिखर पर था कम स्पष्ट लेकिन अधिक महत्वपूर्ण यह सपलता की चोटी भी थी लोगों ने इसमें वहिश्य देखा कि हमें नई तक्निक कितनी दूर वे सुरच्छित रूप से वहां पूँचने में मदद करेगी और फिर इसे स्वें बनाने में सक्षम होने का फैसला किया हमें अभी भी नई तक्निक की आवशक्ता है और हमें इसे पाने के लिए कुछ 1999 की अभीमानी शहली और उत्सा की वियावशक्ता होगी अगली पीडी की कमपनियों का निर्मान करने के लिए हमें दुरगणना के बाद बनाए कई वाच डोग जैसे सुभाव को त्याग ना होगा इसका मतलब यह नहीं है कि वीपरित विचार स्वेचालिक रूप से सत्य है इसके बजाए खुद से पूछें व्यवसाय के बारे में आप जो कुछ जानते है वह पिछली गलतियों के गलत परतिकरियों के रूप में आकार लेते है अभी तक का सार यह है कि हमेशा भीड का विरोध नहीं करना चाहिए बलकि खुद के लिए भी सोचना चाहिए दन्यवाद हिंदी ओडियोबुक.com आईए चलते हैं अध्याए तीन की ओर आपका दिन शुब हो अध्याए तीन हिंदी ओडियोबुक.com काम्याब कमपनियां अलग दिखती है हमारे विरोध वासिव प्रशन का व्यवसाइक संसकर्ण यह है कि कोई बड़ी कमपनी अपनी इमेज की इमारत क्यों नहीं बना रही है यह सवाल दिखने में कठिन है क्योंकि आपकी कमपनी अधिक मुल्यवान होने के बावजूद अधिक वैल्यू बना सकती है केवल वैल्यू बनाना प्रयाप्त नहीं है आपको अपने दुवारा बनाए गई कुछ मुल्यों को भी अपनाने की आवशकता है इसका मतलब यह है कि बहुत बड़े व्यावसाई भी खराब व्यावसाई हो सकते है उधारन के लिए अमेरिकी एरलाइन कमपनिया हर साल लाकों यात्रियों की सेवा करती है और सैंकडों अरब डॉलर कमाती है लेकिन 2012 में जब ओसत वीमान किराया 178 डॉलर था तब एरलाइन्स प्रती यात्री केवल 37 सेंट का ही लाब कमा रही थी हम अगर उनकी तुलना गूगल से करें जो कम धन लेकिन लाब अधिक कमा रहा था गूगल ने 2014 में एरलाइन्स की 160 बिलियन डॉलर कमाई के मुकावले 50 बिलियन डॉलर कमाई यानि अपने रेविन्यू का 21 परसेंट लाब कमाया एरलाइन उद्यों के लाब मार्जिन से 100 गुना अधिक गूगल अकेला इतना पैसा कमाता है जो अमेरिका की सभी एरलाइन्स के संयुक्त लाब से 3 गुना अधिक है एरलाइन्स एक दूसरे के साथ प्रतिसपर्दा करते हैं लेकिन गूगल अकेले खड़ा है अर्थसास्तरी अंतर को समझाने के लिए दो सरलिकर्द माडल का उप्योग करते हैं परफेक्ट कम्पिटिशन और मोनोपली परफेक्ट कमपीटिशन को अर्थजास्तर में आदर्च और डिफाल्ट स्थिती दोनों ही माना जाता है जब प्रतिशपर्दी बाजार संतुलित हो तब उत्वादक अपूर्ती और उबोगता मांग समान होते हैं प्रतिस्पर्दी बाजार में प्रतेक कमपनी समान मुल्य पर अपने उत्पादों को बेचती है चुकि किसी फर्म के पास कोई मार्केट पावर नहीं है इसलिए उन्हें बाजार के अनुसाद निर्धारित होने वाले कीमतों पर अपना सामान बेचना होता है यदि यहाँ पैसा बनाया जा रहा हो तो नई कमपनी बाजार में प्रवेश करेंगी आप उर्ति में व्रदी करेंगी कीमते नीचे गिराई जाएंगी और इस तरह वो गुनाफे खत्म हो जाएंगी जो उन्हें पहले मिल रहे थे यदि बहुत से कमपनिया बाजार में प्रवेश करती हैं तो उन्हें नुकसान का सामना करना पड़ेगा कुछ बंद हो जाएंगी और कीमते नीचे टिका उस तर पर वापस आ जाएंगी परफेक्ट कमपेटिशन के अंतरकत लंबे समय तक कोई भी कमपनी आर्थिक लाब नहीं कमा सकती मोनोपली परफेक्ट कमपेटिशन से एकदम वीपरीद है परतिसपर्दी कमपनी को अपना सामान बाजार के द्वारा निर्धारित मुल्या पर वेजना पड़ता है लेकिन मोनोपली बाजार का मालिक है इसलिए यहे अपनी कीमतें खुद निर्धारित करता है चोंकि इसमें कोई परतिसपर्दा नहीं है इसलिए इसके उत्पाद की मात्रा वे मुल्य तालमेल पर रहते हैं जो इसके मुनाफे को हमेशा ज्यादा रखते हैं एक अर्थ सास्त्री को परतेक मोनोपली एक जैसी दिखाई देती है भले ही यह नियमों के अनुसार काम करके विवेक पूर्ण रूप से परतिदवंदियों को स्मप्त करता है और सिर्ष पर रहकर अपना रास्ता खुद बनाता है इस पुस्तक में हम अवैद या सरकारी पक्षपात की बात नहीं कर रहे हैं मोनोपली से हमारा मतलब है कि कोई कमपनी वह सामान या सेवा परदान करे जिसे कोई दूसरा निकट बविश्य में उपलब्द नह करवा सके जीरो से एक तक जाने का गूगल सबसे अच्छा उधारन है सर्चिंजन के ख्षेतर में साल 2000 के दसक के आरंब से कोई भी इसका कमपिटेटर नहीं है यह निश्चित रूप से माइक्रोसोफ और याहू से अलग है अमेरीकियों ने समाजवादी सोच, कमाई के बारे में सोच से हमें बचाने के साथ साथ परतिसपरदा का मिधख दिया है असल में पूंजीवाद और परतिसपरदा इससे विपरित है पूंजीवाद पूंजी के संचे पर आधारित है लेकिन पूर्ण परतिस्परदा के तहट सभी मुनाफे निम्न हो जाते है उद्मियों के लिए सबक सपस्ट है यदि आप स्थाई मुल्यवान व्यावसाई बनाना चाहते हैं तो पहले से ही परिवाशित कमोडिटी व्यावसाई ने बनाई वास्तों में दुनिया कितनी मोनोपोलिटिक्स है वास्तों में कितनी कम्पिटिटिव है यह कहना मुश्किल है क्योंकि इन मामलों में हमारी आम सोच उलजनबरी है बाहर से देखने वालों को सभी व्यावसाई समान दिखाई दे सकते हैं इसलिए उनके बीच केवल छोटे अंतर को समझना आसान है लेकिन वास्तों का उससे कहीं अधिक दुवी आधारी है सही परतिसपरदा और एक अधिकार के बीच एक बड़ा अंतर है और अधिकांस व्यावसाई आम तोर पर किसी एक के ज़्यादा करीब होते हैं जो हम आम तोर पर महसूस करते हैं ब्रहमाने एक तरीकों से बाजार की स्थित्यों का वर्णन करने के पूर्वा ग्रह से आता है दोनों एक अधिकारियों और परतियोगियों को सच्चाई की और जुगाओ के लिए प्रोचसाहित किया जाता है मोनोपली करने वाले खुद को बचाने के लिए जुट बोलते हैं वे जानते हैं कि अगर उनके इस एक अधिकार के बारे में ज़्यादा बात की जाए तो ओडिट, खातों की जांच और अन्य तरीके के कागजी हमले किये जा सकते हैं चुकि वे चाते हैं कि उनके मोनोपली मुनाफ़े को निरंतर जारी रखा जाए वे अपने एक अधिकार को चिपाने के लिए जो कुछ भी कर सकते हैं आम तोर पर अपने परतिस पर्दा के शक्ति का प्रियोग करके भी कर सकते हैं इस बारे में सोचें कि गूगल अपने व्यावसाई के बारे में कैसे बात करता है। यह निश्चित रूप से मोनोपली करने का दावा नहीं करता है। लेकिन क्या यह मोनोपली करता है। खेर यह निर्वर करता है मोनोपली में। गूगल मुख्य रूप से एक सर्च इंजन ह मई 2004 तक इसका सर्च वाजार लगवग 68 परतिसत था इसके निकत्तम पतियोगियों माइक्रोसोप्ट और याहू का सर्च मार्केट करमशे 19 परतिसत और 10 परतिसत था यदि आपको यह परियाप्त प्रभावशाली नहीं लगता है तो इस तत्यवर विचार करें कि गूगल शब्द अब एक क्रिया के रूप में और प्सपोर्ड अंग्रेजी शब्द कोस में आधिकारिक रूप से शामिल हो गया है बिंग के साथ भी यही होने जा रहा है माल लीजी हम कहते हैं कि गूगल मुख्य रूप से एक विग्यापन कंपनी है इससे चीजों में बदलावा जाएगा यूए सर्च इंजन विग्यापन बाजार सालाना सत्रा बिलियन डोलर का है ओनलाइन विग्यापन सैंटिस बिलियन डोलर सालाना है पूरा यूए सर्च इंजन विग्यापन बाजार डेट सो बिलियन डोलर है और वैस्विक विग्यापन बाजार चार सो पिचानमे बिलियन डोलर का है तो अगर गूगल ने पूरी तरह से यूए सर्च इंजन विग्यापन का एका दिकार किया है तो यह वैस्विक विग्यापन बाजार का सिर्फ तीन पॉइंट च्यार परसेंट होगा इस तरह से गूगल विश्व परतिस परदा में एक छोटे से खिलाडी की तरह दिखाई देगा क्या होगा यदि हम गूगल को एक प्रोदोगी की कंपनी के रूप में दिखें यह कापी सही भी लगता है अपने सर्च इंजन के अलावा गूगल दर्जनों अन्य सोफ्टेर उत्पाद बनाता है रोबोटिक कारें एंडरोइट फोन आदी लेकिन गूगल के राजसाओ का 95 परतिसत सर्च विग्यापनों से आता है इसके अन्य उत्पादों ने 2012 में सिर्फ 2.35 बिलियन डॉलर की कमाई की जो कि इसके तक्निकी उत्पादों का केवल एक प्रतिशत है चोंकि उबोगता तक्निक बाजार दुनिया वर में 964 अरब डॉलर का है इसलिए गूगल 0.24 परसेंट से भी कम काम मालिक होगा अगर एकादिकार को छोड़ दे तो गूगल कुद को एक और तक्निकी कमपनी के रूप में तैयार करे तो इसे सभी प्रकार के कामों से ध्यान अटाना पड़ेगा प्रतिश परदी जूट गैर एकादिकार वादी इसके वीपरित जूट बोलते है हम अपने सुएं के खेल में हैं जिसके हम रैफरी हैं एंटर्प्रेनर्स परतिश परदा के पैमाने को हमेशा कम करके पक्षपात पूर्ण व्यवहार करते हैं लेकिन यह स्टार्ट अप की सबसे बड़ी गलती है कहतक प्रलोबन आपके बाजार को बेहत संकिर्ण रूप से वर्णित करता है ताकि आप इस पर परिवासा के अधार पर हावी हो सकें माल लेजिए कि आप एक रैस्तरा शुरू करना चाते हैं जो पालो आल्टो में बिटिश खाना बनाता है यह काम पूरी मार्केट में कोई और नहीं कर रहा है आप तर्क दे सकते हैं हम पूरे बाजार के मालिक हैं लेकिन यह केवल तभी सच है जब पूरा बाजार बिटिश खोजन के लिए विशेज बाजार हो क्या होगा यदि सामान्य बाजार पालो आल्टो रेस्टरा बाजार ही हो और क्या होगा यदि आसपास के शहरों में सभी रेस्टरा इसी बाजार का हिस्सा हो ये कठिन प्रशन है लेकिन बड़ी समश्या यह है कि आपको इसकी कोई आशक्ता नहीं है कि आप सभी से यही प्रशन पूछें जब आप सुनते हैं कि अधिकतर नए रेस्तरा एक या दो वर्सों में फेल होकर बंद हो जाते हैं तो आपके मन में एक विचारा आता है कि आपका रेस्तरा और उसे कैसे अलग है आप लोगों को यह समझाने का प्रयास करेंगे कि आप इन सब से कैसे अलग हैं और यह आपके साथ नहीं होने वाला साल 2001 में पेपाल के मेरे सैकरमी और मैं अक्सर कास्तरो स्ट्रीट के माउंटेन वियू में दोपैर का बोजन करने जाते थे यहां पर भारतिय, शूशी और बर्गरादी सभी परकार के बोजन थे इस रेस्तरा में उत्तर भारतिय और दक्षन भारतिय जैसे बोजन की स्रेनिया भी थी यहां पर सस्ता और महगा सभी तरह के बोजन भी कल्प थे परतिस पर्दिस्तानिय रेस्तरा बाजार के वीपरीव पेपाल उस समय दुनिया की एक मातर इमेल अधारित पेमेंट कमपनी थी हमने कास्त्रो स्ट्रीट के रेस्तरा की तुलना में कम लोगों को नोकरी पर रखा था लेकिन हमारा व्यवसाय उन सवी रेस्तराओं के तुलना में अधिक कमाता था एक नया दक्षिन भारतिय रेस्तरा जुरू करना पैसे बनाने का एक मुश्किल तरीका है यदि आप परदिसपरदी वास्तविक्ता को देखते हैं और चोटे-चोटे कारणों पर ध्यान के अंधिरित करते हैं तो शायद आपका व्यवसाय बने रहने की संभावना नहीं के बराबर होगी रचनात्मक उद्योग भी इसी तरह से काम करता है कोई पठकता लेखक यह स्विकार नहीं करना चाता कि उसकी नई फिल्म की स्क्रिप्ट पहले से ही कहीं पर लिखी जा चुकी है इसके बजाए नई पिच यह है यह फिल्म पूरी तरह से नई तरीकों से वे विभिन रोमांसक कारलामों से भरी होई है यह सच भी हो सकता है गैर एकादिकारवादी अपने बाजार को विभिन छोटे छोटे बाजारों के रूप में परिवासित करके अपने सीक्रेट्स को बताने में अती करते हैं इसके विपरीत मोनोपली करने वाले अपने बाजार को कई बड़े बाजारों के संग के रूप में तैयार करके अपने एकादिकार को छिपाते हैं एक एकादिकारवादी संग की कहानी वास्तों में कैसी दिखती है साल 2011 की कांगरे सुनवाई में Google चेर्मेन एरिक स्मिट की गवाही के एक बयान पर विचार करें हम एक बेहत परतिसपर्दी मावल में काम करते हैं जिसमें जानकारी पाने के लिए वोगताओं के पास कई तरह के विकल्प मुझूद है PR से अनुवादित साधी भाशा में Google एक बड़े तालाब में एक छोटी मसली है हमें किसी भी समय पूरी तरह से निगल लिया जा सकता है हम वह मुनुपली नहीं है जिसे सरकार ढून रही है क्रूर लोग परतिसपर्दी व्यावसाई के साथ समश्या मुनाफे की कमी से भी परे है कल्पना कीजिए कि आप माउंटें व्योके उस रेस्तरा को चला रही है आप अपने दरजनों परतिसपर्दियों से अलग नहीं है इसलिए आपको खड़े रहने के लिए कड़ी मेहनत करनी है यदि आप कम मारजन के साथ अच्छा बोजन देते हैं तो आप शायद करमचारियों को सेलिरी का बुगतान भी नहीं कर सकें और आपको अपनी पूरी ताकत लगाने की आवशक्ता होगी यही कारण है कि छोटे रेस्तरा ने दादी को रजिस्टर में काम करने और बच्छों को पीछे वर्तन दोने के लिए रखा हुआ है रेस्टोरेंट सबसे उंचे रेटिंग वाले पाइदान पर भी बेहतर परफॉर्म नहीं कर पाते हैं जहां मिशेलिन के स्टार सिस्टम जैसी समिक्षा और रेटिंग वैतेज कम्पिटिशन के संस्कृति के माहुल को बना जा है फ्रांसिसी सेफ तीन मिशेलिन स्टार के विजेता बनार्ड लोई शाओ को यह कहते हुए सुना गया था यदि मैं एक स्टार भी खो देता हूँ तो मैं आत्मत्या कर लूँगा मिशेलिन ने अपने रेटिंग पर करार रखी लेकिन 2003 में लोईजो ने खुद को मार डाला जब एक परतिसपर्दी फ्रांसिसी डाइनिंग आइड ने उनके रेस्तरा को डाउन ग्रेड किया परतिसपर्दी परिस्तितिक तंतर लोगों को कुरूरता करने या मोत को गले लगाने की और दखेल देता है गूगल की मोनोपली अलग तरह की है चुकि इसे किसी के साथ परतिसपर्दा करने की चिंता करने की आफशक्ता नहीं है इसलिए इसके करमचारियों, इसके उत्पादों और पूरी दुनिया पर इसके प्रभाव की देखवाल करने के लिए व्यापक तरीके है गूगल का आदर्स वाक्य है बुरा मत बनो यह एक प्रांडिंग चाल है या यू कहीं कि यह एसा व्यावसाय है जो नेतिक का वै अपने अस्तितों को खत्रे में डाल कर सफल रहा है व्यावसाय में पैसा मेहतोपूर्ण है या फिर यह सब कुछ है एका दिकारवादी पैसे कमाने के अलावा अन्य चीजों के बारे में सोचते हैं गैर एका दिकारवादी एसान नहीं कर सकते परफेक्ट कम्पिटिशन में व्यापार आज के मार्जिंग परकेंद्रित होता है यह संबहुत है लोंग टरम फ्यूचर के लिए योजना नहीं मना सकता रोजना के मारा मारी से केवल एक चीज़ व्यापार को खड़ा रहने ते सकती है वो है केवल मोनोपली लाव मोनोपली पूंजी बाद सब के लिए आंत्रिक मोनोपली अच्छी है लेकिन बाहर के बारे में क्या क्या समाज के बाकी हिस्सों में बुरे लाव आते हैं असल में हाँ लाव क्राकों के परसे बाहर आते हैं और इसलिए मोनोपली दूद कारने लाइक है लेकिन केवले इसी दुनिया में जहां कुछ भी नहीं बदलता है एक स्थिर दुनिया में मोनोपली सिर्फ एक कमाई का तरीका है यदि आप किसी चीज़ के लिए बाजार को अपने गेरे में लेते हैं तो आप कीमत को बढ़ा सकते हैं दूसरों को आप से खरीदने के अलावा दूसरा कोई विकल्प नहीं होगा मशूर बोर्ड गेम के बारे में सोचें खिलाडी, खिलाडियों के आसपास कुमते हैं बोर्ड कभी नहीं बदलता है एक बेहतर परकार की रियल इस्टेट की खोज करके जीतने का कोई तरीका नहीं है गोणों के मुल्य हर समय तै किये चाते हैं इसलिए आप उन्हें अपनाने की कोशिश कर सकते हैं लेकिन जिस दुनिया में हम रहते हैं वहेक कतिशील है नई और बहतर चीजों का आविश्कार करना संबव है क्रियेटिव एक अधिकारवादी दुनिया में नई खोजों के द्वारा ग्रहाकों को अधिक विकल्प देते हैं समाज के बाकी हिस्सों के लिए ही नहीं बलकि वे इसे बहतर बनाने के लिए एक शक्तिसली इंजन की तरह काम करते हैं यहां तक की सरकार भी यह जानती है यही कारण है कि इसके विभागों में से एक नई आविशकारों को पेटेंट देकर मोनोपली बनाने के लिए कड़ी मेहनत करता है और तूसरा उन पर एविस वसनिया मामलों पर मुगदमा चला कर शिकार करता है यह पुछना संभाव है कि किसी को भी मोबाइल सोप्टे और डिजाइन की तरह कुछ सोचने के लिए वास्तों में कानोनी रूप से लागू करने योग्य एक अधिकार से सम्मानित किया जाना चाहिए लेकिन यह स्भस्ट है कि आईफोन डिजाइन उत्पादन और विप्णन से एपल के मोनोपली लाब की तरह कुछ अधिक लाब पैदा करने का इनाम करत्रिम नहीं है करहाकों को वास्तों में स्मार्ट फोन प्राप्ट करने के लिए ज़्यादा पैसों का भुगतान करने का विकल्प था जिसने वास्तों में काम किया नए एकादिकार की गती सिल्ता स्वें बताती है कि पुराने एकादिकार इनोवेशन क्यों नहीं करते हैं एपल के iOS के उसाथ मोबाइल कम्प्यूटिंग के जनम ने Microsoft के दसक के लंबे ओपरेटिंग सिस्टम वर्चसरों को नाटकिय रूप से कम कर दिया है इससे पहले 60 और 70 के दसक में IBM ने हाड़वेर मोनोपली को Microsoft के सोप्ट्वेर मोनोपली द्वारा पीछे छोड़ दिया गया था बीश्मी स्थाबदी में AT&T के पास टेलिपॉन सेवा पर मोनोपली थी लेकिन अब किसी को भी किसी भी परदाता से सस्ती सेलपोन योजना मिल सकती है यदि मोनोपली व्यवसायों की परवर्ती प्रगती को रोपती है तो वे खतरनाक होंगे और हम उनका प्विरोद करेंगे लेकिन प्रोग्रेस का इतिहास निर्वर्टाओं की जगे बहतर मोनोपली व्यवसायों का इतिहास है मौनोपली परोग्रेस को चलाते हैं क्यों कि वर्सों या यहां तक की दस्कों तक मौनोपली लाव के साथ साथ इनोवेशन करने के लिए शक्ति साली पर उच्सान देता है मोनोपली इनोवेशन को सुरक्सित रख सकते हैं क्योंकि मुनाफ़ा उन्हें लंबी अवदी की योजना बनाने और मैतवकांक सी अनुसंधान पर योजनाओं को वित पोशित करने में सक्षम बनाता है वे यह भी जानते हैं कि परतियोगिता से बाहर होई कमपनियों के सपने तूड़ जाते हैं अर्थ सास्त्री परतियोगिता को एक आदर्स तरीके के रूप में मानने के प्रति जुनूनी क्यों है यह इतिहास का एक अवशेश मात्र है अर्थ सास्त्रियों ने उन्निसमें स्ताबदी के बोतिक विदों के काम से गनिती अगरना की नकल्क बनाई है वे व्यक्टियों और व्यवसायों को अलग-अलग रूप में देखते हैं नैकी एद्वितिय रचनाकारों के रूप में देखते हैं उनके सिद्धान परफेक्ट कम्पेटिशन की संतूलन स्थिती का वर्णन करते हैं क्योंकि मोडल के लिए यह आसान तरीका है यह बेहत्रेर बिजनस का प्रतिनेदी तो नहीं करता है लेकिन यह जानने लाइक है कि उननीस में स्ताब्दी की भोति की दुआरा परविशेवानी की जाने वाली दिर्ग कालिन संतूलन एक एसा विचार था जिसमें सभी उर्जा समान रूप से वितरित की जाती है और सब कुछ आराम के लिए किया जाता है जिसे ब्रमाण का गर्मी से अंत भी कहा जा सकता है थर्मो डाइनामिक्स पर जो कुछ भी आपका विचार है यह एक शक्ति साली रूपक है व्यवसाय में संतुलन का मतलब स्टेसिस है और स्टेसिस का मतलब मोध है यदि आपका उद्योग परतिसपर्दी संतुलन में है तो आपके व्यवसाय के अंत से दुनिया में कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला कुछ अन्य निर्विबाद परतियोगी हमेशा आपके जगह लेने के लिए तयार रहेंगे सही संतुलन उस सुन्य का वर्णन कर सकता है जो अधिकांस म्रमान में है यह कई व्यवसायों को भी चितरित कर सकता है लेकिन हर नई रचना या कोज संतुलन से दूर होती है आर्थिक सिदांत के बाहर वास्त्विक दुनिया में हर व्यवसाई वास्तों में इस हद तक सफल होता है कि यह कुछ अलग नहीं कर सकता है मोनोपली भी अपवाद नहीं है मोनोपली हर सफल व्यवसाई में होती है टल्स्टाई ने कहा है कि सभी खुश परिवार समान है प्रतेग दुखी परिवार अपने तरीके से नाखुश है वेहुसाय में यह वीपरीत है सभी काम्याव कमपनियां अलग-अलग है प्रतेग एक अनूठी समश्या को हल करकी मोनोपली प्राप्त करती है सभी एक सभाल कमपनियां समान है वे प्रतिस परदा से बसने में नाकाम रहती है नइवाद हिंदी ओडियोबुक डोटको आईए चलते हैं अध्याइच चार की ओर आपका दिन शुब हो अध्याईच चार प्रतिस परदा की विचारदारा क्रियेटिव मोनोपिली का मतलब उस नए उत्पाद से है जो सभी के लिए उप्योगी वे निर्माता के लिए लाबदाइक हो परतिसपर्दा का आर्थ है किसी के लिए कोई लाब नहीं और अस्थितों के लिए संगर्ष करने वाला तो फिर लोग परतिसपर्दा को अच्छा क्यों मानते है? इसका मतलब यह है कि परतियोगिता सिर्फ एक आर्थिक अउधारना नहीं है कि जिसके आधार पर व्यक्तियों और कम्पनियों का बाजार में सोधा होता है किसी और चीद से अधिक पर्तियोगिता एक विचारधारा है वह है विचारधारा जो हमारे समाज में फैली हुई है और हमारी सोच को विक्रत करती है हम परतिसपर्दा का प्रचार करते हैं अंतरमन से इसे आउशक मानते हैं और इसके नियमों को लागू करते हैं और नतीजन हम इसके अंदर खुद को और ज़्यदा फसाते चले जाते हैं हम जितनी अधिक परतिसपरदा करते हैं उतना कम लाब कमाते हैं यह एक साधान सत्य है लेकिन हम सभी को इसे अंदेखा करने के लिए परश्यक्षित किया गया है हमारी सेक्षनिक परनाली परतिसपर्दा के हमारे जुनून को चलाती है और इसे हमारे अंदर परतिभिम्वित करती है ग्रेड्स सुयैंवीतो परतेख शातर की परतिशपर्दात मग्दा को एक सटीक प्रमाने पर मापने के लिए बनाए गए है ज्यादा अंग प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों को उचस्तान और प्रमानपत्र मिलते हैं व्यक्तिगत प्रतिभा और वरियताओं के बावजूद हम प्रते की विवा को वही विशय एक ही तरीके से पढ़ाते हैं जो चातर डिस्क पर बैठकर अच्छा नहीं सेखते हैं उन्हें कमतर मैसूस करवाया जाता है जबकि परिक्षा और असाइन्मेंट जैसे पारंपरिक तरीकों में उतकरष्टा प्राप्त करने वाले बच्चे इस आजीव तरह के प्रकृतिक समानता के विप्रित काम करने वाले सिस्टम में अपनी पहचान गड़ते हैं और यह तब बत्तर हो जाता है जब चातर इसके उच स्तर तक पहुन जाते हैं उच वर्ग के चातर अपने सपने को पाने के लिए कड़ा कम्पिटिशन करते हैं और आतम विश्वास से आगे बढ़ते हैं उच विदैलियों में मैंनेजमेंट और बैंकिंग जैसे पारंपरिक करियर के लिए चातर आज कम्पिटिशन के बहुर में पूरी तरह फंस चुके हैं और इसके लिए बहुत महंगी महंगी टूशने भी रखते हैं हम खुद के साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं जब मैं छोटा था तब मैंने अपने आप से यह पूछा था कि आठवें कक्षा से ही मेरा करियर पाथ सेट कर दिया गया था मेरे एक दोस्त ने भविश्य वाने की थी उसके अनुरूप ही चार साल बार मैं स्टैन्फोर्ड में पढ़ने के लिए गया और पारंपरिक रूप से स्नातक उतिर्ण होने के बाद मैंने स्टैन्फोर्ड ला स्कूल में दाखिला लिया जहां मैंने सफल होने के लिए कड़ी मेहनत और प्रतिस परदा की कनून के चात्रों की दुनिया में पुरुसकार्स पस्ट हैं हर साल हाजारों सनातकों में से केवल कुछ दरजनों को सुप्रिम कोर्ट में कलर्क शिप मिलती है एक साल के लिए सेंट्रल अपील कोर्ट में कलर्क लगने के लिए मुझे जस्टिस कैनेडी और स्केलिया के साथ कलक्षिप के लिए इंट्र्यू के लिए बुलाया गया जस्टिस के साथ मेरी चर्चा अच्छी तरह चली थी मैं इस आखरी परतियोगिता को जीतने के बहुत करीव था मैंने सोचा अगर मुझे कलक्षिप मिल गई तो मैं जीवन में सभल रहूंगा लेकिन मैंने इसा नहीं किया और मैंने अपने इस करियर को बर्बाद कर लिया 2004 में मैं पेपल के बंद होने के बाद अपने ला स्कूल के पुराने दोस्त के पास किया ताकि वो मुझे मेरी एसपल कलर्क्षिप एप्लिकेशन तयार करने में मदद करे हमने लगबग एक दसक से बादचित नहीं की थी उसका पहला सवाल यह नहीं था कि आप क्या कर रहे हैं या इतने लंबे अर्से बाद मिले हैं इसके बजाए वह चिलाया और पूछा क्या आप कलर्क्षिप खोने से खुश नहीं है हम दोनों ही जानते थे कि जीतने वाली अंतिम परतिस्परदा मेरे जीवन को बदल देगी अगर मैं वास्तों में सुप्रिम कोर्ड में कलर्क होता तो शायद मैं अपने पूरे करियर में कुछ नया करने की बजाए अन्य लोगों के व्यापरिक सोदों को लिखता और उन्हें तयार करता यह कहना मुश्किल है कि यह कितना अलग होगा लेकिन आउसर लागत बहुत अधिक थी सभी विद्वानों के पास उनके अतीत में एक अच्छा भविश्य था युद और शान्ती प्रोफेसर अकादमिक कटगरा संस्कृति को कम करने की कोशिश करते हैं लेकिन मैनेजरों को युद और व्यापर एक समान नजर आते हैं एम्बीए के चात्र क्लाउस बीट्स और संटीजू को कापी करते हैं युद के जैसे शब्द हमारी रोजमरा की व्यवसाई क भासा में प्रियोग किये जाते हैं जैसे हम एक सेल्स पोर्स बनाने के लिए हेड हंटर शब्द का प्रियोग करते हैं जो हमें कैप्टिव बाजार लेने और शिकार करने में सक्षम बनाता है लेकिन वास्तों में यह परतिस परदा है, वेवसाई नहीं, यह युद की तरह है, कथित रूप से जिसे बहतुरु माना जाता है, लेकिन अंततय वह विनाशकारी होता है, लोग एक दूसरे के साथ परतिस परदा क्यों करते हैं, कारल मार्क्स और सेक्सपियर लगवगार परकार के संगर्स को संपन से लड़ता है, क्योंकि उसके पास अलग-अलग भोतिक परिस्तितियों में पूरी तरह अलग विचार और लक्षय होते हैं, मत बेद जितना आधिक होगा, संगर्स उतना ही बड़ाब होगा, इसके विपरीद सेक्सपियर के लिए सभी लड़ाकों को समान रूप से क और ज्यादा दिखता है, यह बिल्कुल स्पस्ट नहीं है कि उन्हें क्यों लड़ना चाहिए, क्योंकि उनके पास लड़ने के लिए कुछ भी नहीं है, रोमियों और जूलिट की शुरुवाती लाइन पर विचार करें, दो घर, दोनों गरिमा में समान, दोनों गर एक जै शेक्षपियर बेहतर गाइट साबित हुए हैं, कमपनी के अंदर लोग अपने सहे कर्मियों से और कमपनी अपने परतिदोंदियों से बाजार परतियोगिता में आगे निकलने के लिए हमेशा प्रियासरत रहते हैं, संसार में लोग यह भूल जाते हैं कि उनके अपने क्य अबाइने हैं और उनके लिए क्या सही है, इसके बजाए बस वो केवल अपने परतिदोंदियों पर ध्यान के निरित करते हैं, आईए वास्तविक दुनिया में शेक्षपिर माडल का परिक्षन करें, रोमियो और जूलियट के आधार पर केट्स और स्मिट नामक एक समानता के कारण उत्वन संघर्ष के बारे में चर्चा करते हैं, संघर्ष पहले केवल दिखने में एपर्यारिया लगता है, वास्तों में यह पूरी तरह से टालने योग गया था, ये दोनों परिवार अलग अलग स्तानों से आये थे, मॉन्टेक हाउस ने ओपरेटिंग स सिस्टम और आफिस सॉफ्ट एर का निर्मान किया, हाउस आप कैप्लेट ने सर्च इंजन बनाया था, इनमें आपस में लड़ने के लिए क्या था, जाहिर है बहुत सारे, स्टार्ट अप के रूप में प्रते कंपने सोतंतर रूप से समर्द होना चाहती थी, लेकिन जैसे इन्होंने बढ़ना शुरू किया, वैसे ही एक दूसरे पर ध्यान के अंदरित करना शुरू कर दिया, प्रेनाम विंडोज बनाम क्रोम ओएस, बिंग बनाम गूगल सर्च, एक्स्प्लोरर बनाम क्रोम, ओफिस बनाम डॉक्स, और सरफेस बनाम नेक्सेस, इस यूद के कार मांट्यूग और कैपिलेट्स को इसके कीमत चुकानी पड़ी, जो माइक्रोसोफ्ट और गूगल के प्रवुतों की लागत थी, इसी बीच एपल आया और उन सभी को पीछे छोड़ दिया, जनवरी 2013 में एपल का मार्केट कैपिलेजम 500 डॉलर बिलियन था, जबकि गूगल और माइक्रोसोफ्ट दोनों का इकठा मार्केट कैपिल 467 अरब डॉलर का था, सिर्फ तीन साल पहले माइक्रोसोफ्ट और गूगल एपल की तुलना में बड़ी फर में थी, युद्ध यानि कमपेटिशन एक महेंगा प्यापार है, परतियोगिता पुराने अवसरों पर अधिक जोर देने का कारण बनती है, जिन चीजों ने अतीत में काम किया है, उनकी केवल हम नकल बनाते हैं, आईए हम हाल ही में बने मोबाइल क्रेडिट कार्ड डीडर का विचार करें, अक्टूवर 2010 में स्क्वाइर नामक स्टार्ट अप ने एक छोटा सफेद स्क्वाइ राकार वाला प्रडेक्ट जारी किया, जो किसी भी क्रेडिट कार्ड को आईफोन के साथ स्वाइप करके पेमेंट स्विकार करने देता है, मोबाइल हैंसेट के लिए यह पहला और अच्छा पेमेंट प्रसेसिंग समाधान था, परतियोगी तुरंत इसकी और आकरशित हु नेच допनीन नेट सेकर नामक के गनाडाई कंपनी ने अपना खुद का काड रीडर आर्दचंदरमा आकार में लोंच किया, इन्ट्यूटी से बिलनाकार आकार में लाया, मार्च 2012 में इबे की पेपा लीकाई ने अपना कुद का कापीकेट काड रीडर लोंच किया, यहे एक हमें नगली प्रतिस परदा के खत्रियांशिक रूप से समझा सकते हैं कि सिलिकोन वैली में एक्षमता वाले वेक्ति आज क्यों लाब में हैं। रूप से अच्छा बनेंगे। फिर जब आप अपने कोशल से कुछ शुरू करते हैं तो आप दूसरों के मुकाबले अपनी संभावना को का मांगते हैं। इससे आपको स्पष्ट रूप से परतिस परदा करने वालों से बचाया जा सकता है। परतिस परदा लोगों को अवसर के परति ब्रहमित करती हैं। जहां कोई भी अस्तितों नहीं है। बूम 1990 के समय ऑनलाइन पालतु जानवरों के स्टोर बाजार में बहेंकर परतिस परदा थी। यह पेट्स.com बनाम पेट्स.com बनाम पेटोपिया.com वे और भी दरजनों उधारन थे। प्रते एक कंपनी अपने परति दूंदियों को पराजित करने के साथ साथ खुद भी अपने काम के प्रति भ्रमित थी। कुत्य के खिलों ने ज़्यादा मुनाफ़ा दे रहे थी। कौन सर्वस्रेस्ट सूपर बाउल भी ग्यापन बना सकता है। यह कंपनिया पूरी तरह से इस सवाल में खो गई। कि ओनलाइन पालतु जानवरा पुरति बाजार सही जगे ह है भी या नहीं जीतना हारने से बहतर है। लेकिन जब कोई युद लड़ने योग्या ही नहीं हो तो हर कोई हार जाता है। इस डोट कॉम दूर गटना के बाद पेट्स डोट कॉम की तीन सो मिलियन डॉलर निवे स्पूंजी काईब हो गई। दूसरे समय में पर्ति द्व जो 1993 में साइबेल सिस्टम स्थापना से पहले दोनों के वीद सेक्सपियर के द्वारा बताया गया संगर्स चल रहा था। एलिसन का विश्वास साइबेल के विश्वास काथ के बाद से उठ गया था। साइबेल अपने पुरो मालिक की छाया से ही नवरत करता था। दो इन दूसरे से गरणा करते थे। एलिसन और सिवेल ने 90 के दसक की दूसरी चैमाई में एक दूसरे को तोड़ने की कोशिश की। एक समय तो एलिसन ने सिवेल के मुख्यालियों में आइसक्रिम सेन्वीच के लोडेट ट्रक भेज दिये ताकि सिवेल के करमचारियों को अपने के लिए काम करने के लिए मनाने की कोशिश की जा सके। उनके रैपर पर लिखा था गरमी निकट है और एकल यहां है अपने करियर को उच्जवल करने के लिए आई है। आश्रिय जनक रूप से औरेकल ने जान बुज़कर दुस्मनों को जमा किया एलिसन का सिधान्द यह था कि दुस्मन होना हमेशा के लिए अच्छा होता है जब तक कि यह खतरनाक नहें दिखने लगे जब तक कि कमपनी को दमकी देने जितना बड़ा नहें हो जाए 1996 में इनफॉर्मेटिक नामक एक छोटी डेटाबेस कमपनी ने औरेकल के रेड़ूड शोरेस मुख्यले के पास एक बिलबोर्ड लगाया जिस पर लिखा था चेतावनी डाइनसोर क्रोसिंग उत्तर के बाउंडरी मार्क पर एक और सुजना लिखी थी आपने रेड़ूड को पास किया है जिसे हमने भी किया था औरेकल ने भी एक विलबोर्ड लिखा था जो बताता था कि इनफॉर्मेटिक का सौफ्ट्वेर गोंगे से भी धीमा था फिर इनफॉर्मेक सीओ फिल वाइट ने व्यक्तिगत हमला करने का फैसला किया जब वाइट ने जाना कि लेरी एलिसन ने जादूई समुराई चलाना सीखा था तो उजने औरेकल के लोगों को एक तूटी हुई समुराई तलवार के साथ चितरित करने वाला एक नया बोर्ड लगवा दिया यह विग्यापन और एकल को एक कंपनी के रूप में भी नहीं मानता था यह एलिसन पर व्यक्तिगत हमला था लेकिन शायर वाइट ने परत्योगता के बारे में चिंता करने में कुछ अधिक समय लगा दिया वह बिलबोर्ड बनाने में व्यास्त था तब इनफोर्मिक्स बड़े पैमाने पर अकाउंट को टाले में फंस गया और वाइट ने जल्दी अपने आपको सिक्यूर्टीज दोगादरी के जुरुम में संगिय जेल में पाया यदि आप परत्युदंदी को हरा नहीं सकते हैं तो विले करना बेहतर हो सकता है मैंने 1998 में अपने सहसंस्तापक मेक्स लेविनिन के साथ कनफिनिटी की शुरुवात की जब हमने 1999 के अंत में पेपाल उतबाद जारी किया तो एलन मस्क का एक्स डोट कॉम हमारी एडी तक था हमारी कंपनियों के कारेले पालो आल्टो में युनिवेस्टी एवेन्यू के अलावा चार अन्य ब्लोक में थे और एक्स के उतबाद ने हमारे फीशर को परतिविम्भित किया है 1999 के अंत तक हम पूरी तरह से युद में थे पेपाल में हम में से कई ने सो गंटे तक सापताई काम किया इस में कोई संदे नहीं था कि यह काम परतिकूल था इनका फोकस उदेशय पर नहीं बलकि X.com को हराने पर था हमारे इंजिनियिरों में से एक ने वास्तों में इस उदेश्य के लिए एक बम तयार किया था जब उन्होंने एक टीम मिटिंग में इसे योजनाबत तरीके से परस्तूत किया तब पता चला कि उनकी अत्यदिक नेंद की कमी का कारण क्या था लेकिन फर्वरी 2000 में एलन और मैं तेजी से बढ़ते तकनिकी बून के बुलबले से डर गए थे हम एक दूसरे के बारे में सोच रहे थे कि एक वितिय दुलक्रना हम दोनों को हमारी लड़ाई खत्म होने से पहले ही परबाद कर देगी हम मार्च के शुरू में एक कैफे में मिले जो लगबग हमारे कारेलियों के पास ही था तब हमने 50-50 परतिसत पर विले की बाचित की परतिद्वंधिता के कारण विले से पहले अपने आपको कमांगना आसान नहीं था लेकिन जहां तक बात समश्याओं की थी उनके चलते यह अच्छा था हम सैयूग टीम के रूप में डोटकों दूगटना से बाहर निकलने और फिर से एक सफल व्यवसाय बनाने में काम्याब रही कभी कभी आपको लड़ना पड़ता है आपको लड़ना और जीतना चाहिए कोई और विकल्प नहीं है और नहीं आप इसमें कोई दाओ चल सकते तो कड़ी मेहनत करें और इसे जल्दी खत्म करें इस सला का पालन करना मुश्किल हो सकता है क्योंकि आपका गरू और सम्मान रास्ते में आ सकता है महानता का मतलब है कि अंडे के चिलके सरी के कारणों के लिए भी इच्छा से लड़ना चीजों के लिए कोई भी लड़ता है सच्चे हीरो अपने व्यक्तिकत सम्मान को इतनी गंभेरता से लेते हैं कि वे उन चीजों के लिए लड़ेंगे जिन से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता यह दोहरा तर्क मानो प्रकरती का हिस्सा है लेकिन यह व्यापार में विनाश्तारी है यदि आप प्रतिस पर्दा को एक विनाश्तारी फोर्स के रूप में देखते हैं तो आप अधिक समझदार है अगला अध्याई एक मोनोपली व्यवसाई बनाने के लिए स्पस्ट सोच विक्सित करने के बारे में है नन्यवाद अध्याई पांच की योगड आपका दिम शुब हो अध्याई पांच अंतिम लाप अध्याई पांच हिंदी ओडियोगुक डोट कोम प्रतिस पर्दा प्रतियोगिता आपको एक अधिकार परदान करती है लेकिन भविश्य में एक आधिकार यानि मोनोपली ही एक महान व्यवसाई है ट्विटर के साथ न्यूव्यार्क टाइम्स कंपनी के मुल्या की तुलनागरें दोनों कुछ हजार लोगों को रोजगार देते हैं और लाखों लोगों तक समाचार पहुंचाते हैं लेकिन जब ट्विटर 2013 में सारोजनिक हुआ तो इसका मुल्या 24 अरब डालर था जो टाइम्स के बाजार पूंजी कर्ण के मुकाबले 12 गुना अधिक हलांकि टाइम्स ने 2012 में 133 मिलियन डॉलर कमाए जबकि ट्विटर ने पैसा खो दिया ट्विटर के लिए विशाल प्रीमियम क्या बताता है जवाब कैश पलो है यह पहली नजर में विचितर लगता है कि टाइम्स लाब में था जबकि ट्विटर घाटे में था लेकिन भविश्य के एक महान व्यावसाई को कैश पलो उत्मन करने की क्षमता वाले के रूप में परिभासित किया जाता है निवेश्कों को उमीद है कि अगले दसक में ट्विटर मोनोपली लाब हासिल करेगा जबकि समाजार पत्रों की मोनोपली के दिन खत्म हो गई कहा गया है कि आज के व्यापार का मुल्य भविश्य के कमाई गई सारे धन का योग है डिसकाउंटेड कैश फ्लो मोडल की तुलना में कम विकास करने वाले व्यावसायों और उच वरदी करने वाले स्टार्टप के बीच का अंतर सबसे महतोपूर्ण है कम व्यावसायों का अधिकास मुल्य निकट अधी में है एक पुराना एकोनिमिक बिजनेस अपने करन्ट कैश फ्लो को पांच या अच्छे साल तक पनाई रख सकता है हलांकि करीबी फर्म को इसके मुनाफ़े में प्रतिस्परदा दिखाई देती है नाइट कलब्स या रेस्तरा इसके अच्छे उधारन हैं इनमें सफल लोग आजधन एक अतर कर सकते हैं लेकिन अगले कुछ सालों में उनके कैश फ्लो शायद कम हो जाएंगे जब ग्राहक नए और ट्रेन रियर विकल्पों की और मुड़ जाते हैं प्रोधोगी की कमपनियां अपोजिट ट्रांजेट्री का प्रियोग करती है वे अक्सर पहले कुछ वर्सों के लिए नुकसान सहती है वैसे भी मुल्यवान चीजों को बनाने में समय लगता है और इसका मतलब रेविन्यू में देरी है अधिकांस तक ने की कमपनियों का मुल्य भविश्य में कम से कम 10 से 15 वर्स तक लाब कमाने लगेगा मार्च 2001 में पेपॉल ने अभी तक लाब नहीं कमाया था लेकिन हमारे रेविन्यू सालाना 100% तक पढ़ रहे थे जब मैंने अपने भविश्य के कैश्फलों का अनुमान लगाया तो मैंने पाया की कमपनी का वर्तमान मुल्य 75% जो की साल 2011 और उसके बाद में उत्पन मुनाफे से होगा और मुश्किल से केवल 27 महिनों के लिए कारोबार में रहने वाली कमपनी के लिए यह विश्वास करना कठिन था लेकिन यह कम आंकलन के रूप में सामने आया आज पेपाल साराना लगबग 15% की दर से आगे बढ़ता जा रहा है जो एक दसक पहले की डिसकाउंट रेर से कम है अब यह प्रतीत होता है कि कमपनी का अधिकांश मुल्य दो हजार बीस और इसके बाद आएगा लिंक्टन एक एसी कमपनी का अच्छा उधारन है जिसका मुल्य दूर बविश्य में मौजूद है 2014 की शुरुवात में इसका बाजार पुंजी करन 24.5 बिलियन डोलर था जो की एक अरब डोलर से कम रेविन्यू वाली कमपनी के लिए बहुत अधिक था और जिसकी 2012 में शुद आए केवल 21.6 मिलियन डोलर थी आप इन नम्बरों को देख सकते हैं और निसकर्स निकाल सकते हैं कि निवेशक क्रेजी हो गए है लेकिन जब आप लिंक्डन के अनुमानित फ्यूचर कैस्पलो पर विचार करते हैं तो यह मुल्याकन समझ में आता है भवेश्य के मुनाफिका महतव सिलिकोन वैली में भी अनुमानित है एक कमपनी के मुल्यवान होने के लिए इसे आगे बढ़ना चाहिए लेकिन कई उत्मी केवल अल्प कालिन विकास पर ध्यान के निरिद करते है उनके पास यह बहाना होता है कि विकास को मापना आसान है लेकिन स्थाहित्व को मापा नहीं जा सकता जो सापताईक आंकडों मासिक राजस और लक्षियों और त्रेमासिक कमाई रिपोर्ट से ही प्रभावित रहते हैं हालांकि आप उन संख्याओं को अंदेखा कर सकते हैं कठिन से कठिन समश्याओं को नजरां दाज कर सकते हैं जो आपके विवसाहिक इस्थाहितव को खत्रे में डाल देती है उधारन के लिए लंबी अवदी की चुनोतियों से जिंगा वे ग्रूपन परवंद को और निवेश को दोनों ने तेजी से अल्प कालिन व्रदी की है जिंगा ने फारू विले जैसे खेलों के साथ शुरुवाती जीत दर्ज की और नए रिलीज को गहराई से और नए रिलीज को साइकोमेट्रिक इंजन बनने का दावा किया लेकिन हॉलिवर्ड स्टूडियो के सामने समान समच्चा के साथ दोनों समापतों हो गए आप विकरत शोताओं के लिए लोगप्रिय मनौरंजन की लगातार स्ट्रीम कैसे बना सकते हैं कोई भी नहीं जानता ग्रूपन ने सैंकडों हजारों स्थानिय व्यावसायों के बीच तेजी से विकास किया लेकिन उन ग्रहकों के रिपीट ग्रहक बनने के लिए ग्रहक को राजी करना उनके विचार से कठिन था यदि आप अन्यस अभी को छोड़ निकट अवदी के विकास पर ध्यान के निरित करते हैं तो आपको सबसे महत्वपून सवाल यह करना चाहिए क्या यह व्यावसाई अभी भी एक दसक तक चलेगा अकेले नंबर आपको जवाब नहीं देंगे इसके बजाए आपको अपने व्यापार की गुनात्मक विशेस्ताओं के बारे में गंभीरता से विचार करना चाहिए मोनोपली की विशेस्ताइं बविश्य में बहुत बड़े कैश्वलो वाली कंपनी किस तरह दिखती है प्रतेक मोनोपली यूनीक है लेकिन उन में आम तोर पर कुछ सांजी विशेस्ताइं होती है जैसे मालिकाना टेकनोलोजी, नेटवर्क प्रभाव, अर्थ व्यावस्ता के पैमाने और ब्रांडिंग व्यावसाई शुरू करने के लिए कोई भी सूची नहीं होती व्यावसाई के लिए भी कोई शोटकट उपलब नहीं है हलांकि आगे बताई गई विशेस्ताओं के अनुसार आप अपने व्यावसाई का विश्लेशन करके इसे टिकाउ बनाने के तरीके के बारे में जान सकते हैं पहला मालिकाना प्रोधोगी की मालिकाना टेकनोलोजी कमपनी के पास सबसे वास्तविक लाब होती है क्योंकि यह आपके उतपाद की नकल को मुश्किल या कहें असंभव बनाती है उधरन के लिए गूगल की सर्च एलगोरिदम किसी और के मुकावले बेहतर परिनाम देता है बेहत कम समय में पेज लोड वै तेदिक सटीक आटो सर्च परिनाम देने वाली टेकनोलोजी उतपाद को मजबूती और रक्षा सिल्टा प्रदान करती है किसी और के लिए ऐसा करना बहुत मुश्किल होगा जो साल 2000 के दसक में गूगल ने अन्य सवी सर्च इंजन कंपनियों के साथ किया थम रूल के अनुसार बेहतर मॉनोपली के लिए मालिकाना टेकनोलोजी अपने निकर्तम विकल्ब से कम से कम दसकुना बहतर होती है इसके अलावा किसी भी तक्निक में सुधार करके पाई कई परिणाम को विशेश रूप से पहले से बीड़ भरे वाजार में पेशना मुश्किल होगा टेनेक्स यानि उतकरष्ट परिणाम के लिए सुधार करने का सबसे स्पष्ट तरीका है कुछ नया आविश्कार करना यदि आप एक मुल्यवान तक्निक मनाते हैं जो पहले से उपलब्द ने हो तो मुल्य में सैधान्तिक रूप से अनंत वरदी होगी जैसे नींद की आवशक्ता को पूरा करने के लिए एक दवा या गंजेपन को दूर करने के लिए इलाज निश्चित रूप से यह मोनोपली बिजनस बनाने में बेहतरीन करम साबित होगा या फिर आप पहले से उपलब्द उथपादों को मूल रूप से बेहतरिन बना दें जो टैनेक्स तक बेहतर हो जाएं तो आप अपने आप ही परतिस परदा को खत्म कर देते हैं उधारन के लिए पेपाल ने इबे से कम से कम दस गुना बेहतर खरीदारी और विक्री की खरीदारी के लिए चेक बेहजने और साथ से आठ दिनों तक सामान का इंतजार करने की विवस्ता को पेपाल ने स्माप्ट कर दिया और अब खरीदारों को तुरंत बुगतान करने का विकल्प दिया। विक्रेताओं को तुरंत उनकी पेमेंट मिलने लगी और चेक के वीपरिद उन्हें फंट जल्दी से और सही समय पर मिलने लगे। एमेजन ने अपने पहले टैनेक्ट सुधार को विशेश रूप से देखने योगे बनाया। उन्होंने कम से कम दस कुना किताबें किसी भी अन्य किताबों की दुकान से जारा पेश की। 1995 से लौंच होते ही एमेजन पर्त्वी की सबसे बड़ी किताबों की दुकान होने का दावा कर सकता था। क्योंकि खुदरा किताबों की दुकान के वीपरिद एमेजन एक लाग किताबें बेच सकती है। एमेजन को बहुतिक रूप से किसी भी पुस्तक को स्टोर करने की आवशक्ता नहीं थी, जब भी कोई ग्रहाग आप उर्ती करता से पुस्तक का अनोरोध करता था, तो आप उर्ती करता ग्रहाग को सीधे पुस्तक पहस देता था। यह quantum सुधार इतना प्रवावी था कि Amazon के IPO आने से तीन दिन पहले एक बहुत ही दुखी 12 से नोवल ने मुक्दमा दायर किया और दावा किया था कि Amazon कुद को दोखे से book broker कहता है आप पहतर यूनिक डिजाइन के मात्यम से 10X उधार भी कर सकते हैं 2010 से पहले टेबलेट कम्प्यूटिंग इतनी खराब थी कि सभी व्यवारिक उदेशों के लिए इसका बाजार भी अस्तितों में नहीं था Microsoft Windows XP टेबलेट PC संसकर्ण प्रोडेक्ट को 2002 में और Nokia ने 2005 में अपना अपना इंटरनेट टेबलेट जारी किया लेकिन उन्हें उप्योग करना किसी दर्द से कम नहीं था तब Apple ने iPad जारी किया डिजाइन सुधारों को मापना मुश्किल होता है लेकिन एसा लगता है कि Apple कम से कम इस परियनाम को बहतरिन तरीके से पेश कर पाया और टेबलेट अनुप्योगी से उप्योगी हो गया दूसरा नेटवर्क प्रभाव नेटवर्क इफेक्ट उतपाद को अधिक उप्योगी बनाते हैं क्योंकि अधिक लोग इसका उप्योग करते हैं उधारन के लिए यदि आपके सभी मित्र फेस्बूप पर हैं तो आपके लिए फेस्बूप में सामिल होने के लिए समझ में आता है अलग सोशल नेटवर्क चुनने से आप अकेले ही रह जाते हैं नेटवर्क इफेक्ट सक्तिशाली भी हो सकते हैं जब तक नेटवर्क आवशक रूप से बढ़ा नहीं हो और आपका उतपाद अपने पहले उप्योग करताओं के लिए मुल्यवान नय हो उधारन के लिए 1960 में जनडू नामक एक क्विक सोटी कंपनी ने सभी कंप्यूटरों के बीच एक दो तरफा संचार नेटवर्क बनाया वर्ल्ड वाइड वेब का प्रारंबिक सिंक्रोनिक संस्करण तीन दसकों से अधिक विर्थ प्रियासों के बाद जनडू समाने रूप से पतल गया जैसे वेब आम हो गया था उनकी तक्निक शायद एक पैमाने पर काम करेगी लेकिन यह केवल उसी पैमाने पर काम कर सकती थी इसके लिए हर कम्प्यूटर को एक ही समय में नेटवर्थ में जोडने की आवशकता होती थी और यह कभी नहीं होने वाला था विरोधा वासी रूप में नेटवर्थ प्रवाव व्यावसायों को विसेश रूप से छोटे बाजारों से शुरू होना चाहिए जैसे फेस्बुक ने हावर के चात्रों के साथ शुरुवात की मार्क जूबर्कर का पहला उत्पाद प्रत्वी के सभी लोगों को जोडने के लिए नहीं था बलकि अपने सभी सेहपाटियों को साइन अप करने के लिए डिजाइन किया गया था यही कारण है कि M.B. द्वारा सफल नेटवर्क व्यवसाईयों को शायद ही कभी शुरू किया जाता है प्रारंबिक बाजार इतने चोटे होते हैं कि वे अक्सर व्यवसाई का अफसर भी नहीं दिखते हैं मौनोपली व्यवसाई तब मजबूत होता है जब यह बढ़ा होता है कभी-कभी उत्पाद बनाने की निश्चित लागत विक्री से अधिक भी हो सकती है सौफ्ट्वेर स्टार्टप विशेश रूप से अर्थ व्यवस्ताओं का आनंद ले सकते हैं क्योंकि उत्पाद की दूसरी कोपी बनाने की सीधी लागत सुन्य होती है कई व्यवसाई बड़े पैमाने पर बढ़ने के साथ सिमित फाइदे प्राप्त करते हैं विशेश रूप से सेवा व्यवसाई में मौनोपली बनाना मुश्किल है उधरन के लिए यदि आपके पास योग स्टूडियो है तब आप केवल कुछ निश्चित ग्रापों की सेवा करने में सक्षम होंगे आप अधिक परशिक्षकों को नोकरी पर रख सकते हैं और अधिक स्तानों पर विस्तार कर सकते हैं लेकिन इस से आपके मारजन काफी कम हो जाएंगे और आप कभी भी उस बिंदू तक नहीं पहुंस पाएंगे जहां पर भावशाली लोगों का एक कोर समुए लाखों अलग-लग ग्रापों की सेवा कर सकता है यह काम करने में एक सौफ्टेयर इंजिनियर सक्षम है एक अच्छे स्टार्ट अप में अपने पहले ही डिजाइन में बड़े पैमाने पर निर्मित होने की ख्षमता होनी चाहिए ट्विटर पर पहले से ही दाई सो मिलियन से अधिक उप्योग करता है हलांकि अधिक हासिल करने के लिए इसे बहुत अधिक फीचर जोड़ने की आफशक्ता नहीं है और इसमें कोई कारण नहीं दिखता है कि इसे बढ़ना बंद कर देना चाहिए चोथा ब्रांडिंग परिवासा के अनुसार एक कंपणी का अपने ब्रांड पर मोनोपली होता है इसलिए एक मजबूत ब्रांड बनाना मोनोपली का दावा करने का एक शक्तिशाली तरीका है आज का सब्से मजबूत तगनीकी ब्रांड है एपल हाईपोन और मैक बूक जैसे उत्पादों की आकर्षक दिखने और ध्यान से चुने गई सामगरी एपल स्टोर का चिकना डिजाइन और उब उत्ता अनुवा उपक करेबी नियंतरन सरव्यापी विग्यापन अभियान प्रीमियम निर्वाता के रूप में मुल्य निर्धारन और स्टीव जोग का व्यक्तिगत करिश्मा सभी एक धारना में योगदान देते हैं कि एपल अपने उत्वादों की उत्करष्ट स्रेणी बनाने के लिए इतना अच्छा योगदान देता है कई ने एपल की सफलता से सीखने की कोशिस की है बुक्तान विक्यापन, ब्रांडेट स्टोर्स, शांदर सामगरी, उच किमतें और यहां तक की निन्तम डिजाइन की भी नकल लेकिन सतय को चमकाने के लिए ये तकनिक मजबूत आंत्रिक इच्छा के बिना काम नहीं करती है एपल में हाड़वेर और सॉफ्ट एर दोनों में स्वामी तो वाली तरोदोगी क्यों का एक जटिल योग है यह उन सामगरीयों को उचित मेमाने पर निर्मान करता है जिससे इसके खरीदारों के लिए मुल्य निम्न हो जाता है और या अपने मजबूत नेटर परवाव का आनंद लेता है हजारों डेवलपर्स एपल उपकरणों के लिए सॉफ्ट एर बनाते हैं क्योंकि इसके सैंक्रों लाक उप्योग करता है और वे उप्योग करता हर समय नई एप्स की खोज करते रहते हैं ये अन्य मोनोपली लाब एपल के स्पार्कलिंग ब्रांड की तुलना में कमस पस्ट है लेकिन मूल बूच सी दानत ही ब्रांडिंग को एपल की मोनोपली को प्रभावी टंग से मजबूत करते हैं उतपाद के बजाए ब्रांड के साथ सुरुवात खतरनाग है जब से मारिशा मेर याहू की सीईओ बनी है 2012 के मद्दे में उन्होंने इसे एक बार फिर से इंटरनेट पर लोग प्रिये बनाया और इसे पुनर जीवित करने के लिए काम किया है एक ही ट्विट में याहू ने मेर की योजना का सारांस बता दिया यूजर के बाद उतपाद, उतपाद के बाद ट्रेफिक और ट्रेफिक के बाद रेविन्यू याहू ने अपने लोगों को डिजाइन जागरूप्टा का परदर्शन किया इसने टंबलर जैसे होट स्टार्ट अप शुरू करके यूआ प्रार संगेक्ता व्यक्त की और इसने मेर की अपने स्टार पावर के लिए मीडिया का ध्यान भी अक्रशित किया लेकिन बड़ा सवाल यह है कि कौन से उत्पाद वास्तों में याहू को याहू बनाते हैं जब स्टील जॉब एपल लोट आए तो उन्होंने एपल को काम करने के लिए एक अच्छी जगे नहीं बनाई उन्होंने टैनेक सुधारों के मुठी वराऊसरों पर ध्यान के अंधरित करने के लिए उत्पाद लाइनों को गटा दिया अकेले ब्रांडिंग पर कोई भी प्रोदोगी की कंपनी नहीं बनाई जा सकती है एक मोनोपली का निर्माण ब्रांड, स्केल, नेटर्ट प्रभाव और टेकनोलोजी सहीफ दुरूप से मोनोपली को परव्याश्यत करती है लेकिन इसके काम करने के लिए आपको अपने बाजार को ध्यान से चुनने और जान बूज कर इसके विस्तार की जरूरत है चोटी मोनोपली सुरू करो शुरुवात में परतेक स्टार्ट अप छोटा होता है परतेक मोनोपली बाजार के एक बड़े हिस्से पर हावी है इसलिए परतेक स्टार्ट अप को बहुत छोटे बाजार से शुरू करना चाहिए कारण सरल है एक बड़े बाजार की तुलना में एक छोटे बाजार पर हावी होना आसान है यदि आपको लगता है कि आपका प्रारंबिक बाजार बहुत बढ़ावो सकता है तो यह लगवग निश्चित रूप से है छोटे का मतलब महतव ही नहीं है हमने इसका पेपाल में जल्दी प्रियोग किया था हमारा पहला उतबाद लोगों को पाम पेलोट के मादें से एक दूसरे को पैसे भेजने में मदद करता था यह दिल्चस्प तकनीक थी और कोई भी ऐसा नहीं कर रहा था हलांकि दुनिया के लाखों पाम पेलोट उप्योग करता किसी विशे स्थान पर केंदरित नहीं थी उनके पास यह बहुत कम उप्योगी भी था और वे अपने उकरणों का कभी कभी उप्योग करते थे किसी को भी हमारे उतबाद की आवशकता नहीं थी इसलिए हमारे पास कोई क्राहक भी नहीं था उस सबक के साथ हमने ईबे पर अपनी जगहें तै कि जहां हमें हमारी पहली सफलता मिली 1999 के अंतमी ईबे के पास पूछ हजार हाई पाउर सेनर थे और केवल तीन महीने के प्रियास के बाद हम उन में से 25-30 सेवा कर रहे थे लाखों बिखरे उबेविक्तियों के ध्यान के लिए परतिस परदा करने की कोशिस करने के बजाए वास्तों में हमारे उत्वाद की आवशक्ता वाले कुछ हजार लोगों तक पहुँचना बहुत असान था स्टार्टप के लिए एकदम सही लक्षे बाजार विशेश रूप से केंदरित लोगों का एक छोटा समू है और जिनको कोई भी परतिस परदी सेवा परदान नहीं कर रहा होता है कोई भी बड़ा बाजार खराब विकल्प है और परतिस परदी कंपनियों द्वारा पहले से ही पेश किया जाने वाला एक पड़ा बाजार भी बद्तर है यही कारण है कि यहां हामेशा खत्रेगा जंडा बुलंद रहता है जब उद्दमी सो अरब डोलर के बाजार का एक प्रतिशत प्राप्त करने के बारे में बात करते हैं वियवहारिक रूप से एक बड़े बाजार में या तो एक अच्छे स्टार्टिंग पॉइंट की कमी होगी या फिर यह प्रतिस परदा के लिए खुलेगा इसलिए कभी भी एक प्रतिसत तक पहुँचना मुश्किल है और यहां तक की यदि आप एक छोटे से लाप को प्राप्त करने में सफल हो भी जाते हैं तो आपको केवल इसकी रोशनी से संतुष्ट होना होगा गला काट प्रतियोगिता का मतलब है कि आपका मुनाफास सुनने है स्केलिंग अप अनुपातिक रूप से बढ़ें एक बार जब आप अपना बाजार पनाते हैं और उस पर हावी हो जाते हैं तो आपको धीरे देरे इसका थोड़ा व्यापक बाजारों में विस्तार करना चाहिए एमेजन बताता है कि यह कैसे किया जा सकता है जेब बेजोस की संस्तापक दरश्टी कभी आनलाइन खुद्रा विकरेताओं पर हावी थी लेकिन उन्होंने जान बुझकर किदापों के साथ शुरुआत की सुची में लाखों किताबें थी लेकिन उन्होंने सभी का आकात लगबग समान था वे शिप करने में असान थी और कुछ सबसे दुरलब बेची जाने वाली किताबें कम से कम किसी भी खुद्रा स्टोर में रखने से जाना लाबदाइक थी जिसने और ग्रहकों को आकरशित किया एमेजन एक किताबों की दुकान से दूर स्थित किसी के लिए या कुछ मंगाने के लिए परमुक समाधान बन गया एमेजन के पास दो विकल्प थे पुस्टकों को पढ़ने वाले लोगों की संख्या का विस्तार करे या समान बाजारों में विस्तार करे उन्होंने बाद वाले बाजार विकल्पों को चुना सीडी, वीडियो और सोफ्ट वेर एमेजन ने तब तक चीजों को जोड़ना दीरे दीरे जारी रखा जब तक की वहर दुनिया की सामान्य दुकान नहीं बन गया इसके नाम ने खुद को कमपनी की सेलिंग रणनिती को शामदार ढंग से एकिकरत कर दिया एमेजन ने अपने नाम के अनुरूप वर्षावन की जैव विविद्धा की तरही दुनिया की हर किताब को सुची बत करने के अपने पहले लक्षे को पूरा किया और अब यह दुनिया की हर तरह की चीजों के लिए खड़ा है इबी ने भी छोटे बाजारों पर हावी होने से शुरुआत की जब 1995 में उसने अपने निलामी बाजार को लौँच किया इसे पूरी दुनिया को एक बार में अपनाने की आफशक्ता नहीं थी इसने बेनी बेवी जैसे तिवर रूची समू के साथ अच्छा काम किया एक बार जब इसकी बेनी बेवी बेनी बेवी व्यापार में मोनोपली हो गई तो ईबे सीरे खिलोना कारों या ओद्योगिक मार्केट्स को सुची बत करने के लिए इसमें कूद नहीं गया यह चोटे-चोटे सोंकियों को पुड़ा करता रहा जब तक कि यह ओनलाइन व्यापार करने वाले लोगों के लिए सबसे विश्वेसनिय बाजार नहीं बन गया इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि आइटम क्या है कभी-कभी स्केलिंग अप के लिए चिपी बादाएं भी होती है हाल ही के वर्षों में इबे ने सबक सीखा है सभी बाजारों की तरह निलामी बाजार कुद को प्रकर्तिक मैनुपले के लिए उधार देता है क्योंकि खरीदार वहां जाते हैं जहां विक्रेता होते हैं और इसके विपरित भी सही है लेकिन इबे ने पाया कि निलामी मॉडल शिक्के और टिक्टों जैसे व्यक्तिकत रूप से विशिष्ट उतपादों के लिए सबसे अच्छा काम करता है यह कमोडिटी उतपादों के लिए कम काम करता है लोग पेंसिल या क्लेनेक्स पर बोली नहीं लगाना चाते इसलिए उन्हें एमेजन से खरीदना अधिक सुईदाजनक है इबे के पास अभी भी एक मुल्यवान मोनोपली है बाजार सही डंग से और धीरे-धीरे विस्तार करने के लिए अनुमति देता है सबसे सफल कंपनिया च्यादा प्रगती करती है पहले एक विशिष्ट जगे पर हावी होती है और फिर समानांतर बाजारों के लिए स्केल अप करती है उनके संस्ताफक कहानी का एक हिस्सा होते है Don't disturb Silicon Valley व्यावधान से ब्रहमित हो गई है मूल रूप से व्यावधान कला का एक शब्द है यह वर्णन करने के लिए कि कैसे एक फरम कम कीमत पर कम उत्पाद बेश करने के लिए नई तकनीक का उप्योग करती है समय के साथ उत्पाद को बेहतर बना सकती है और अंतताय पुरानी तकनीक का उप्योग कर मुझूदा कमपनियों दोरा पेश प्रीमियम उत्पादों से टक कर ले सकती है यह लगबग तब हुआ जब PC के आगमन ने मेन फ्रेम कम्प्यूटरों के लिए बाजार में बादा डाली पहले PC एप्रसंगिक लग रहे थे फिर वे प्रभावी हो गए आज मुबाइल डिवाइस PC के लिए यही काम कर रहे है हलांकि व्यावधान ने हाल ही में नई रूप में प्रस्तूत किसी भी चीज के लिए एक बज वर्ड में ट्रांस्मो गिफ्ट हो गया है यह प्रतीत होता है कि यह मामूली माइने रखता है क्योंकि यह एक इंटर्प्रेनर की आतम समझ को स्वभावी की रूप से प्रतिस पर्दी तरीके से खराब करता है इस आवधाना को मौजूदा कंपनियों के लिए खत्रों का वर्ण करने के लिए तयार किया गया है इसलिए स्टार्ट अवधान का मतलब है कि वे खुद को पुरानी फर्मों की आँखों के माद्यम से देखते हैं यदि आप अपने आपको अंदे की फोर्च से लड़ने वाला सोचते हैं तो अपने रास्ते में आने वाली अनावशक बादाओं को पार करना आसान है लेकिन यदि आप वास्तों में कुछ नया बनाना चाहते हैं तो सरजन का कारिय पुराने उद्योगों की तुलना में कहीं अधिक महतोपूर्ण है जो शायद आपके द्वारा बनाए गए उत्पादों को पसंद नह करे दरसल अगर आपकी कंपनी को पहले से ही मौजूदा फर्मों के विरोध का सामना करतना पड़ता है तो यह पूरी तरह से नया नहीं हो सकता शायद यह मोनोपली बनने वाली भी नहीं है व्यवदान भी ध्यान आकरशित करता है एसे सरारती लोग भी हैं जो परेशानी की तलास करते हैं और पर इसे पा लेते हैं शरार्थी बच्चे प्रिंसिपल के ओफिस में बेचे जाते हैं शरार्थी कमपनिया अक्सप जगडे चुनती हैं जिने वे जीत भी नहीं सकती नेप्स्टर के बारे में सोचें यह नाम ही परेशानी का मतलब था नेप्स्टर के ततकालिन की शोवर संस्तापक शोन फेनिंग और शान पारकर ने 1999 में शक्ति साली संगीत रिकोर्डिंग उद्योग को बादित करने की दमकी दी अगले वर्स अगले वर्स उन्होंने टाइम्स पद्रिका के कवर पर भी जगय पा ली इसके डेर साल बाद उन्हें अदालत में दिवालिया गोशित कर दिया गया पेपाल को विक्टन कारी के रूप में देखा जा सकता था लेकिन हमने किसी भी बड़े परतिद्वन्दी को सीधे चुनोती देने की कोशिस नहीं की यह सच है कि हमने इंटरनेट बुगदान के लिए विजा के व्यवसाई को नुकसान पहुंचाया आप अपने विजा कार के उप्योग के बजाए ऑनलाइन खरिदने के लिए पेपाल का उप्योग कर सकते हैं लेकिन चुकी हमने पुल बुगदान के लिए बाजार का विस्तार किया इसलिए हमने विजा को हमारे मुकावले ज़ादा व्यवसाई दिया यूएस रिकोर्डिंग उद्योग के साथ नेप्स्टर के नेगटिव संगर्स के विपरीत हमारा संगर्स समगर गतिशिल और शुद्ध सकारात्मक था जैसे ही आप अपने समकक्ष बाजारों में विस्तार करने की योजना तयार करते हैं तो बादित ने हो और ने किसी को करें यथा संभव परतिश परदा से बचें जो डटेगा वही कमाएगा आपने शायद पहले लाव के बारे में सुना होगा यदि आप बाजार में पहली बार प्रवेश कर रहे हैं तो आप परतिश परदा करने के लिए महतोपूर्ण बाजार की हिस्सेदारी हासिल कर सकते हैं लेकिन पहले चलना एक रन्नेती है लक्षे नहीं वास्तों में बविश्य में नगत फ्लो पैदा करना क्या माइने रखता है आखिरी प्रेरिक बनना बहतर है अर्थात एक विशिष्ट बाजार में आखिरी महान विकास करने के लिए और वर्सों या यहां तक की दर्सकों के मोनोपली लाग का आनंद लेना बहतर होता है एसा करने का तरीका एक महतोव कांक्षि दिर्ग कालिंद्रिष्टी की ओर एक छोटे से बाजार पर हावी होना और वहां से आगे बढ़ना है कम से कम इसमें व्यवसाई सतरंज की तरह है ग्रेंड मास्टर चोसे राउल ने इसे अच्छी तरह से कहा है सफल होने के लिए आपको सब कुछ से पहले यानि एंड गेम अपने उपर होने वाले आखिरी हमले का अध्यन करना होगा धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम आईए चलते हैं अध्याए च्छे की ओर आपका दिन शुब हो अध्याए च्छे आप एक लोटरी टिकेट नहीं है हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम व्यवसाई में सबसे महतोपूर्ण सवाल यह है कि क्या सफलता भग्या या कोशल से आती है सफल लोग क्या कहते हैं सफल लोगों के बारे में लिखने वाले एक लेखक मेलकम ग्लेडवेल ने आउट लायर्स में गोशना की कि भग्या और उसके फाइदे सफलता का परिनाम है वारेन वफेट ने कुद को भग्याशाली कलब के सदश्य और जेब बेजोस एमेजन की सफलता को एविश्य वश्निये ग्राहों के कारण और चुटकला कहते हुए कहते हैं कि इसके लिए आदा भाग्य, आदा समय और बाकी दिमाग उतरदाई था बिल गेर्स दावा करते हैं कि वह भग्याशाली था इसी कोशल के साथ पैदा हुआ था शायद यह सपस्ट नहीं है कि यह वास्तों में संभव है या नहीं शायद यह लोग रन्नितिक रूप से विनमर थे हालांकि क्रमबद इंटरप्रेनर्शिप की गठना सभलता की व्यक्या करने की हमारी प्रोर्ती पर सवाल उठाने लगती है सेंक्टों लोगों ने कई मिलियन डॉलर के व्यवसाय शुरू किये लेकिन इन में से कुछ ही मल्टी मिलियन डॉलर कमपनी बना पाई जैसे स्टीव जोब्स जैक डुरेस और एलन मस्क आधी अगर सपलता ज्यादा तर भाग्या की कारण मिलती तो शायद इस परकार के उद्मियों का अस्तित्व ही नहीं होता जनवरी 2013 में ट्विटर और स्ट्वाइर के संस्तापक जैक डुरेस ने अपने दो मिलियन पोलावर्स को ट्विट किया सफलता कभी अचानक नहीं मिलती अधिकांस जवाब स्पस्ट रूप से नकारात्मत थे दै अट्लांटिक में ट्विटर का संदर्व देते हुए रिपोर्टर एलेक्सिस मेड्रिगल ने उनके ट्विट का जवाब देते हुए लिखा था कि बहुत से इंग्लिश पुरुशों ने कहा सफलता कभी अचानक नहीं मिलती है यह सच है कि पहले से ही सफल लोगों के पास नई चीजें करने के लिए समय नेटवर्ग, धन और अनुभव है लेकिन शायद हमने उन्हें खारिज करने में बहुत जल्दी कर दी जो अपनी योजना के अनुशार सफल उबे हैं क्या इस पहस को निश्मक्ष रूप से सुल जाने का कोई तरीका है दुर्भग्य से कोई तरीका नहीं है क्योंकि कंपनिया एक्स्पेरिमेंट नहीं है उधारन के लिए हमें फेस्बुक के बारे में साइन्टिफिक उतर पाने के लिए 2004 में पीछे जाना होगा और दुनिया की एक अगजार कोपी बनानी होगी और प्रतेक कोपी में फेस्बुक को फिर से शुरू करना होगा ताकि यह देखा जाए कि यह कितने बार सफल होगा लेकिन यह प्रियोग असंबव है प्रतेक कंपनी एद्वित्य प्रिस्थित्यों में शुरू होती है और हर कंपनी केवल एक बार शुरू होती है जब सेंपल एक होता है तो आंकडे काम नहीं करते बीस्वी स्थाब्दी के उत्रार्द में ग्यान के पुनर जागरण के साथ किस्मत को महारत, प्रभुत्तव और नियंत्रित करने वाली माना जाती थी हर कोई इस बात पर सेंपत था कि आपको वह करना चाहिए जो आप कर सकते है उस पर ध्यान के अंद्रित नहीं करें जो आप नहीं कर सकते राल्फ वाल्डो इमर्शन ने इस प्रकरती पर लिखा है कमजोर इनसान भाग्य और परिस्तियों में विश्वास करते हैं और मजबूत इनसान कारण और प्रभाव में विश्वास करते हैं 1912 में उसके बाद दक्षन दुरो तक पहुंचने वाले पहले खोज करता रोल्ड अमुन से इनने लिखा विजय उनका इंतजार कर रही है जिनके पास कुछ करने का होसला है जिसे लोग भाग्य कहते हैं कोई भी कह सकता है कि दुर्भाग्य मौजूद नहीं था लेकिन पहले की पीडियों नहीं अपना भाग्य बनाने के लिए कड़ी मेहनत में विश्वास किया अगर आपको लगता है कि आपका जीवन बस एक करिश्माई गटना से बदलने वाला है तो इस पुस्तक को क्यों पढ़ा जाए यदि आप लोटरी जीतने वाले लोगों के बारे में कहानियां पढ़ रहे है तो स्टार्टप के बारे में सीखना बेकार है कहानियां आपको बता सकती है कि उन्होंने अपने जादूई कर्तब कैसे किये लेकिन यह नहीं बता सकती कि कैसे जीता जाए जब हम इस तरह के इतियासिक प्रश्णों पर बहस करते हैं तो भग्य को भूत कालबें दर्साया जाता है बहुष्य के बारे में और भी महतोपून प्रशन है क्या यह डिजाइन और चांस का मामला है क्या आप अपना बहुष्य नियंतरित कर सकते हैं आप बहुष्य को स्थिर मानते हैं या अनिश्चित यदि आप बहुष्य को मानते हैं तो इसे आप समझने और आकार देने के लिए पहले से ही काम पर लगे होंगे लेकिन अगर आप बहुष्य को एनिश्चित समझते हैं तो आप इसे आकार देने की कोसिस करना छोड़ देंगे बविश्य के एनिश्चित रिष्टिकोन बताते हैं कि आज हमारी दुनिया में सबसे अधिक निश्क्रिय क्या है जब लोगों के पास ठोस योजनाओं की कमी होती है तो वे विभिन विकल्पों के पॉर्टफोलिय कथा करने के लिए ओप्चारिक नियमों का उप्योग करते हैं यह आज के अमेरिकियों के व्यवहार का वनद करता है Middle School में हमें अतिरिक्ट पाठेकरम गतिविदियां करने के लिए प्रोचाइट किया जाता है High School में महतव कांक्षे छात्र सब कुछ जानने के लिए और भी कठिन परतिस परदा करते हैं जब तक एक छातर कालेज जाता है तब तक वह एक दसक में पूरी तरह से अज्यात भविश्य के लिए तयार हो जाता है आखिरकार विशेश रूप से कुछ भी नहीं बनता इसके वीपरीत एक दरड़ संकल्वान इंसान अनेक तरब ध्यान बटकाने की बज़ाए एक लक्षे चुनता है कुछ अलग करने के लिए अथक काम करने की बज़ाए वह एक मोनोपली बनाने का वास्विक प्रियास करता है यूवा लोग आज ऐसा नहीं कर रहे हैं क्योंकि उनके चारों और हर कोई एक निश्चित दुनिया में विश्वास को चुका है इसलिए कोई भी केवल एक विशे में उतकरश्टा प्राप्त करने के लिए शिक्षा नहीं ले रहा है वहे तो बस विकल्पों को चमडे की गेंद की तरह लपकता है और इसके बाद दूसरे विकल्प आने पर पहले को छोड़ उसे लपकने के चक्कर में रहता है आप भविश्य के बेहतर या बत्तर होने की कल्पना कर सकते हैं आशावादी लोग भविश्य का स्वागत करते हैं और निराशावादी से डरते हैं इन सभी संभावनाओं को देखने के बाद चार परकार के विचारुत्पन होते हैं पहला एनिश्चित निराशावाद प्रतेक संस्कृति में और पूरे इतिहास में कुछ स्वार्णियुक और लगवग सभी लोगों की आउनती की वे निराशावाद की कहानिया होती है आज भी निराशावाद दुनिया के विशाल हिस्सों पर हावी है गंभीर निराशावादी समय में भी एक उमीद की खेर्ण हमेशा मौजूद रहती है लेकिन हमें पता नहीं कि इसे कैसे पहचाना जाई यह योरोप के 1970 के दसक का वर्णन करता है जब महादवीद एप्रतेक्स नोकरशाई का शिकार हो गया आज पूरा यूरो जोन धीमी गती से संकट में जा रहा है और इसका कोई विवारिश नहीं है यूरोपियन चेंडरल बेंक सुधार के लिए कुछ वे नहीं कर रहा है यूवेस ट्रेजरी ने डोलर पर इस स्वर में हमें विश्वासह प्रिंट किया है ECB यूरो पर किक दे कैन डाउन दर रोड भी प्रिंट कर सकता है यूरोपियन लोग गटनाओं पर इसे प्रितिकरिया करते हैं जैसे वे उम्मीद करते हैं कि चीजें और विदिक खराब होने जा रही है एनिश्चित निराशावादी यह नहीं जान सकते कि एपरियारिय गिरावट तेज होगी या धहमी विनाशकारी होगी या क्रमिक होगी जो भी कुछ कर सकता है वह बस इसके होने का इंतजार कर रहा है इसलिए वह इस दोरान खा सकता है पी सकता है और अनंद ले सकता है आसीम निराशावाद निश्चित निराशावादी मानते हैं कि भविश्य और भी गहरा हो सकता है लेकिन चुंकि यह अंदकार में होगा इसलिए उन्हें इसके लिए तयार रहना चाहिए शायद आस्चिरिया की बात यह है कि चीन आज दुनिया में सबसे निश्चित निराशावादी जगए है जब अमेरिकी देखते हैं कि चीनी अर्थववस्ता तेजी से बढ़ रही है तो हम कल्पना कर सकते हैं कि एक आतम विश्वासी देश अपने भविश्य को समारने में महारत हासिल कर रहा है लेकिन इसा इसलिए है क्योंकि अमेरिकन अभी भी भविश्य को लेगर आशावादी है और यह मानते हैं कि चीन पर अपने आशावाद को थोप सकते हैं चीन के द्रिष्टि कोण से आर्थिक विकास परियाप्त तेजी से नहीं हो रहा है हर किसी दूसरे देश को डर है कि चीन का व्यापार दुनिया वर में फैल रहा है चीन एक मत्र ऐसा देश है जो डरता नहीं है चीन का प्रारंबिक आथार बहुत कम है इसलिए वह तेजी से बढ़ सकता है चीन के बढ़ने का सबसे आसान कारण है कि वह वही काम करें जो पस्चिम पहले से ही कर चुका है और यह वही है जो चीन कर रहा है अधिक कारखानों और गगन चुम्बी इमारतों के निर्मान के लिए और अधिक कोईला जलाना वे वैसी ही निश्चिद योजनाओं को लागू करना लेकिन चीन की बढ़ती आवादी के कारण संसाधनों की कीमतों में बढ़ोतरी होना जिससे अमीर देशों के जीवन स्तर की बराबरी करना चीन के लिए आसान नहीं है और चीनी इसे जानते हैं यही कारण है कि चीनी नेतर्तव चीजों के बद्दर होने को लेकर आतंकित है प्रतेक वरिष्ट चीनी नेता ने अपने बच्पन में अकाल का अनुवाव किया है इसलिए जब पॉलित विरुब विश्य को देखता है जिसमें आपदा से इंकार नहीं किया जा सकता चीनी जन्ता भी जानती है कि बहारी लोगों को चीन में लाने के लिए आमंत्रित किया जा रहा है लेकिन वे उन आमीर चीनी लोगों पर ध्यान नहीं दे रहे हैं जो देश से बहार अपना निवेस बहज रहे हैं गरीब चीनी वे सब कुछ बचा सकते हैं जिसके वे आशा करते हैं कि उनके लिए परियाप्त होगा चीन में हर वर्ग के लोग भविश्य के गहतक परिणामों को लेकर गंभीर है अनंत आशावाद एक निश्चित आशावादी का भविश्य उज्वल होगा यदि उसके पास भविश्य की योजना है और वहे इसे बहतर बनाने के लिए काम करता है सत्रवें स्ताबदी से 1950 और 60 के दसक तक निश्चित आशावादियों ने पर्ष्च में दुनिया का नितरतव किया वेग्यानिकों, इंजिनियरों, डॉक्टरों और व्यापारियों ने दुनिया को अमीर, स्वस्त और पहले की कल्पना की तुलना में अधिक लंबे समय तक जीवित रहने लाइक मना दिया जैसा की कारल मार्क्स और फ्रेडरिक एंजल्स ने उननिस्वी स्थाबदी के बिजनस क्लास को स्पस्ट रूप से देखा था सभी पिछली पीडियों की तुलना में इस पीडिये ने अधिक विशाल उत्पादक ताक्तों का देर्मान किया मानव, मशिनरी, उद्ध्योग और क्रिशी, रसायन, नेविएशन, रेलवे, इलेक्ट्रिक टेलिग्राफ, खेती के लिए पूरे महदुवियों का अपस में जुडाओ, नदियों का कैनलाइजेशन, सामाजिक शरम से पूरी आबादी के लिए प्रकरती की ताक्तों को 1843 में, लंदन के लोगों को एक नई खुदाई सुरंग दवारा, थेम्स नदी के नीचे अपना पहला क्रोसिंग बनाने के लिए आमंतरित किया गया था 1879 में, स्वेज नहर ने केपाफ गुड होप के दोर से यूरेशियन शिपिंग यहतायत को बचाया 1914 में, पनामा नहर ने अटलांटिक से प्रसांत तक मार्ग कम कर दिया यहां तक की ग्रेट डिप्रेशन भी, स्वेज राजे अमेरिका में, निरंतर प्रगती में बादा डालने में नकाम रही जो हमेशां दुनिया की सबसे दूर दराज के निश्चित आशावादियों का घर रहा है एंपायर स्टेट बिल्डिंग 1939 में शुरू हुई थी और 1931 में स्माप्त हुई गोल्डन गेट ब्रीज 1933 में शुरू हुआ और 1937 में पूरा हुआ मैनहेटन पर योजना के दुआरा जो 1941 में शुरू हुई वे 1945 तक दुनिया का पहला परमाणूंबं तयार कर चुका था अमेरिकियों ने रीमेक करना जारी रखा पे टाइम में दुनिया का चेहरा इंटर स्टेट राज मार्क परनाली का 1956 में निर्मान शुरू किया और पहली 20,000 मील की सड़क 1965 तक ट्राइविंग के लिए खोल थी गई ऐसे मित योजना भी इस ग्रै की सते से परे चली गई नासा का अपॉलो कार्यकरम 1961 में शुरू हुआ और 1922 में समाप्त होने से पहले चंदरमा पर इंसान को भेज चुका था बड़ी योजनाएं सिर्फ राजनेतिक नेताओं या सरकारी वेग्यानिकों के लिए रक्षित नहीं थी 1940 के उत्रार्द में जौन रेवर नामके कैलिफोर्निय इनागरीक ने पूरे सेन फ्रांसिस को खाड़ीक शेतर की बोतिक बुगोल को फिर से बनाने की शुरू करने की तैयारी की रेवर एक स्कूली शिक्षक शोंकिया रंगमच निर्माता और एक सेल्प मेड इंजिनियर था प्रमान पत्रों की कमी से अंजान उन्होंने सारोजनिक रूप से खाड़ी में दो विशाल बांध बनाने पीने के पानी और सिंचाई के लिए बड़े ताजे पानी की जीलों का निर्मान करने और विकास के लिए 20,000 एकड़ भूमी का पूने उपजव बनाने का प्रस्ताव रखा भले ही उनके पास कोई व्यक्तिकत अधिकार नहीं था फिर भी लोगों ने रेवर योजना को गंबिरता से लिया कैलिफोर्निया में समाचार पत्र संपादगिय बोर्डों दोबारा इसका समर्थन किया गया था अमेरिकी कांग्रेस ने अपनी व्यवहारियता पर सुनवाई की आर्मी कोर आफ इंजिनियर्स ने इसे अनुकरन करने के लिए एक गुभादार सालसिटो गोदाम में खाड़ी के डेड़ एकर के पैमाने का मोडल भी बनाया इन परिक्षणों ने तकनिकी कमियों का कुलासा किया इसलिए योजना को पूरा नहीं किया गया था लेकिन क्या आज कोई भी इस तरह की द्रिष्टी को गंबिरता से ले सकता है 1950 के दसक में लोगोंने बड़ी योजनाओं का स्वागत किया और पूछा कि क्या वे काम करेंगी आज एक स्कुली सिक्षक से आने वाली एक भव्य योजना क्रंकरी के रूप में खारिश कर दी जाएगी और किसी भी सक्ति साले इनसान से आने वाली लंबी दूरी की द्रिष्टी को हैब्रीज के रूप में स्वागत करवाया जाएगा आज अभी भी उस साल सिटी वेर आउस में बे माडल पर काम कर सकते हैं लेकिन आज यह सिर्फ एक प्रियाटन का अकर्शन है बविश्य के लिए बड़ी योजनाई केवल पुरातन जिगाशा बनकर रहे गई है 1950 के दसक में अमेरिकियों ने सोचा कि भविश्य के लिए बड़ी योजनाई वेग्यानिकों के लिए छोड़ी जानी चाहिए 1970 के दसक में एक संक्षिप निराशावादी चरण के बाद 1982 के बाद से एनिस्चित निराशावाद ने अमेरिकी सोच पर प्रभुत्तव बनाई रखा जब एक लंबा बुल बाजार शुरू हुआ और विद भविश्य में आने के लिए इंजिनिरिन तरीके के रूप को ग्रहन कर रहा था एक एनिस्चित आशावादी के लिए भविश्य बेहतर होगा लेकिन वह नहीं जानता कि वास्तों में कैसे होगा इसलिए वह कोई विसिस्ट योजना नहीं बनाएगा वह भविश्य से लाब की उम्मीद करता है लेकिन इसे ठोस रूप से डिजाइन करने का कोई कारण नहीं दिखता है एक नया उत्पाद बनाने के लिए वर्सों काम करने के बज़ाए एनिश्यत आशावादी पहले से याविश्कार किये गए लोगों को पुनर व्यवस्तित करते हैं बेंकर पहले से ही मौझूद कंपनियों की पूंची सरंचनाओं को पुनर व्यवस्तित करके पैसे कमाते हैं वकील पूरानी चीजों पर विवादों को हल करते हैं या अन्य लोगों को उनके मामलों की सरंजना में मदद करते हैं और निजी इक्विटे निवेशक और प्रबंदन प्रामर्श दाता नई व्यवसाई शुरू नहीं करते हैं वे लगातार प्रतिकरियात्मक अनुकुलन के साथ पुराने लोगों से अतिरिक्त दक्स्ता दिखाते हैं इसमें कोई आश्चरिया की बात नहीं है कि ये फिल्ड सभी उच डिगरी धारकों की ऐसमान संक्या को आकर्शित करते हैं दो दस्कों से रेजुमें बनाने के लिए एक उचित उच वर्ग प्रक्रिया उन्मुक करियर की तुल्मा में अधिक उचिते नाम जो पा रहे हैं हाल के सनात्कों के माता पिता अक्सर उन्हें स्थापित पत्थ पर आगे बढ़ता देखकर खुश होते हैं बेबी बूम के अजीब इतियास ने एक निश्चित काली नाशावाजियों की एक पीडी का निर्माण किया ताकि इतनी आसानी से परगती की जा सके कि जिसके वे हकदार हैं चाहे आप 1945 या 1950 या 1955 में पैदा हुए थे आपके जीवन के केवल 18 वरसों के लिए हर साल चीजें बहतर होती है लेकिन इसका आपके साथ कुछ लेना देना नहीं था तक्निकी प्रगती स्वेच आले तरूप से बढ़ती परती तो होती है इसलिए बूमर्स बड़ी उमीदों के साथ बढ़े हुए लेकिन उन्हें पूरा करने के लिए कुछ विजिस्ट योजनाई बढ़ी फिर जब 1970 के दसक में तक्निकी प्रगती रुक गई तो अधिकांस ऐसमान बूमर्स के बचाओं में आए ऐसमानता बढ़ी वेसकता का हर साल अमीर और सफल के लिए स्वेचालित रूप से बेहतर और बेहतर हो रहा है उनकी बाकी पीडी पीछे छोड़ दी गई थी लेकिन अमीर बूमर्स जो आज़नता की राहे को आकार देते हैं उनके बद्धे आशावाद पर सवाल उठाने के लिए बहुत कम कारण देखते हैं चुकि ट्रेक किये गई करियर उनके लिए काम करते हैं इसलिए वे कलपना नहीं कर सकते कि वे करियर ट्रेक उनके बच्चों के लिए की काम करेने या नहीं मेलकम गलेडवेल का कहना है कि आप अपने भाग्यशाली व्यक्तिकत संदरब को समझे विना बिल केट्स की सफलता को समझ नहीं सकते वह है एक अच्छे परिवार में बढ़ा हुआ कम्पिटर प्रयोग साला से सू सचित एक निजी स्कूल गया और पाल एलन को बच्पन के दोस्त के रूप में पाया लेकिन शायद आप बलकर के रूप में अपने एतियासिक संदर्ब को मैकवल गलैडवेल को नहीं समझ सकते जब बेवी भूमर्ज बड़े होते हैं और यह समझाने के लिए किताबें लिखते हैं कि क्यों एक या कोई अन्य व्यक्ति सफल होता है तो वे मोके से निर्दारित किसी व्यक्ति विशेश के संदर्ब की शक्ति को इंगित करते हैं लेकिन वे अपने पसंदीदा स्पस्टिकंड के लिए भी बड़े सामाजिक संदर्ब को याद करते हैं पूरी पीडी बच्पन से सीखने के मौके की शक्ति को खत्म करने और योजना के महतव को कम करने के लिए सीखा है पहले गलेडवेल स्वे निर्मित वियवसाई की मिथक की एक विरोधावासी आलोचना कर रहे हैं लेकिन वास्तों में यहें उनकी सुएं की पीडी के पारंपरिक दर्श्रीकों को इंगीत करता है हमारा स्वतंतर आशावाद एक निश्चित आशावादी भविश्य के लिए इंजिनियरों को अंत्रिक्स में आवास और पानी के नीचे शहरों और बस्तियों को डिजाइन करने की आफशक्ता है और एक एनिश्चित आशावादी भविश्य अधिक बैंकरों और वकीलों को आगमन के लिए कहता है अगर वे ला स्कूल नहीं जाते हैं, तो ब्राइट कॉलेज के सनातक वॉल स्टेट जाते हैं, क्योंकि उनके पास करियर के लिए कोई वास्तिय की उजना नहीं है, और एक बार जब वे गोल्ड मेन पहुंचे, तो उन्हें पता चला कि विद के अंदर भी सब कुछ एनिशित है, यह अभी वियाशावादी है, यदि आप हारने की उम्मीद करते हैं, तो आप बाजारों में नहीं खिलेंगे, लेकिन मुलिक सिदान्त यह है, कि बाजार समझ से परे है, आप कुछ विशिष्ट या वास्तिविक नहीं जान सकते, एसी स्टिटी में विविदी करण बे देशते हैं, तो उस समय क्या होता है, वे पैसे के साथ क्या करते हैं, यह वितिय दुनिया में इस तरह दिखता है। पटा नहीं होता कि अब इसके साथ क्या करना है, इसलिए वे इसे एक बड़े बैंक को दे देते हैं। बैंकरों को यह पता नहीं होता कि इसके साथ क्या करना है, इसलिए वे इसे संस्तागत निवेशकों के पॉर्टफोलियों में डाइवर्सिफाई कर फैलाते हैं। संस्तागत निवेशकों को पता नहीं है कि उनकी इस पॉर्टफोलियों को डाइवर्सिफाई करते हैं। कमपनिया फ्री कैश प्लो उत्वन करने के लिए अपने शेर किमत बढ़ाने की कोशिस करते हैं। वे लाभाश जारी करते हैं और शेर वापस करीबते हैं और इसी चक्र को धोराते हैं। किसी भी समय स्रंखला में किसी को भी पता नहीं है कि असली अर्थव्यवस्ता में पैसे के साथ क्या करना है। लेकिन एक ए निश्चित दुनिया में लोग वास्तों में ऐसी मित विकल पसंद करते हैं। आप जो कर सकते हैं धन उससे अधिक मुल्यवान है। पैसा केवल निश्चित वविश्य ही पैसे को खत्म करने का साधन होता है। यह खुद खत्म नहीं होता। ए निश्चित राजनिती। पहले राजनिता चुनाओं के समय अधिकारिक तोर पर जन्ता से जुड़ते थे। लेकिन आज वे हर पल जन्ता के विचारों से जुड़े होते हैं। आधुनिक मद्दान से राजनिताओं को अपनी छवी को पुरू वरती सारजनिगराई से मेल खाने में सक्षम बनाता है। इसलिए अधिकांस ऐसा ही करते हैं। नाट सिल्वर की चुनाओं वहिश्यवाणिया उलेखनिय रूप से सटीक हैं। लेकिन यह भी उलेखनिया है कि अब हर चार साल में कितनी बड़ी कहानी बनती है। इस बारे में सांखी किये बहुश्यवाणियों से हम सब और अधिक परभावित हुए हैं। कि देश हम 10 या 20 साल की तरह दिखने के बारे में दूर दर्सी बहुश्यवाणियों के मुकाबले सब ताहों में सोच रहा है। और यह सिर्थ चुनाओी पर किरिया नहीं है। सरकार का चरीतर भी बहुत एनिस्चित हो गया है। सरकार परमणू हत्यार और चंदर अन्यवेंशन जैसी समश्याओं के जटिल समाधानों का समन्यवे करने में सक्षम होती थी। लेकिन आज एनिस्चित काल के 40 वर्सों बाद सरकार मुख्य रोप से बीमा करती है। बड़ी समश्याओं के समाधान, चिकित्सा, सामाजिक सुरक्षा और अन्यहस्तांतन बुपतान कारे गुर्मों को आगे बढ़ाती है। इसमें कोई आस्चित योजनाओं की आवशक्ता होगी। लेकिन एंटाइटेलमेंट खर्च के एनिस्चित तरक के अनुसार, चीजों को बहतर बनाने के लिए हम ज़्यादा खर्च कर रहे हैं। एनिस्चित कालिन दर्शन आप सिर्फ राजनिती में ही नहीं बलकि राजनितिक दर्शनिकों के विचारों के एनिस्चित कालिन दरिष्टी कोण में देख सकते हैं। जिनके विचार लेफ्ट और राइट दोनों तरह के ही हैं। प्राचेन दुनिया का दर्शन निराशावादी था। प्लेटो, अरिस्टोटल, एपिक्यूरस और लुक्रिटिस सभी ने मानुक्षमता पर सक्च सिमाई स्विकार की। एक मातर सवाल यह है था कि हमारे दुखत भग्या का सामना कैसे किया जाए। आदुनिक दार्शनिक जारातर आशावादी थे। दाइं और हरबर स्पेंसर से केंदर में हेगल और बाइं और मार्क्स तक उननिस्वें स्ताफदी में प्रगती के विश्वास को साजा किया ग वे निश्चित आशावादी थे। बीस्वें स्ताफदी के उतरार्द में एनिश्चित का लिंदर्शन सामने आए दो प्रमुक राजनितिक विचारक जोन रॉल्स और रावर्ट नोजिक को आम थोर पर कठोर विरोधी के रूप में देखा जाता है। मानते थे कि लोग शांती से एक दूसरे के साथ मिल सकते हैं। इसलिए पूरूजों के विपरीद वे आशावादी थे। लेकिन स्पेंसर या मार्क के विपरीद राल्स और नोजिक एनिश्चित आशावादी थे। उनके पास भविश्य का कोई विशिष्ट दर्ष्टिक नहीं था। उनकी एनिश्चित अता के विविन रूप थे। रावल ने अग्यानता के गुवट के साथ न्याय का शिधान्त शुरू किया। निश्पक्ष राजनितिक तर्क दुनिया के ग्यान के साथ किसी के लिए असंबव मना जाता है। क्योंकि यह ठोस रूप से तस्तिर समाज के बारे में कलपना बहुत कती जीलता के साथ की। नोजिक ने राल्स की पैटर्न अवधारना का विरोध किया। नोजिक के लिए किसी भी स्वेचिक विनिमय की अनुमती दी जानी चाहिए और कोई समाजिक पैटर्न रख रखाओ उचित ठहराने के लिए प उत्तरदाई, समानतावाद और उदारवादी विक्तितों के बीच मत बेदों को अतिरंजित करते हैं क्योंकि लगवग हर कोई अपना समान्य एनिश्चित तरिष्टिकोंड रखता है। दर्सन, राजनिती और व्यापार में प्रक्रिया पर बहस भी एक बहतर बविश्य क के लिए ठोस योजना बनाने के लिए अंतहीन रूप से एक तरीका बन गया है। एनिश्चित जीवन हमारे पूरवजों ने मानव जीवन को समझने और विस्तार करने की मांग की। उन्निसु इस्ताबदी में कोज करता हूने फ्लोरीडा के जंगलों में जबान बनाने वा में रोबर्ट बायल ने विज्ञान के वविश्य के लिए जवान रहने के रहशे पर अपनी प्रसिद्ध सारने को जनता के सामने रखा। चाहे भोगोलिक अन्वेंशन या प्रियोग शाला अनुसंधान के माध्यम से पुनर जागरन के सर्वत्तम काल में मृत्यू के बार मृत्यू के बारे में एक रहशे प्रकट किया जो आज भी हमारी सोच को नियंतरित करता है। उन्होंने पाया कि इसे गनित्य संभावनाओं में कैसे व्यक्त किया जाई। मोटलेटी चार्ट यानि जीवन सागनी हमें किसी दिये गए वर्ष में मरने की हमारी संभावना बताती है। पिछली पीडियों को इसके बारे में कुछ नहीं पता था। हालांकि बेहतर बिमान बंदों के बगले में हमने दिरगायों के बारे में रह्षों की खोद छोड़ दी है। मानव जीवन काल की वर्तमान सरंकला के व्यवस्तित ग्यान की यह सीमा प्राकरतिक प्रतीत होती है। आज हमारे समाज को दोनों विचारों से पार जाना है कि दोनों एपरियारिय और एनिस्चित है। इस बीच जीव विग्यान के एजेंड़ों को आकार देने के लिए अनेक संबवध रिष्टी कोण आ गए है। की शक्ति का उप्योग करने की मांग की आधुनिक दवा की खोज का लक्षे फ्लेमिंग की अलग अलग परिस्टितियों में एक मिलियन गुना बढ़ाना है। फार्मेसिटिकल कमपनियां सटीक दवा खोजने की उम्मीद करते हुए एनिस्चित योगिकों के संयोजन के करती हैं लेकिन यह काम नहीं कर रहा है और साथ ही इसका इस्तेमाल भी नहीं किया जाता है। पिछली दोस्ताब्दियों में नाट्किय प्रगती के बावजूद हाल के दस्कों में बायो टेकनोलजी ने निविसकों या मरेजों की अपेक्षाओं को पूरा नहीं किया है। नई दवाओं की संख्या से अधिक सूचना प्रोदोकी की पहले से कहीं अधिक तेजी से बड़ी है। आस बायो टेक के लिए बड़ा सवाल यह हैं कि क्या यह कभी भी इसी तरह की प्रगती करेगा। बायो टेक स्टार्ट अप एन निश्चित कालिन सोच का एक बड़ा उ जाए उन्हीं पर काम करते हैं। जीव विग्यानी कहते हैं कि उन्हें इस तरह से काम करने की आवशक्ता है क्योंकि आंतरिक जीव विग्यान कठिन है। उनके अनुसार आईटी स्टार्ट अप काम करते हैं क्योंकि हमने कंप्यूटर स्वें बनाया है और उन्हें विस्व कमून के बारे में सीखते हैं उतना अधिक वेज़ जकिल होते जाते हैं लेकिन आज यह आश्चरिय करना संभव है कि जीव विज्ञान की वास्तविक कठिनाई बायोटेक स्टार्टप के लिए सामन्य रूप से व्यापार के लिए एनिस्चित द्रिष्टिकोंड के लिए ब विशिष्ट कमपनी बनाना चाते हैं यह उन प्रोफेसरों के साथ होता है जो अक्सर पूर्ण कालिक करमचारियों के वज़ाई पार्ट टाइम सलाकार बन जाते हैं यहां तक कि अपने स्वें के सोद से शुरू होने वाले बायोटेक स्टार्टप के लिए भी फिर हर कोई प्रोफेसरों के एनिश्चित द्रिष्टिकोंन का नुस्रन करता है सोतन्तरतावाजियों के लिए यह दावा करना आसान है कि भारी विनी में बायोटेक को पीछे रखता है लेकिन एनिश्चित आशावाद बायोटेक के भाविश्य के लिए और भी बड़ी चुनोती है हमारे निश्चित काली नाशावादी निर ने कि इस तरह का भविश्य बनाएंगे यदि एक परिवार बचत कर रहा है तो कम से कम वह बाद में खर्च करने के लिए पैसे की उम्मीद दो कर सकता है और यदि अमेरिकी कंपनिया निवेश कर रही है तो वे भविश्य में नई परियोजनाओं में निवेश किये विना अपने बैलेंस सीट में धेर सारादा निकठा कर रही है क्योंकि उनके पास बविश्य के लिए कोई ठोस योजना नहीं है बविश्य के अन्यतीन विचार काम कर सकते हैं जब आप बविश्य में बविश्य का निर्मान करते हैं तो ऐसमित आशावाद काम करता है, ऐसमित निराशावाद, निर्मान के द्वारा काम करता है, जिसे किसी भी चीज़ की उम्मीद किये विना कोपी किया जा सकता है, ऐनिश्चित निराशावाद, ऐनिश्चित निराशावाद काम करता है, क्योंकि यह आत्म निर्वर है, यद अगर कोई इसके लिए योजना नहीं बनाता तो भविश्य बेहतर कैसे हो सकता है। असल में आधुनिक दुनिया में अधिकांस लोगों ने पहले चेही इस सवाल का जवाब सुना है। योजना के बिना प्रगती वह हैं जिसे हम विकास कहते हैं। डारविन ने स्वे लिखा था कि जीवन किसी भी व्यक्ति के इरादे के विना प्रगती करता है। त्रिलो बाइट्स और डाइनोसोर की उत्पत्ति को समझाता है। लेकिन क्या इसे डोमेन तक बढ़ाया चा सकता है जो बहुत दूर है। जैसे न्यूटनियन बोत की ब्लैक होल या बिग बैंक को समझा नहीं सकता यह सपस्ट नहीं है कि डारवीनियन जीवी ज्यान को एक बहतर समाज बनाने या किसी नए व्यवसाई को कैसे तयार करना है यह समझना चाहिए फिर भी हाल के वर्षों में डारवीनियन रूपक व्य शब्दाबली अस्तितों का आंकलन करते हैं इसलिए डिजिटल डारविनवाद, डोटकॉम डारविनवाद और क्लिक वेस्ट का उत्तर जीविता जैसे सिर्शक बन गए हैं यहां तक की इंजिनिरिंग संसालिद सिलिकोन गाटी में भी इस पल के बज़वर्ड एक छोटा स्टार्ट अप बनाने के लिए कहते हैं जो जिसे हमेशा बदलते परियावण के लिए अनुकूलित और विक्षित कर सकते हैं उद्मियों को बताया जाएगा कि कुछ भी पहले से ही ग्यात नहीं किया जा सकता है हमें यह जानना चाहिए कि ग्रहाग क्या चाहते हैं वे नियुन्तम व्यवहारिय उत्पाद से अधिक कुछ नहीं बनाते हैं और सफलता के लिए अपना रास्ता फिर्शे शुरू करते हैं लेकिन छोटी शुरूवात एक परनाली है लक्षे नहीं पहले से मौजूद चीजों में छोटे बदलाओ करना आपको स्थानिय अधिक्तम ले जा सकता है लेकिन यह आपको वैस्विक अधिक्तम खोजने में मदद नहीं करेगा आप एक एप का सबसे अच्छा संस्कर्ण बना सकते हैं जो लोगों को अपने आईफॉन से टोईलेट पेपर ओर्डर करने देता है लेकिन एक बोल्ड प्लान के बिना पुन्रा वर्ती आपको जीरो से एक तक नहीं ले जा पाएगा यह कंपनी एनिश्चित काली नाशावादी के लिए सबसे अजीर जगए है आपको ऐसा करने की योजना के बिना अपने व्यवसाई को सफल होने की उमीद क्यों करनी चाहिए डार्विन वाद अन्यस अंदर मों में एक अच्छा सिधान्थ हो सकता है लेकिन स्टार्ट अप में बुद्धिमान डिजाइन सबसे अच्छा काम करता है डिजाइन की वापसे इस मोके पर डिजाइन को प्रात्मिक्ता देने का क्या आर्थ होगा आज अच्छी डिजाइन एक सुंदरिय अन्यवा रहता है यह सच है कि हर महान उद्धमी पहले और सबसे पहले एक डिजाइनर है कोई भी जिसने आई डिवाइस या मैक बुक को देखा है उसने द्रश्य और अनुभवी पूरुनता के साथ स्टीव जोग के जुनून का नतीजा महसूस किया है लेकिन नोकरियों से सीखने के लिए सबसे महतोपूर्ण सबग सुंदरिय सास्तर से कोई लेना देना नहीं है टिजाइन की गई सबसे बड़ी बात उसका प्यवसाय था एपल ने नए उत्वादों को बनाने और प्रभावी डंग से वित्रित करने के लिए निश्चित बहु वर्षिया योजनाओं की कल्पना की और उन्हें लागू किया नियुनतों व्यभारिय उत्वादों को भूल जाओ जब से उन्होंने 1976 में एपल शुरू किया जबस ने देखा कि आप साउधानी पूरु की योजना के माद्यम से दुनिया को बदल सकते हैं ने की फोकस समूपर्ति किरिया को सुनकर या दूसरों की सबलताओं की नकल बना कर लंबी अवदी की योजना अक्सर हमारी एनिश्चित कालिन अल्प कालिन दुनिया दौरा कम मुल्यांकन की जाती है जब पहला आईपाट अक्टूवर 2001 में जारी किया गया था तो उद्योग विसलेसकों के दुवारा मैकिन तोस को उप्योग करताओं के लिए एक अच्छी सुविता से अधिक नहीं देखा जा सकता था जो दुनिया के बाकी हिस्चों में कोई फर्क नहीं डालेगा जॉब्स ने आईपैट को पोर्टेबल पीसी उपकरणों की एक नई पिड़ी की योजना बनाई लेकिन अधिकांस लोगों के लिए यह रहश्य एद्रश्य था योजना की शक्ती नेजी कमपनियों के मुल्यांकन की कठनाई बताती है जब एक बड़ी कमपनी सफल स्टार्ट अप हासिल करने का प्रस्ताव देती है तो यह लगबग हमेशा बहुत अधिक या बहुत कम परदान करती है संस्थापक के वल तब बेचते हैं जब उनके पास कमपनी के लिए कोई ठोस द्रिश्य कोन नहीं होता है इस मामले में अधिक रहन करता शायद अधिक बुगदान करता है मजबूत योजनाओं के साथ निश्चित संस्थापक बेचते नहीं है जिसका मतलब है कि परस्ताओ परियाप्त नहीं था जब याहू ने जुलाई 2006 में एक बिलियन डोलर में फेस्बूक को खरीरने की पेशकस की तब मैंने सोचा कि हमें कम से कम इस पर विचार करना चाहिए लेकिन मार्क जूबर कर बोर्ड की बैठिक में चले गए और गोशना की ठीक है दोस्तों यह सिर्फ एक उपचारिकता है इसे दस मिनट से अधिक समय नहीं लेना चाहिए हम स्पस्ट रूप से इसे बेचने नहीं जा रहे हैं मार्क ने देखा कि वह कंपनी को कहां ले जा सकता है लेकिन यहू एसा नहीं कर पाया एक अच्छी निश्चित योजना वाले व्यावसाई को हमेशा एसी दुनिया में कमा का जाता है जहां लोग भविश्य को एनिश्चित रूप से देखते हैं आपे लोटरी टिकेट नहीं है हमें एक निश्चित भविश्य में अपना रास्ता खोजना है और पश्च में दुनिया को ऐसा करने के लिए सांस कर्तिक करांती से कम कुछ भी नहीं चाहिए कहां से शुरुवात करें जोन राल्स को दर्सन विबागों में विस्तापित होने की आफशकता होगी मेलकम गलेडवेल को अपने सिदान्तों को बदलने के लिए राजी किया जाना चाहिए और राजनेताओं को राजनिती से प्रेरित किया जाना चाहिए लेकिन चाहे हमारे राजनेता कुछ भी कहते हैं दर्सन के प्रोफेसरों और गलेडविल दुनिया को अपने तरीके से प्रस्तूत करते हैं उन भीड़ वाले क्षेत्रों में बरलाओ करना बेहद मुस्किल है जहां अच्छे इरादों के साथ मस्दिश्क काम कर रहे हैं एक स्टार्ट अप ने केवल अपने जीवन के बारे में बलकि यह इस दुनिया के छोटे से हिस्से के रूप में सबसे बड़ा प्रियास है जिस पर आप निश्चित निपूनता प्राप्त कर सकते हैं यह संभावना के अन्याय पूर्ण अध्याचारों को खारीज करके शुरू होता है बस आप एक लोटरी टिकेट मातर नहीं है धन्यवाद हिंदी ओडियोगुक डोट कोम आईए चलते हैं अध्याय साथ की ओर आपका दिम शुब हो अध्याय साथ पैसे का पीछा करें हिंदी ओडियोगुक डोट कोम पैसा पैसा बनाता है जिसके पास है उसे और अधिक दिया जाएगा और जिसके पास कम है उससे लिया जाएगा अलबर्ट आइस्टीन ने वही देखा जब उन्होंने कहा कि चक्रवर्टी ब्याज दुनिया का आठवा आजूबा है सबसे बड़ी गणितिय खोज या यहां तक कह सकते हैं कि यह ब्रमान्ड में सबसे शक्ती शाली शक्ती है आप जिस भी परिवासा को पसंद करते हो आप इस संदेश को नजर अंदाज नहीं कर सकते गातिय ब्रदी को कभी कम मत समझें असल में इस बात का कोई सबूत नहीं है कि आइस्टीन ने इन उधारनों में से किसी को कहा हो लेकिन यह गलत फहमी संदेश को मजबूत करती है जीवन भर की परतिभा के मूलधन का निवेश करने के बाद आइस्टीन ने उन चीजों के लिए स्रेप राप्त करके कबर में जाने तक प्याज कमाना जारी रखा है ज़्यादातर बातें भुला दी जाती है दूसरी और आइस्टीन और सेक्सपियर जैसे कुछ चुनिदा लोगों को लगातार संदर्बित किया जाता है और उनको हमेशा याद किया जाता है हमें आश्चरिय नहीं होना चाहिए क्योंकि कम ही अक्सर ऐसमान परिनाम प्राप्त करते हैं 1906 में अर्थसास्त्री विल प्रेडो पैरेतों ने पाया कि पैरेतों सिधान्त या कहें 80-20 नियम जब उन्होंने देखा कि इटली में 20 परतिसत लोगों के पास 80 परतिसत भूमी का स्वामी तव है उन्होंने प्रकरतिक रूप में एक एसी घटना देखी कि उनके बगीचे की 20 परतिसत जगह पर बोई गई मटर से 80 परतिसत उत्पाधन हुआ यह ऐसा अधान रूप से स्टार्क पैटर्न है जिसमें एक छोटे से बीजने सभी बादाओं को पार करते हुए पोधे बाहर निकलते हैं जो हमें प्रकरतिक और सामाजिक दुनिया में हर जगह दिखते हैं सबसे विनाशकारी भूकम सेंउक्त रूप से सभी छोटे भूकमपों की तुलना में कई गुना अधिक शक्तिशाली होता है सबसे बड़े शहरों ने भी छोटे छोटे शहरों को एक साथ रखा है और इसी तरह मोनोपली व्यवसाई भी लाखों एविवाजित पर्तियोगियों की तुलना में अधिक मुल्यवान होते है अंस्टिन ने कहा या नहीं कहा लेकिन इसे शक्तिशाली नियम इसलिए नाम दिया गया क्योंकि गात्य समयकर्ण एसमान वितर्ण का वरन करते हैं ब्रमान का यही नियम है यह हमारे आसपास पूरी तरह से परिभाशित है कि हम आमतोर पर इसे नहीं देखते है यह अध्याई हमें सिखाता है कि जब आप पैसे का पालन करते हैं तो शक्ति का नियम कैसे दिखाई देता है वेंचर पूंजी में जहां निवेश प्रारंबिक चरण की कमपनियों में कहतिय व्रदी से लाब उठाने का प्रयास करते हैं कुछ कमपनियां ने सभी की तुलना में तेजी से अधिक मुल्य पराप्त करती है ज़्यादा तर व्यवसायों को वेंचर पूंजी से निपटने की जरूरत नहीं होती लेकिन सभी को वास्तों में एक बात पता होना चाहिए कि वेंचर पूंजी पती इसे समझने के लिए संगर्स करते हैं हम एक सामान्य दुनिया में नहीं रहते बलकि एक शक्ती के खानून के अंदरगत रहते हैं वेंचर कैपिटल का पावर वेंचर कैपिडिलिस्टिक प्रारंबिक चर्ण की कमपनियों को वादा करने से पहचान निधी और लक्षय का लाब रखते हैं वें इंस्टिटूशनल और अमीर लोगों से धन जुटाते हैं और इसे एक फंड में पूल करते हैं और प्राद्योगी की कपनियों में निवेश करते हैं उनका मानना है कि इससे वे अधिक मुल्यवान बन जाएंगे यदि वे इससे बाहर निकलते हैं तो वे रिटर्न पर लगबग 20% कटोती करते हैं एक वेंचर फंड तब ही पैसा बनाता है जब उसके पोर्टफोलियों में कंपनिया अधिक मुल्यवान हो जाएं या सारवजनिक हो जाती है या बड़ी कंपनियों द्वारा खरीदी जाती है वेंचर फंडों की आम तोर पर 10 साल की उम्र होती है क्योंकि सफल कंपनियों के बढ़ने और बाहर निकलने के लिए समय लगता है लेकिन अधिकांस वेंचर समर्थित कंपनिया आईप्यों नहीं लाती या अधिक रहत नहीं होती है लेकिन सबसे ऐसफल वो रहती है जो आम तोर पर शुरू होने के तुरंत बाद इसे शुरू करती है इन शुरू आती ऐसफलताओं के कारण एक वेंचर फंड आम तोर पर पहले ही पैसे खो देता है वेंचर कैपिटल उमीद करते हैं कि सफल पॉर्टफोलियो कंपनिया अपने गातिय विकासदर को प्रभावित करने स्केल करने पर फंड के मुल्य को नाट किया रूप से कुछ वर्सों के समय में बढ़ा देगी बड़ा सवाल यह है कि यह अधिक रहन कब होगा अधिकास के लिए जवाब कभी नहीं होता अधिकास स्टार्टप विफल हो जाते हैं और अधिकास फंड उनके साथ ही विफल हो जाते हैं प्रतेएक वेंचर कैपिटल जांता है कि उनका काम उन कम्पनियों को ढूँ़ना है जो सफल होंगी हालां कि अनुववी निवेशक भी इस गठना को केवल सता ही समझते हैं वे जानते हैं कि कम्पनिया अलग हैं लेकिन वे अंतर को कम समझते हैं गल्ती यह उमीद करने में है कि वेंचर रिटर्न सामन्य रूप से वितरित किया जाएगा यानि बुरी कम्पनिया ऐस वल हो जाएंगी मद्यम लोग फ्लैट रहेंगे और अच्छे लोग दुगुना या चारगुना रिटर्न पाएंगे इस ब्लेंड पैटर्न को मानते हुए निवेशक एक विविद पोर्टोलियो इकठा करते हैं और उम्मीद करते हैं कि वे विजयता रहेंगे लेकिन यह प्राखना दृष्टिकौन आम तोर पर पूरे पोर्टोलियो को बिना किसी हिट के फ्लोप कर देता है यसा इसलिए है क्योंकि वेंचर रेटर्ल समग्गर वितरन का पालन नहीं करते हैं इसके बजाए वे एक पावर लाका पालन करते हैं कुछ चोटी कंपनियों ने मूल रूप से सभी से बहतर प्रदर्शन किया यदि आप बहुत कम कंपनियों की एकल मनोदसा की खोज के बजाए डाइवर्सिफिकेशन पर ध्यान के निर्द करते हैं जो अत्यदिक मुल्यवान हो सकते हैं तो आप उन दुरलब कंपनियों को पहली जगह पर रखेंगे फाउंडर्स फंड में हमारे परिणाम इस स्कैव प्रेटर्ण को चित्रित करते हैं फेस्बुक 2005 के फंड में सबसे अच्छा निवेश था यह अकेला अन्य सभी संयूत पोर्टपोलियों की तुलना में अधिक लाबदाएक रहा दूसरा सबसे अच्छा निवेश पेलेंटियर फेस्बुक को छोड़ दूसरे निवेशों के योग से अधिक रेटर्ण के साथ कमाई की यह पैटर्न ऐसा मान्य नहीं है हम इसे अपने सभी अन्य फंडों में भी देखते हैं वेंचर कुझी में सबसे बड़ा रहश्य यह है कि सफल फंड में सबसे अच्छा निवेश संयूत फंड के पूरे शेश के बराबर या बेहतर परदर्शन करता है यह वेंचर कैपिटल के लिए दो बहुत अजीव नियमों का परियाए है सबसे पहले केवल उन कमपनियों में निवेश करें जिन के पास पूरे फंड के मुल्य को वापस करने की ख्षमता है यह एक डरावना नियम है क्योंकि यह संभावित निवेश के विशाल वहुमत को समाप्त करता है यही नियम संक्या दो हो जाती है क्योंकि नियम संक्या एक इतनी परतिबंदीत है कि कोई अन्य नियम नहीं हो सकता गोर करें जब आप पहले नियम को तोड़ते हैं तो क्या होता है एंडर्सन होरोविट्स ने 2010 में इंस्टाग्राम में धाई लाग डोलर का निवेश किया जब फेस्बुक ने दो साल बाद एक बिलियन डोलर में इंस्टाग्राम को खरीदा तो एंडर्सन ने 78 मिलियन डोलर की कमाई की एक साल में 202 में गुना ज़्यादा रिटर्न प्याप्त नहीं है क्योंकि एंडर्सन होरोविट्स के पास डेट बिलियन डोलर का फंड है अगर उन्होंने केवल ढही लाग डोलर के चेक लिखे हैं तो उन्हें बाकी बचे धन पर कमाने के लिए 19 इंस्टाग्राम ढूना होगा यही कारण है कि निवेशक आम तोर पर विद पोशन की किसी भी कमपनी में बहुत अधिक धन डालते हैं वेंचर कैपिटल को उन कमपनियों से केवल मुठी भर मिलना चाहिए जो सफलता पूरवक जीरो से एक तक चले जाएंगे और फिर उने हर संसादन के साथ वापस ले लेंगे बेशक कोई भी निश्ची तुरूप से पता नहीं कर सकता कि कौन सी कमपनिया सफल होंगी इसलिए सर्वस्टेस्ट वेंचर कैपिटल फर्मों के पास पूर्टफोलियों भी है हालंकि एक अच्छे वेंचर पूर्टफोलियों में प्रतेक कमपनी के पास बड़े स्तर पर सफल होने की ख्षमता होनी चाहिए संस्तापक फंड में हम एक फंड में पांच से साथ कमपनियों पर ध्यान के नरीत करते हैं जिन में से प्रतेक को लगता है कि यह अपने एद्वितिय मुलिक सिधानतों के आदहार पर मल्टी बिलियन डॉलर का व्यावसाय बन सकता है जब भी आप एक व्यापार के पदार्थ से वितिय सवाल पर जाते हैं कि यह एक विविद हेजिंग रणनिती में फिट बैठता है या नहीं वेंचर निवेस लोटरी टिकट खरीदने की तरह दिखता है और एक बार जब आप सोचते हैं कि आप लोटरी खेल रहे हैं तो आप पहले ही मनोवेग्यानिक रूप से हारने के लिए तयार हैं यह समय के साथ ही स्पस्ट हो जाता है और यहां तक की प्रोदोग की निवेशक भी वर्तमान में रहते हैं दस कमपनियों में एक अधिकार बनने की क्षमता के साथ एक फर्म पहले से ही ऐस अमान्य रूप से अनुशाशित पोर्टफोलियों में निवेशकी कल्पना करें गातियव रदी से पहले यह कमपनिया बहुत समान दिखाई देती हैं अगले कुछ वर्षों में कुछ कमपनियां ऐस अभल हो जाएंगी जबकि अन्य सभल होने लगेंगी मुल्यवान अलग हो जाएंगे लेकिन घातियव रदी और रेखिय विकास के बीच का अंतर ऐस पस्टो होगा हालंकि दस वर्षों बाद पोर्टफोलियों विजेताओं और हारने वालों के बीच अंतर नहीं किया जाएगा इसे एक प्रमुक निवेश और बाकी सब के बीच विवाजित किया जाएगा लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता कि सत्ता कानून के अंतिम परिणाम कितने सपस्ट हैं यह दैनी का नुबव को परतिविम्भित नहीं करता है चुकि निवेशक अपना अधिकांस समय नए निवेश करने में वे कमपनियों के शुरुवाती चरणों में भाग लेते हैं इसलिए जिन कमपनियों के साथ वे काम करते हैं वे ओसत होती है निवेशकों और उद्मियों को हर दिन समझने वाले अधिकांस मत्भेद सपलता के सापेक्षिस्तरों के बीच होते हैं ने की घातिय प्रभुतव और विफलता के बीच और चुंकि कोई भी निवेश पर छोड़ना नहीं चाता है इसलिए वेंचर कैपिटल आम तोर पर सबसे अधिक समश्या ग्रस्त कमपनियों पर अधिक समय बिताते हैं क्योंकि सटीक रूप से सपल होने की उन्हीं की संभावना होती है यदि तेजी से बढ़ते स्टार्ट अप में विशे सग्यता रखने वाले निवेशक भी शक्ती के नियम को याद करते हैं तो यह आस्चरिय की बात नहीं है कि ज़्यादातर लोग इसे याद करते हैं पावर लाड डिस्टिबूशन इतना बड़ा है कि वे साधे द्रिष्टी में छिपाते हैं उधारन के लिए जब सिलिकोन वैली के बाहर ज़्यादातर लोग वेंचर पूंजी के बारे में सोचते हैं वे केवल ABC के शोट टैंक की तरह चोटे दिखते हैं आखिरकार US में प्रतेक मर्स एक प्रतिसत से कम नई व्यवसाय शुरू हुए वेंचर विद पूशन प्राप्त हुआ और वेंचर कैपिटल को पूल निवेश खाता GDP का 0.2 प्रतिसत प्राप्त हुआ 11 प्रतिसत नोकरियों को जनम देती है वे GDP के आश्चरे जनक 21 प्रतिसत के बराबर राश्चरिय विराजसव उत्वन करती है दरहसल दरजनों सबसे वड़ी तकनिकी कमपनिया वेंचर समर्थित होती है साथ में अन्यस अभी तकनिकी कमपनियों की तुलना में उन 12 कमपनियों का मुल्य 2 ट्रिलियन डोलर से ज़्यादा था शक्ति के नियमों का कैसे उक्योग करें निवेश कानून निवेशकों के लिए ही नहीं बलकि सभी के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि हर कोई एक निवेशक है एक उद्दमी स्टार्टप पर अपना समय विदा कर एक बड़ा निवेश करता है इसलिए प्रतेक उद्दमी को इस बारे में सोचना चाहिए कि क्या उसकी कमपनिय सफल होने जा रही है और ज़्यादा मुल्यवान हो रही है प्रतेक व्यक्ति अनिवारिय रूप से एक निवेशक भी है जब आप एक करियर चुनते हैं तो आप अपने विश्वास पर कारिय करते हैं कि आप जिस परकार के काम करते हैं वह अब से आगे आने वाले दसकों तक मुल्यवान बने रहेंगे भविश्य के मुल्य के सवाल का सबसे आम जवाब एक विविद पोर्टपोलियो है अपने सभी अंडों को एक टोगरी में ने रखें सभी को बताया गया है जैसा कि हमने कहा यहां तक की सबसे अच्छे वेंचर निवेशकों के पास पोर्टपोलियो भी है लेकिन जो निवेशक शक्ति के कानून को समझते हैं वे उतना ही कम निवेश करते हैं इसके विवरिद लोक ग्यान और वित्य शिक्षा दोनों द्वारा स्विकार किये गए पोर्टफोलियो की तरह डाइवर्सिफिकेशन के स्रोत के रूप में सट्टे वाजी को शक्ति मानते हैं लेकिन जीवन एक पोर्टफोलियो नहीं है स्टार्टप संस्तापक के लिए वे और किसी विव्यक्ति के लिए भी नहीं एक उद्दमी खुद को डाइवर्सिफिकेशन नहीं दे सकता आप एक ही समय में दर्जनों कंपनियों को नहीं चला सकते और फिर उम्मीद करते हैं कि वे अच्छी तरह से काम करेंगी कम स्पस्ट लेकिन यह उतना ही महतोपूर्ण है कि एक व्यक्ति अपने जीवन को इतने विवित्ता नहीं दे सकता कि वे दर्जनों कंपनियों को एक साथ समान रूप से चला सके हमारे स्कूल इसके विपरित सिखाते हैं एक प्रकार के होमोजेनाइजड जेनरिक ज्यान अमेरेकी स्कूल पर नाली से गुजरने वाले हर कोई पावर लानियमों में सोचना नहीं सिखता है हर हाई स्कूल के विशे किया होदी पंतालिस मिनट ही होती है प्रतेक छात्र एक समान गती से आगे बढ़ता है और ग्यान के अनुसार करमबज कैटलोग को डिजाइन किया गया है इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या करते हैं जब तक आप इसे अच्छी तरह से पूरा करते हैं तब तक पता चलता है कि यह तो पूरी तरह से गलत था आपको कुछ ऐसा करने पर ध्यान देना चाहिए जो आप कर रहे हैं लेकिन इससे पहले आपको इस बारे में सोचना चाहिए कि बविश्य में यह मुल्यवान होगा या नहीं स्टार्टप दुनिया के लिए इसका मतलब है कि आपको अपने खुद की कंपनी शुरू नहीं करने चाहिए बले ही आप ऐसा दारन रूप से परतिस बासाली हो यदि कुछ भी है तो बहुत से लोग आज अपनी कंपनीों को शुरू कर रहे हैं जो लोग सत्ता कानून को समझते हैं वे एक नई उद्ध्यों की स्थापना के समय दूसरों से अधिक संकोच करेंगे वे जानते हैं कि तेजी से बढ़ते समय में वे सबसे अच्छी कंपनीों में शामिल होने से कितने सफल हो सकते हैं पावर ला का मतलब है कि कंपनीों के बीच मतभेद कम्पनियों के अंदर भूमिकाओं में मत बेदों को दूर करेंगे यदि आप पूरी तरह से अपने वेंचर को फंड देते हैं तो आपके पास 100% इक्विटी हो सकती है लेकिन यदि यह भिफल हो जाती है तो आपके पास 100% कुछ भी नहीं होगा इसके विपरीब 0.01% गूगल का स्वामितव एविश्वसन ये रूप से मुल्यवान है यदि आप अपनी खुद की कंपनी शुरू करते हैं तो आपको इसे संचालित करने के लिए पावर ला को याद रखना चाहिए सबसे महतवपूर्ण चीजें एक वचन है जैसे कि हमने अध्याई 5 में चर्चा की थी एक बाजार शायद अन्य सभी की तुलना में बहतर होगा एक वितरन रन्निती आम तोर पर अन्य सभी पर हावी होगी इसके लिए आपको अध्याई 11 सुनना चाहिए समय और निर्ने लेने की क्षमता को सत्ता कानून का पालन करना पड़ता है अध्याई 9 में देखें हालांकि आप एसी दुनिया पर भरोसा नहीं कर सकते चो आपके लिए अपने फैसलों को सटीक रूप से फ्रेम करने के लिए पावर ला से इंकार कर दे इसलिए सबसे महतो कुण बात यह है कि यह शायद ही कभी स्पस्ट होगा यह भी लूप तो हो सकता है लेकिन पावर ला की दुनिया में आप कड़ी मेनत नहीं कर सकते क्योंकि ने जाने आपके कारिये कहां पर फिट बैठेंगे धन्यवाद आईये चलते हैं अध्याए आठ की ओर आपका दिन शुब हो अध्याए आठ रहस्य हिंदी ओडियोबुक डोट कोम आज के सबसे प्रसिद और परिचित विचार कभी न कभी अग्याद थे जैसे त्रिकोन की गनितिय संबंद खोजने से पहले असंख्या सालों तक अग्याद ही थे पाइथा गोर्ष को इसी समझने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ी यदि आप पाइथा गोर्ष की नई खोज को जानने में इच्छा रखते हैं तो आपको उनके पंथ में शामिल होना होगा इसे जानने का सबसे अच्छा तरीका है आज उनकी गनित ये खोज इतनी सामान्य हो गई है कि इसे हम मिडल स्कूल के विद्यार्थियों को सिखाते हैं एक पारंपरिक सत्य महत्वपून हो सकता है उधारन के लिए प्रात में गनित सीखना आवशक है लेकिन यहें आपको आयाम नहीं देता है यहें कोई रह्षय नहीं है हमारे विरोधावासी प्रशन को याद रखें क्या आप कोई ऐसा महत्वपून सत्या जानते हैं जिससे बहुत कम लोग सेहमत हो यदि हम पहले से ही जिसमें हम रहते हैं उस प्राकरतिक दुनिया को समझते पहले से ही इसमें विद्वान पारंपरिक विचारों को समझ चुके होते और यदि यहें सब कुछ पहले ही हो चुका होता तो यहां कोई अच्छा जवाब नहीं होता अगर दुनिया में भविषय के रहशे मौजूद ने होते तो हमारे वीरोदाबासी वीचारों के कोई माइने नहीं होते बेशक एसी कई चीजें हैं जिनें हम आज तक समझ नहीं पाई लेकिन उन में से शायद कुछ चीजों को समझना असंबव हो सकता है जिनें हम रहश्यों के रहशे कह सकते हैं उधारन के लिए स्ट्रिंग सिधांत मरमांड की भोतिकी का वर्णन करता है स्ट्रिंग नामक यह आयामी वस्तु को हिलाने के मामले में है क्या स्ट्रिंग सिधांत सकते हैं आप वास्तों में इसका परिक्षन करने के लिए प्रियोग नहीं कर सकते बहुत कम लोग यदि कोई हो तो कभी भी इसके सभी परवाओं को हो सकता है समझ सके क्या यह मुश्किल है या यह एक असंबव रह्षय है अंतर माइने रखता है आप मुश्किल चीजें प्राप्ट कर सकते हैं लेकिन असंबव को नहीं हमारे विरुदावासी प्रशन के व्यवसाइक संस्कर्ड को याद करें कोई मुल्यवान कमपनी कोई इमारत क्यों नहीं बना रही है हर सही उत्तर एक जरूरी रहषय है कुछ महतोपूर्ण है और कुछ अग्यात कुछ करना मुश्किल है लेकिन करने योग्य भी है अगर दुनिया में कोई रहषय सेश है तो शायद कई विस्व व्यापी कमपनियां शुरू होने वाली है यह अध्याई आपको रहषयों के बारे में सोचने और उन्हें ढूनने में आपकी मदद करेगा लोग रहषयों को क्यों नहीं समझ रहे हैं अधिकांस लोग ऐसे व्यवहार करते हैं मनों खोजने के लिए कोई रहषय ही नहीं बचा है इस विचार का एक चरम परते निदी टेड कांसिस्की है जिसे कुख्यात रूप से अनाब ओमबर कहा जाता है कांसिस्की ने हर्वर्ड में 16 वर्स की उमर में दाखिला लिया वह गनित में पीएजडी करने के लिए चला गया और यूसी बर्कले में प्रोफेसर बन गया उसने 17 साल की उमर में ही प्रोफेसरों, तकनिशियनों और व्यापारियों के खिलाब पाई बमों के द्वारा एक आद्दकवादी अवियान छेडा हुआ था 1995 के उत्राद तक अधिकारियों को पता नहीं था कि अना बमबर कौन था या कहा था इसका सबसे बड़ा संकेत तब मिला जब उसने 35,000 शब्दों का गोशना फतर लिखा और गुमनाम रूप से प्रेस को मेल किया था FBI ने उमीद करते हुए इसे प्रकाशित करने के लिए कुछ परमुख समाचार पतरों से इसे चापने के लिए कहा यह काम कर गया कांसिस्की के भाई ने उसकी लिखने की शैली को पहचान लिया और उसे बदल दिया आप उमीद कर सकते हैं कि लेखन शैली ने पागलपन के सपच्ट संकेत दिखाए है लेकिन गोशना पतर बेहद कमजोर था कांसिस्की ने दावा किया कि खुशी के लिए प्रदेख व्यक्ति को यसे लक्षों की आवशक्ता होती है जिन के लिए प्रयास की आवशक्ता होती है और कम से कम अपने कुछ लक्षों को प्राप्ट करने में सफल होने की आवशक्ता होती है उसने मानव लक्षों को तीन समू में विवाजित किया पहला लक्षे जो निनुतम प्रियास से पूर्ण हो सकते हैं दूसरा लक्षे जो गंभीर प्रियास से पूर्ण हो सकते हैं तथा तीसरा लक्षे जो पूर्ण नहीं हो सकते हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई कितना प्रयास करता है यह आसान, कठिन और असंबव की आतमचेतना है कांसिस्के ने तर्क दिया कि आदुनिक लोग उदास इसलिए हैं क्योंकि पूरी दुनिया की कठोर समझ्चाई हल हो चुकी है आसान या आसंबव इसमें से क्या करना बाकी है और इन कारियों का पीछा करना बेहद ऐसंतोस जनक है आप क्या कर सकते हैं यहां तक की जिसे बच्चा भी कर सकता है आप क्या नहीं कर सकते यहां तक की जिसे आंस्टिन भी नहीं कर सकता कांसिस्की का विचार मौझूदा संस्तानों को नष्ट करना सभी तक्ниकों से चुटकारा पाने और लोगों को शुरू करने और कड़ी समख्याओं पर काम करने देना था कांसिस्की के तरीके क्रेजी थे लेकिन तक्नीक में ऐविश्वास की हानी हमारे चारों तरफ है शहरी कल्चर के चिनों के खुले पन पर विचार करें ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी हैडल बार मूँचे और विनाईल रिकोर्ड प्लेयर आदी के समय में वापस पहुं जाते समय अगर लोग भविश्य के बारे में आशावादी नय होते यदि करने योगे सब कुछ हो चुका हो तो आपको इन उपलवदियों के लिए जलन महसूस हो सकती है केवल अंतकवादी और हिप्स्टर ही नहीं बल्कि सभी कट्रपंती भी इसी तरह सोचते हैं उधारन के लिए धार्मिक कट्रपंत कठिन प्रशनों के लिए मद्यमार की अनुमुती नहीं देता इसमें कुछे से आसान सत्य हैं जिन से बच्चों के चकित होने की उमीद है जैसे भगवान के रहशे हैं जिने समझाया नहीं जा सकता सत्य एक कठोर है लेकिन पाखंडी चूट बोलते हैं परियावरण वाद के आदुनिक धरम में आसान सत्य यह है है कि हमें परियावरण की रक्षा करनी चाहिए इसके अलावा प्रकरती मात सर्वसरेष्ट है और इसके सवाल भी नहीं है निस्वार्थ भाव से सभी इसकी पूझा करते है चीजों का मुल्य बाजार द्वारा निर्धारित किया जाता है यहां तक कि एक बच्चा भी स्टोप प्राइस देख सकता है लेकिन क्या वह उन कीमतों को समझ सकता है बाजार इससे कहीं ज़्यादा बड़ा है यदि आप 18 स्टावदी में बड़े हुए होते तो वहां पर अभी भी खालिस्तान होते विदेशी साहसिक यात्राओं की कहानियों को सुनने के बाद आप स्वें एक खोजगरता बन सकते थे यह शायद 19-20 सदी की शुरुवात में सच था इसके बाद नेशनल जोग्राफी की फोटोग्राफी ने हर पश्चिमी को दिखाया कि प्रत्वी पर सबसे अधिक विदेशी सुतंतरस्थान भी है आज खोजगरता जातातर इतियास की किताबों और बच्चों की कहमियों में पाई जाते है माता पिता उमीद नहीं करते कि उनके बच्चे समुंदरी डाकू या सुल्तान बनने की बजाए खोजगरता बने शायद आज भी दरजनों जनजातियां एमेजन के गहरे जंगलों में निवास करती है और हम जानते हैं कि माहा सागरों की गहराई में एक आखिरी सांसारिक सीमा भी है लेकिन अग्यात पहले से कम आसान लगता है प्रकर्तिक तथ्या के साथ साथ बहुतिक सीमाईं घट कई है चार सामा जिगरू जहनों ने रहष्यों में विश्वास को खत्म करने की शाजिसरची है सबसे पहले व्रहद सीलंता यानी इंक्रिमेंटलिजम है शुरुवाती उम्र से ही हमें सिखाया जाता है कि चीजों को करने का सही तरीका एक छोटा कदम दर कदम आगे बढ़ना है यदि आप परिक्षा में शामिल ही नहीं होते हैं तो आपको कुछ सीखने और पूरा करने पर कोई क्रेडिट या प्रमान पत्र प्राप्त नहीं होता है लेकिन इसके वीप्रीत यह सब करने पर आपको एक रिट मिल जाई तब क्या होगा यह प्रिक्रिया कक्षा दर कक्षा चलती जाती है यही कारण है कि आम तोर पर प्रकाशक आपका पीछा करते हैं और नई अकादमिक सीमाओं को चूने के बज़ाए उनकी संक्या में बढ़ोदरी होती जाती है दूसरा जोखिं ग्रणा है लोग रहश्यों से डरते हैं क्योंकि वे गलत होने से डरते हैं परिभासा के अनुसार रहश्य की पुष्टी मुख्यदारा के द्वारा नहीं की गई है यदि आपके जीवन का लक्षे कभी कोई कलती नहीं करना है तो आपको रहश्यों की तलास नहीं करने चाहिए सब कुछ सही करना मतलब अकेले रहना और किसी का विश्वास नहीं करना पहले से कहीं ज़्यादा कठिन होगा अकेले और गलत होने की संभावना ऐस एनिये हो सकती है तीसरा परसंता है सामाजी का विजात वर्ग की सबसे स्वतंतर और नई सोच का पता लगाने की ख्षमता है कि वे कम से कम रहष्यों में विश्वास करते हैं यदि आप पहले से ही किये गई सब कुछ पर विश्वास कर सकते हैं तो एक नया रहष्य क्यों खोजा जाई प्रतेग गिरावट के समय में सिर्ष कानून, विद्यालियों और बिजनेस स्कूलों में डीन आने वाले वर्ग का स्वागत करते हैं उसी नहीत संदेश के साथ आप इसकूल इन संस्थान में सामिल हुए हैं आपकी चिंताएं खत्म हो गई है, आप जीवन के लिए तयार हैं लेकिन शायद यह है इसी चीज है, जो केवल तभी सच है, जब आप इसमें विश्वास नहीं करते हैं चोथा, सम्तल्ता, यानि फ्लेटनेस है वैस्वी करन की प्रगती के रूप में, लोग दुनिया को एक सजातिय अत्य अधिक परतिस परदी वाजार के रूप में देखते हैं दुनिया सपाठ है, इस दालना को देखते हुए, जो कोई भी गुप्त की तलास करने की महतव को अंक्षा रखता है वह पहले खुद से पूछेगा, अगर कुछ नया खोजना संभव था, तो क्या स्मार्ट और अधिक रसनात्मक लोगों में से, कोई भी इसे पहले क्यों नहीं खोज सका संदे की यह आवाज, लोगों को एसी दुनिया में रहशों की तलास शुरू करने से भी रोब सकती है जो कि किसी भी व्यक्ति के लिए कुछ एद्वितिय योगदान करने की बहुत बड़ी जगे हो सकती है इन प्रवर्तियों के परिनाम का वर्णन करने का एक आशावादी तरीका है आज आप एक पंथ शुरू नहीं कर सकते हैं 40 साल पहले लोग इस विचार के लिए अधिक जाग रूपते कि सभी ज्यान व्यापक रूप से ज्यात नहीं थे कम्यूस्ट पार्टी से हरे कृष्णा तक बड़ी संख्या में लोगों ने सोचा कि वे कुछ प्रभुद नोकर्शाओं में शामिल हो सकते हैं जो उन्हें रास्ता दिखाएंगी बहुत कम लोग आज ऐ पारंपरिक विचारों को गंभीरता से लेते हैं जिने मुख्यदारा में प्रगती के संकेत के रूप में देखा जाता है हमें खुश होती है कि अब कम ही क्रेजी समुदाए बचे हैं फिर भी लाब बहुत हुआ है हमने खोजे जाने वाले रहष्यों पर आस्चरिय की बाहुनाद छोड़ दी है समयधानिक दुनिया यदि आप रहष्यों में विश्वास नहीं करते हैं तो आपको दुनिया कैसी देखनी चाहिए आपको विश्वास करना होगा कि हमने पहले से ही सभी महान प्रशन हल कर लिये है यदि सब सही है तो हम और आत्म निर्वर होने का जोखिम उठा सकते है दुनिया में भगवान के स्वरक जैसा सब कुछ नहीं है उधारन के लिए रहष्यों के बिना दुनिया न्याय की एक पूर्ण समझ का आनंद लेंगी प्रतेक आनंद में एक नैतिक सत्या शामिल होता है जो बहुत कम लोगों के द्वारा जल्दी से पहचाना जाता है एक लोगतांत्रिक समाज में एक गलत अभ्यास तब तक जारी रहता है जब तक अधिकांस लोग इसे अन्याय पूर्ण नहीं मानते सबसे पहले उन्मुलन वादियों के केवल एक छोटे से समूँ को पता था कि गुलामी एक बुराई थी आज यह विचार सही रूप में परपरिक बन गया है लेकिन यह उन्निस्वी सदी की शुरुवात में एक रहश्य था यह कहने के लिए कि आज कोई रहश्य नहीं छोड़ा गया है इसका मतलब यह होगा कि हम समाज में रहते हैं जिसमें कोई छिपा हुआ अन्याय नहीं है अर्थ सास्तर में रहश्यों में एक विश्वास कुशल बाजारों में विश्वास की ओर ले जाता है लेकिन वित्य बुलबुले के अस्तितों से पता चलता है कि बाजारों में ऐसाधारन एक शमता हो सकती है जब अधीक लोग दक्ष्वास करते हैं तब बड़े बुलबुले प्राप्तों होते हैं 1999 में कोई भी इस बात पर विश्वास नहीं करना चाहता था कि इंटरनेट तरकीन रूप से इस से अधिक था 2005 में प्रोपर्टी बाजार के बारे में भी यही सच था फेड चेरमेन एलन गरिन स्पैन को स्थानिय बाजारों में ऐस वांता के संकेत को स्विकार करना था लेकिन उन्होंने कहा कि देश के लिए घर की कीमतों में एक भी बुलबुला दिखाई नहीं देता है बाजार परी लक्षित होता है जानकार जानकारी पर सवाल नहीं उठाया जा सकता फिर घरों की कीमतें देश बर में गिर गई और दो हजार आठ के वितिय संकट ने ट्रेलियन डॉलर को मिटा दिया भविशे में कई रहश्यों का अस्तितों सामने आएगा अर्थ साज़त्रियों ने अंदेखा करके आसाने से गायब नहीं कर पाएंगे क्या होता है जब कोई कमपनी रहश्यों पर विश्वास करना बंद कर देती है हेवलेट पैकार्ड की उदाशिन गिरावट एक चेतावनी कहानी बताती है 1990 में कमपनी नो बिलियन डॉलर की थी फिर आविशकार का एक दसक आया 1991 में एचपी ने दुनिया का पहला किवाईती कलर प्रिंटर डेस्क जेट 500C जारी किया 1993 में उसने ओमनी बुक लॉंच किया जो पहले शांदार लैप्टोप में से एक था अगले वर्ष एचपी ने आफिस जेट जारी किया जो दुनिया का पहला ओल इन वन प्रिंटर, फैक्स, कॉपियर था इस निरंतर उत्पाद विस्तार से साल 2000 के मद्धे तक एचपी 135 बिलियन डालर की हो गई थी लेकिन 1999 के एंत में जब एचपी ने अनिवारिय रूप से एक नया प्रांडिंग अभियान पेश किया तो उसने चीजों को घुजनाब बंद कर दिया 2001 में कमपनी ने एचपी सेवा एक गुरश शाली परामर्श और शोप लॉंच की 2002 में एचपी का कॉमपैक के साथ विले हो गया संभावत है क्योंकि यह नहीं पता था कि ओर क्या करना है 2005 तक कमपनी की मार्केट कैप 70 बिलियन डॉलर हो गई थी जो उसकी सिर्फ 5 साल पहले ही थी एचपी का बोर्ड ऐस फलता का सुक्षम दर्शी था यह दो गुटों में विवाजित था जिन में से केवले एक नई तकनिक के बारे में परवा करता था उस गुट का नेतरतव टॉम पार्केश ने किया था जो की एक इंजिनियर था वह पहली बार 1963 में एचपी में बिल हेवलेट और डेव पेकट के व्यक्तिकत अनुरोध पर कंपनी के शोध विवाग को चलाने के लिए आया था 2005 में 73 साल की उमर में परकिंस आशावाद की अपनी पिछली उमर के साथ समय यात्रा करने वाले विजिटर भी हो सकते थे उन्होंने सोचा कि बोर्ड को सबसे आशाजनक नई प्रदोगिकियों की पहचान करनी चाहिए और फिर एचपी को उन्हें बनाना चाहिए लेकिन परकिंस के गुट के प्रतिद्वंदी पेटिरिशिया डून के नेतरतों में अपने प्रतिद्वंदी के लिए हार गया व्यापार द्वारा बैंकर डून ने तरक दिया कि भविश्य की तकनिक के लिए योजना तयार करना बोर्ड की योग्यता से परे था उसने सोचा कि बोर्ड को पहरेदार की तरह अपनी भूमिका निभानी चाहिए और उसे देखना चाहिए कि क्या आकाउंट विभाग में सब कुछ ठिक था क्या लोग सभी नियमों का पालन करते थे इसी दोरान बोर्ड के किसी गुस्पेटिये ने प्रेस को जानकारी लीग करना शुरू कर दिया जब यहे खुलाशा हुआ कि डूर ने शुरूत की पहचान करने के लिए अवैद वायर्टेप्स की एक सरंकला की व्यवस्ता की तो विरोध पिछले ऐसंतों से बत्तर था और बोर्ड अप्मानित हुआ था तकने की रहशों की तलाश छोड़ हचपी में गपशप चोरों पर थी नतीजन 2012 के अंत तक हचपी सिर्फ 23 बिलियन की रह गई 1990 की मुद्रास्पीती की तुलना में यह अपने निचले स्तर पर थी सीक्रेट्स का मामला आप खोजे बिना रहशे नहीं पा सकते हैं एंड्रियू विल्स ने इसका प्रदर्शन जब किया तब उन्होंने अन्यगने तक क्यों दवारा 308 वर्सों की निश्पक्स जांच के बाद फर्मेट के अंतिम प्रेमे को शाबित किया जो कि निरंतर विपलता की असंभाव कारियों ने इसे करने की जित को और बड़ी की हो पियरे डे फर्मेट ने 1637 में अनुमान लगया कि किसी भी पूर्णांग A, P और C समीकर्ण को जमा दो से अधिक पूर्णांग के लिए समीकर्ण को संतुष्ट नहीं कर सकते हैं उन्होंने इसके सबूत होने का दावा किया लेकिन वो इसे लिखने के बिना ही गुजर गई इसलिए उनका अनुमान लंबे समय तक गनित में एक बड़ी अनसुल सी समश्या बनी रही विल्स ने 1986 में इस पर काम करना शुरू किया लेकिन 1993 तक उन्होंने इसे गुपत रखा 9 वरसों की कड़ी मेहनत के बाद विल्स ने 1995 में अनुमान लगाया कि वह समाधान के करीब था उन्हें सपल होने के लिए प्रतिभा की आवशक्ता थी लेकिन उन्हें रहशों में विश्वास की भी आवशक्ता थी अगर आपको लगता है कि कुछ असंबव है तो आप इसे हासिल करने की कोशिज भी शुरू नहीं करेंगे रहशों में विश्वास एक प्रभावी सत्य है वास्तु एक सत्य यह है कि विज्याद, चिकित्सा, इंजिनियरिंग और सभी परकार की तकनीक में खोजने के लिए कई और रहशे बाकी है लेकिन वे केवल निरंतर कोश करताओं को ही मिलेंगे हम आज के पारंप्रिक विशों के निर्दारित मामूली लक्षों तक नहीं पहुँच पाए हैं बलकि महतव का उंक्षाई इतनी है कि वैग्यानिक करांती के सबसे साहसी दिमाग भी उन्हें सीधा गोशित करने से ही चकते हैं हम कैंसर, डिमेशिया और उम्र की पाचन संबंदी सभी बिमारियों का इलाज कर सकते हैं हम जिवासम इदन दन पर संगर्च से दुनिया को मुक्त करने वाली उर्जा उत्पन करने के नए तरिकों को खोच सकते हैं हम प्रत्वी की सतय पर और आस्मान में चलने के लिए तेजी से तरीकों का आविसकार कर सकते हैं हम यह भी सीख सकते हैं कि इसे कैसे पूरी तरह से बचाएं और नई सीमाओं को कैसे व्यवस्तित करें लेकिन हम उन रहशों को कभी नहीं सीखेंगे जब तक कि हम उन्हें जानने और खुद को देखने के लिए मजबूर नहीं करते हैं व्याबार के बारे में भी यही सच है महान कमपनियों को दुनिया के काम के बारे में खुले लेकिन एपरत्यासित रहशों पर बनाया जा सकता है सिलिकोन वैली स्टार्टप पर विचार करें जिसने हमारे चारों और की अतिरिक्त क्षमता का उप्योग किया है जिसे अक्सर अंदेखा किया जाता है एरवेब से पहले यात्रियों के पास फोटल के कमरे के लिए उच कीमतों का बुगधान करने के अलावा बहुत कम विकल्प था और संपत्ति मालिक आसानी से और विश्वस्नी रूप से अपनी एप्रियाप्त जगे किराई पर नहीं दे सके एरवेब ने एपरत्यासित अपूर्ती और एपरत्यासित मांग देखी जहां अन्यों ने कुछ भी नहीं देखा निजी कार से वाउ, एलवाई एक्टीर और उबर के बारे में भी यही सच है कुछ लोगों ने कल्पना की कि उन लोगों को आसानी से जोड़ कर अर्बोन डोलर का व्यावसाई बनाना संभव है जो वहां उन्हें चलाने के इच्चुक लोगों के साथ जाना चाते हैं हमारे पास पहले से ही राज्य लाइसेंस प्राप्ट, टेक्सी का और निजी लिमोजिन थे केवल विश्वास और रहष्यों की तलास करके आप समुदाई से परे साधे द्रिष्टी में चिपे अवसर देख सकते हैं यही कारण है कि फेस्बुक सहीद कई इंटरनेट कमपनियों को अकसर कम करके आंका जाता है उनकी साधी रहष्यों के लिए खुद ही तर्क है यदि पूरो निरिक्षन में इतनी प्रार्थ मिक्ता वाली अंतरद्रष्टी महतवपोर्ड और मुल्यवान व्यवसायों का समर्थन करती है तो अभी भी कई महान कमपनियों को शुरू करना होगा सीक्रेट कैसे खोजें दो प्रकार्टे रहष्ये हैं प्रकर्टिक रहष्ये और लोगों के बारे में रहष्ये प्रकर्टिक रहष्ये हमारे चारों और मुझूद हैं उन्हें खोजने के लिए बोतिक दुनिया के कुछ अंदेखे पहलूं का अध्यन करना चाहिए लोगों के बारे में रहष्ये अलग-अलग है वे एसी चीजे हैं जिने लोग खुद के बारे में नहीं जानते हैं या वे चिपाते हैं क्योंकि वे दूसरों को बताना नहीं चाहते हैं जब हम इस बारे में सोचते हैं कि किस तरह की कमपनी बनाना है तो पूछने के लिए दो अलग-लग प्रशन है प्रकर्ति आपको क्या रहशे नहीं बता रही है लोग आपको क्या रहशे नहीं बता रहे है यह मानना असान है कि प्रकर्तिक रहशे सबसे महतवपूर्ण है जो लोग उनकी तलास करते हैं वे आदिकारी के रूप से बहवीत लग सकते हैं यही कारण है कि बोतिकी PhD के साथ काम करना बेहद मुश्किल है, क्योंकि वे सबसे मुलिक सत्या जानते हैं, उन्हीं लगता है कि वे सभी सच्छाईयों को जानते हैं, लेकिन क्या विद्धुतिय चुम्बकिय सिधांत को स्वेचालित रूप से समझना आपको एक महान विवा सलाकार बनाता है, क्या गुरुत्वा अकर्शन सिधांतवादी आपके व्यावसाई के बारे में अधिक जान करी देता है, पेपाल में मैंने एक बारे एक बोतिकी PhD इंजिनियर का सक्षात कर लिया, मेरा पहला सवाल पूरा होने से पहले ही वेह चिलाया, रुको मुझे पह पहले में रहश्य है, अपेक्षा करत कमजोर है, शायद एसा इसलिए है, क्योंकि आपको उन प्रशनों को पूछने के लिए दरजनों उच डिग्रियों की अवशक्ता नहीं है, जो उन्हें उजागर करते हैं, लोगों को किस पारे में बात करने के अनुमती नहीं है, वर परतिस परदा और पूंजी वादे एक दूसरे के विरुद हैं, यदि आप इसे पहले से ही नहीं जानते, तो आप इसे प्रकरतिक अनुमो जन्य तरीके से खोच सकते हैं, कॉर्परेट लाब का मात्रात्म करध्यन करें, और आप देखेंगे कि वे परतिस परदा से समाप् गई हैं, लेकिन आप मानव दृष्टी कोन भी ले सकते हैं, और पूछ सकते हैं, लोग कंपनियों के बारे में क्या नहीं कहते हैं, आप देखेंगे कि एका दिकारवादी जान से बचने के लिए अपनी एका दिकारस्तिति को कम करते हैं, जबकि परतिस परदी फर्म रन्न देखने के लिए सबसे अच्छी जगए हैं, जहां उन्हें कोई और नहीं देख रहा हो, ज्यारतर लोग के वल उसी के संदर्व में सोचते हैं, जो उन्हें सिखाया जाता है, स्कूली सिक्षा का लक्षय पारंप्रे ज्यान परदान करना है, आप पूछ सकते हैं कि क्या को प्रमुख विशय है और यह अपने ही तरीकों से तैह है, बोतिकी के वीपरिज जोतिस हो सकता है, लेकिन जोतिस में कोई फर्क नहीं पड़ता, पोर्षन के बारे में क्या, सभी के लिए पोर्षन महतफोर्ण है, लेकिन आप हावर्ड में इसे मुख्यव विशय के तोर प सित्रुटिपूर्ण है, काद्या पिर्यमेड जिसने हमें कम वसा और भारी मातरा में अनाज खाने के लिए कहा था, शायद वास्विक विज्ञान की तुलना में बिक फूर्ड द्वारा लोबिंग का एक उत्वात था, इसका मुख्य परवाओ हमारी मोटापा महामारी को बढ़ाना है, सीखने के लिए बहुत कुछ है, हम मानव पोर्षन के बारे में जानते हुए, दूर दराज के सितारों के बोतिकी के बारे में और जान सकते हैं, यह आसान नहीं होगा, लेकिन यह स्वस्ट रूप से असंबव नहीं है, बिलकुल उस तरह का क्षेतर है, जो रहषय पैदा कर सकता है, सीक्रेट्स के साथ क्या करें, अगर आपको कोई रहषय मिलता है, तो आपको एक विकल्प का सामना करना पड़ता है, क्या आप किसी को बताते हैं, या आप इसे अपने पास ही रखते हैं, यह रहषय पर निर्वर करता है, कुछ लोगों की तुल का दिल लगाने के लिए प्रयाप्त मूर्ख और जिन्होंने बहुनाओं को भीर के सामने पर कट किया मानव जाती ने हमेशा उसे कुरूज पर चड़ाया और जला दिया जब तक कि आपके पास पूरी तरह से पारंप्रिक मानयताई ने हो तब तक सब कुछ बताने का शायदी कवी एक अच्छा विचार है तो आप किसे बताते हैं जो आपको चाहिए वो नहीं है विवारिक रूप से ही किसी को भी बताने और हर किसी को बताने के बीच हमेशा एक सुनेरा मतलब होता है और वह भी एक कमपनी के बारे में सबसे अच्छे उद्मियों को यह पता है हर महान व्यवसाई एक रहसे के आसपास बनाया गया है जो बाहर से छिपा हुआ है एक महान कमपनी दुनिया को बदलने की एक जाल की तरह है जब आप अपना रहसे साजा करते हैं तो सुनने वाला एक चाल साज बन जाता है जैसा कि टॉकियन ने दलार्ड आफदा रिंग्स में लिखा था सडक शुरू होने पर दर्वाजी के नीचे की और चली जाती है जीवन एक लंबी यात्रा है पिछले यात्रियों के चर्णों से चिनित सडक की द्रिष्टे में कोई अंत नहीं है लेकिन बाद में कहानी में एक और कविता प्रकट होती है अभी भी कोने में और इंतजार कर सकते हैं एक नई सडक या एक गुप्त द्वार की और हलांकि हम उसे आज तक पार नहीं कर पाए कल हम इस तरह से आ सकते हैं और चलने के लिए छिपे रास्ते डूंग लें जो चंदरमाया सुर्या से परे हो सडक अनन्त नहीं है छिपे वे रास्ते अपला लो धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम आईए चलते हैं अध्याए नो की और आपका दिन शुब हो हर महान कंपनी एद्वित यह है लेकिन कुछ चीजें हैं जो प्रतेग व्यवसाय के शुरुआत में सही होने चाहिए मैं इस पर इतनी बार जोर देता हूँ कि मेरे दोस्तों ने चिड़कर इसे थील का कानून उपनाम दिया है इसकी निव पर बना स्टाट अप गडवडा नहीं सकता शुरुआत खास है वे बाद में आने वाले सभी के कुणात्मक रूप से अलग है यह 13.8 बिलियन साल पहले हमारे ब्रमांड की स्थाफना में सच था अपने अस्थितों की शुरुवाती माइक्रो सेकेंड में परमांड दस की घाग 30-10 लाख ट्रिलियन के कारक द्वारा विश्थारित था जैसे जैसे ब्रमांड यूगाई पुर्वे कुछ ही क्षणों में चले गई तब के बोतिकी के बहुत से नियम आज से फिन थे 227 साल पहले अमेरिका के स्थाबना में भी यह सच था समयधानिक सम्मेलन में संस्थाब को दुवारा कुछ महिनों के दोरान एकत्तर किये गए मौलिक प्रशन पहस के लिए खुले थे केंदर सरकार के पास कितने शक्ति होनी चाहिए केंदर में परतिने दितों कैसे किया जाना चाहिए समझोते पर जो कुछ भी आपके विचार फिला डेल्फिया में गर्मियों में पहुंचे उन्हें तब से बगलना मुश्किल हो गया है 1791 में बिल आफ राइट्स की मंजूरी मिलने के बाद हमने समीधान में केवल 172 संसोजन किया है आज गैलिफॉर्निया का सीनेट में अलासका के समान परतिने दितों है भले ही यह पचास उनाधी का बादी बाला हो गया है शायद यह है एक सुवीधा है एक तुरूटी नहीं लेकिन जब तक सेयुक्त राजे अमेरिका मौजूद है तब तक हम शायद इसके साथ बंद गई है एक और समयधानिक समेलन असंबव है आज हम केवल छोटे प्रशनों पर दहस कर सकते हैं कमपनिया इस तरह के देशों की तरह है खराब नेने या जैसे जैसे आप गलत सांजेदार चुनते हैं या गलत लोगों को नोकरी पर लेते हैं उधारन के लिए उनके द्वारा गलत किये जाने के बाद सही करना बहुत कठिन होता है इस से पहले कि कोई भी उन्हें सही करने की कोशिस करेगा दिवालिया होने के आसार हो सकते है एक संस्थापक के रूप में आपका पहला काम पहली चीजों को सही तरीके से करना है क्योंकि आप एक दोस्पूर्ण ने उपर एक महान कंपनी नहीं बना सकते संस्थापकों का चुनाओ जब आप कुछ शुरू करते हैं एक सह संस्थापक का चैन करना शादी करने जैसा ही होता है और संस्थापक संगर्स आखिर तलाग के रूप में बाद में बहुत बद सूरत दिखता है हर रिस्ते की शुरुवात में आशावात बहुत अधिक होता है क्या गलत हो सकता है इस बारे में सोचने के लिए यह अनौपचारिक होता है इसलिए लोग इसे नहीं सोचते हैं लेकिन अगर संस्तापक ऐसेहनिये मत बेद्विक्षित करते हैं तो कंपनी पीडित बन जाती है 1999 में ल्यूप नोसेग पेपाल में मेरे सह संस्तापकों में से एक थे और मैं आज भी उनके साथ संस्तापक निदी में काम करता हूँ लेकिन प्रेपल से एक साल पहले मैंने एक कंपनी ल्यूक में निवेस किया था जो किसी और के साथ शुरू हुई थी यहें उनका पहला स्टार्टप था यहें मेरे पहले निवेस में से एक था हम ऐसे किसी ने भी इसे महसूस नहीं किया लेकिन उद्दम शुरुवात से ऐसा पल होने के साथ बरबाद हो गया क्योंकि ल्यूक और उसके सहस संस्तापक एक भयानक मैच खेल रहे थे ल्यूक एक शानदार और सन की विचारक है उनका सहस संस्तापक एक MBA था जो 90 के दसक की सोने की दोड में चूकना नहीं चाहता था वे एक नेट और कारकरेम में मिले थोड़ी देर के लिए बात की और एक साथ कंपनी शुरू करने का फैसला किया यहे वेगास में सलाट मशिनों पर मिरने वाले पहले व्यक्ति से शादी करने से बहतर नहीं है आप जैकपाट जिच सकते हैं लेकिन शायद यह काम नहीं करेगा उन्होंने कंपनी उड़ा दी और मैंने अपना पैसा खो दिया अब जब मैं स्टार्ट अप में निवेश करने पर विचार करता हूं तो मैं संस्तापक टेमों का अध्यन करता हूं तकनिकी ख्षमताउं और कंपलिमेंटरी स्किल्स माइने रखते हैं लेकिन यह है भी कि संस्तापक एक दूजरे को कितनी अच्छी तरह से जानते हैं और वे कितनी अच्छी तरह से एक साथ काम करते हैं संस्तापकों को एक कंपनी शुरू करने से पहले एक प्रागयती आसिक विचार सांजा करना चाहिए अन्यथा वे सिर्फ पासा फेंक ही खेल रहे हैं स्वामितव, पद और नियंतरन वो सिर्फ संस्तापक नहीं है जिने साथ आने की आवशक्ता है आपकी कंपनी में हर किसी को अच्छी तरह से काम करने की जुरूरत है सिलिकोन वेलियू दारवादी कह सकता है कि आप खुद को एक मातर स्वामितों में सीमित करके इस समश्य को हल कर सकते हैं फ्रायड, जंग और हर तूसरे मैनोवेग्यानिक के पास एक सिधान्त है कि प्रतेक वेक्टी को अपने आपके खिलाब कैसे विवाजित किया जाता है लेकिन कम से कम व्यावसाई में स्वें के लिए काम करने से गारंटी मिलती है दुर्भाग्यवस यह भी आपको सिमित करता है कि आप किस परकार की कमपनी बना सकते हैं एक टीम के विना जीरो से एक तक जाना मुश्किल है एक सिलिकोन वेली अराजक वादी कह सकता है आप सही अलाइनमेंट प्राप्त कर सकते हैं जब तक आप केवल सही लोगों को नियुक्त कर लेते हैं जो बिना किसी मार्क दर्सक सारंजना से शान्ती पुर्वक उबरेंगे कारियस तल पर सेरेंडी पिटी और यहां तक की मुक्त रूप से अराजक्ता को तुनिया के बाकी हिस्सों द्वारा किये गए सभी पुराने नियमों को बादित करने में मदद करना चाहिए और वास्ताव में यभी पुरुस स्वरक दूद थे तो कोई भी सरकार जरूरी नहीं होगी लेकिन अराजक कमपनियों ने याद किया कि जेम्स मेडिसन ने क्या देखा पुरुस स्वरक दूद नहीं है यही कारण है कि अधिकारी जो कमपनियों और निदेशकों को नियंतरित करते हैं उन्हें नियंतरित करने के लिए अलग-अलग भूमिकाई होती है यही कारण है कि एक कमपनी पर संस्तापकों और निवेशकों के दावों को उपचारिक रूप से परिवासित किया जाता है आपको अच्छे लोगों की आवशक्ता है जो साथ मिलते हैं लेकिन आपको लंबी अवदी के लिए सभी को गटबंदन में रखने में मदद करने के लिए एक सरंचना की भी आवशक्ता होती है किसी भी कमपनी में मिस अलाइनमेंट के संभावित स्रोतों की उमीद करने के लिए तीन अवधारनों के बीच अंतर करना उप्योगी है स्वामीतव कानूनी रूप से कमपनी की इक्विटी का मालिक कोन है कबजा जो वास्तों में दिन दर दिन आधार पर कमपनी चलाता है नियंतरण अवचारिक रूप से कमपनी के मामलों को कोन नियंतरित करता है स्टार्टप संस्थापकों, करमचारियों और निवेशकों के बीच स्वामीतव आमटित करता है कम्पनी के संचालन करने वाले प्रबंदक और करमचारी कवजे का अनंद लेते हैं और निदेशक मंडल जिसमें आम तोर पर संस्तापक और निवेशक शामिल होते हैं नियंतर्ण का उपयोग करते हैं सिधांतरूप में यह विभाजन सुचारू रूप से काम करता है भाग स्वामित उसे वित्य उच्छाल निवेशकों और स्रमिकों को अकर्शित करता है और पुरुषकार देता है प्रभावी कवजा संस्तापक और करमचारियों को प्रेदित करता है और इसका तात्परिय है कि वे समान हिस्सा प्राप्ट कर सकते हैं व्यवारिक रूप से विभिन कारियों के बीच इन कारियों को वित्रित करना समझ में आता है लेकिन यह गलती करन के आउसरों को भी बढ़ाता है अपने चरम पर मिस अलाइनमेंट देखने के लिए बस DMV पर जाएं मान लीजिये कि आपको एक नया ड्राइविंग लाइसिस चाहिए समयधनिक रूप से यह प्राप्ट करना आसान होना चाहिए DMV एक सरकारी अजन्सी है और हम एक लोगतंत्रिक कंटंत्र में रहते हैं सभी शक्तियां लोगों में रहती है जो सरकार में उनकी सेवा करने के लिए परतिनिदियों का चुनाव करती है यदि आप नागरिक हैं तो आप DMV के एक हिस्सा स्वामी है और आपके परतिनिदी इसे नियंद्रित करते हैं इसलिए आपको चलने और आपको जो चाहिए उसे प्राप्ट करने में सक्षम होना चाहिए बेशख यह इस तरह काम नहीं करता है हम लोग DMV के संसादनों का स्वामिताओ कर सकते हैं लेकिन स्वामितव केवल कालपनिक है डीमवी संसालित करने वाले कलर्क और चोटे समूग आलांकि वे अपनी चोटी-चोटी सक्थियों के वास्त्व कवजे का अनंद लेते हैं यहां तक कि राजयपाल और विधाई का डीमवी पर मामुली नियंतरन के आरोप में कुछ भी नहीं बदल सकते नोकरशाही चर्च अपने स्वें के जड़तव में कुछ भी कर सकते हैं इसे कोई परक नहीं पड़ता कि यदिकारियों ने क्या कदम उठाए हैं वे किसी के लिए उतरदाई नहीं डीमवी सभी के साथ गलत है नोकरशाह आपके लाइसेंसिक अनुबव को अपने विवेका नुसार सुखद या दुखद बना सकते हैं आप राजनितिक सिदान्त लाने और उन्हें याद दिलाने की कोशिस कर सकते हैं कि आप मालिक हैं लेकिन आपको बेहतर सेवा मिलने की संभावना नहीं है बड़े नेगम डीमवी से बेहतर काम करते हैं लेकिन वे अभी भी स्वामितों और कवजे के बीच गलत तरीके से गुम्रा करने के लिए मिस अलाइंड है जनरल मोटर जैसे एक बड़ी कमपनी के सीईयो उधारन के लिए कमपनी के कुछ शेयरों का मालिक होगा लेकिन कुल का केवल एक छोटा सा हिस्सा होगा इसलिए वे स्वामितों के मुल्य के बजाए कवजे की शक्ति के माद्यम से खुद को पुरुशकृत करने के लिए प्रोचाइट किया जाता है अच्छे तिमाही पर इनामों को पोश्ट करना उनके लिए उच्वेतन और कॉर्परेट जेट रखने के लिए प्रयाप्त होगा मिस अलाइनमेंट तब भी हो सकता है जब उसे शेयर धारक मुल्य के नाम पर स्टाक मुआजे मिलते हैं यदि वह स्टाक शार्ट टंप परदर्शन के लिए इनाम के रूप में बाता है तो उसे योजना में निवेस करने की बजाए लागत में कटोती करने के लिए और अधिक आकर्शक और अधिक आसान लगेगा जो बविशे में दूर सभी शेयर धारकों के लिए अधिक मुल् दोनों होते हैं स्वामितव और नियंतरन के बीच एक स्टार्ट अप विस्पोर्ट में अधिकांज संगर्स बोर्ड पर संस्तापक और निवेसकों के बीच है समय के साथ संगर्स की सवमाना बढ़ जाती है क्योंकि हितों में किरावट आती है एक बोर्ड सदश्य अपनी क कमपनी के लिए जीत हासिल करने के लिए जितनी जल्दी हो सके कमपनी को सारवजनिक करना चाहता है जबकि संस्तापक निजी रहना और व्यावसाई बढ़ाना पसंद करेंगे बोर्ड रूम में कम ही बहुत है बोर्ड जितना छोटा होगा निर्देशकों के लिए आम सहमत पहुंचने और प्रभावी निरिक्षन करने के लिए यह आसान होगा हालांकि उस प्रभावशालिता का आर्थ है कि एक छोटा बोर्ड किसी भी संगर्ष में प्रबंदक का जोरदार विरोध कर सकता है यही कारण है कि बुद्धिमानी से चैन करना महतोपूर्ण है आपके बोर्ड का हर सदश्य माइने रखता है यहां तक की एक समश्या यह है कि निदेशक आपके दर्थ का कार्ण बनता है और आपकी कमपनी के बविश्य को भी खत्रे में डाल सकता है तीन लोगों का बोर्ड आधर से है जब तक आपकी कमपनी सारुजनिक रूप से आयोजित न ही होना चाहिए सरकारी नियम प्रभावी रूप से अनिवार यह है कि सारुजनिक कमपनीों के पास बड़े बोर्ड हो उसत नो सदश्य हो लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए अब तक आप सबसे खराब काम यह कर सकते हैं कि आप अपने बोर्ड को बढ़ा बना सकते हैं यह अस कि इस संग्टन के लिए कितने महान लोग परतिबद हैं यह बेहद अच्छी तरह से चलना चाहिए दरसर एक बड़ा बोर्ड बिल्कुल भी प्रभावी निरिक्षक नहीं होता है माइक्रो डारेक्टर वास्तों में संग्टन को चलाते हैं यदि आप अपने बोर्ड से उस तरह के मुफ्त रिजन चाहते हैं तो इसे विशाल आकार तक बनाएं यदि आप प्रभावी बोर्ड चाहते हैं तो इसे चोटा रखें आप बस में है या बस से पाहर है एक सामान के लिए आम तोर पर इसका अर्थ बाहरी वकीलों और लेखाकारों को लेने से होता है हलांकि जो विस्टाक विकल्प को नहीं रखता है या आपकी कंपनी से नियमित वेतन नहीं पाता है वह मुल रूप से गलत तरीका है मारजन पर वे निकट पविश्य में मुल्य का दावा करने के पक्षपात्पूर्ण होंगे भविश्य में और अधिक बनाने में आपकी साहिता नहीं करेंगे यही कारण है कि भरती सलाकार काम नहीं करते हैं पार्ट टाइम करमचारी काम नहीं करते हैं यहां तक कि दूरस्त रूप से काम करना भी टालना चाहिए क्योंकि जब सहकर्मी एक साथ पूरे समय में एक इस्तान पर नहीं होते हैं तो मिस अलाइनमेंट हो सकता है यदि आप नेरने ले रहे हैं कि किसी को बोर्ड में लाने के लिए नेरने लेना बाइनरी होता है केन केसी ने सही कहा था आप या तो बस में हैं या आप बस से बाहर हैं कैश पुली तरह से पर्तिबद्ध होने के लिए उन्हें उचित रूप से मुआउजा दिया जाना चाहिए जब भी एक उदमी मुझे अपनी कंपनी में निवेश करने के लिए कहता है तो मैं उससे पूस्ता हूँ कि वह कुद को कितना बुगतान करना चाहता है यह सेंकडों स्ट दुवाती चरण के CEO को नहीं उदम समर्थित स्टार्टप प्रति वर्स डेट लाग डोलर से अधिक वेतन प्राप्त करता है इससे कोई परक नहीं पड़ता कि वह इसका गूगल पर उपयोग करता है या उसके पास एक बड़ा मोर्गेज और भारी निजी स्कूल फीस है य कुछ वेतन उसे वेतन के साथ स्टेती की रक्षा करने के लिए प्रोचाइट करता है नै की सतय की समश्याओं के लिए हर किसी के साथ काम करने और आकरामक रूप से उन्हें ठीक करने के लिए इसके विप्रीद एक कम वेतन वाला CEO कमपनी के मुल्य को पूरी तरह से बढ़ करता है बोक्स के CEO हारून लेवी बोक्स के सुरू होने के चार साल बाद कमपनी में हर किसी से कम बुब्तान लेने के लिए हमेशा शावदान थे वह अभी वी एक वेडरूम वाले अपार्टमेंट में मुख्यले से दो बलाग तूर रह रहे थे बिना किसी फरनीचर वगद को छोड़कर प्रतेक करमचारी ने कमपनी के मिशन के प्रती अपनी स्पष्ट परतिवर्दता देखी और इसे अनुकरन किया यदि कोई CEO कमपनी में सबसे कम वेतन लेकर उधार्ण नहीं दिखाता है तो वह उचतम वेतन लेकर वही काम कर सकता है जब तक कि आंकड़ा करता है एक बार जब आप अपने पेचेक प्राप्ट कर लेते हैं तो आप जो कुछ भी चाते हैं वह कर सकते हैं हालांकि उच्छ नगद मुआउजे करमचारीयों को कमपनी से मुल्य का दावा करने के लिए सिखाता है क्योंकि वह विश्य में नया मुल्य बनाने के लिए यह पहले से मुजूद है एक नगद बोनस नगदी वेतन से थोड़ा बेतर है कम से कम यह अच्छी तरह से काम पर अगसमिक लाब होता है लेकिन यहां तक की तताकतित प्रोचान वेतन भी अल्प कालिन शोच और मुल्य हतियाने को प्रोचाइद करता है किसी वी प्रकार की नगदी बविश्य के मुकावले ज़्यादा है निहित दिलचस्पी स्टार्टप को उच्छ वेतन का बुगतान करने की आवशक्ता नहीं है क्योंकि वे कुछ बेतर पेशकस कर सकते हैं कंपनी का हिस्सा स्वामितव या इक्विटी मुवजे का एक रूप है जो प्रभावी रूप से बविश्य में मुल्या बनाने की दिसा में लोगों को मोड़ सकता है हालंकि विवाद के बज़ाए एक्विटी के लिए प्रतिवत्ता बनाने के लिए आपको इसे बहुत सावदानी पुर्व का मट्रक्त करना होगा सभी को बराबर शेर देना आम तोर पर एकलती है प्रतेक विक्ति के पास अलग-लग प्रतिवा और जिम्मेदारिया होती है और साथ ही विभीन अउसर लागत भी होती है इसलिए समान मात्रा में शुरुवात से मनमानी और अनुचित दिखाई देगा दूसरी तरब अलग-लग मात्रा में आगे बढ़ना अनुचित लग रहा है इस चरण में नाराजगी एक कंपनी को मार सकती है लेकिन इससे पूरी तरह बचने के लिए कोई स्वामितव फार्मूला नहीं है यह समश्य समय के साथ और अधिक तिवर हो जाती है क्योंकि अधिक लोग कंपनी में शामिल होते हैं शुरुवाती करमचारियों को आम तोर पर अधिक एक्विटी मिलती है क्योंकि वे अधिक जोखिम लेते हैं लेकिन कुछ बात के करमचारी उद्यम की सबलता के लिए और भी महतोपोण हो जाते हैं 1996 में इवी में शामिल होने वाले एक सचीव ने 1999 में अपने उद्योग अनवुवी मालिक से 200 गुन आधिक कमाया होगा 2005 में फेस्बुक की कारेले की दिवारों पर चित्रित करने वाले बीती चित्रकलाकार ने 200 मिलियन डॉलर के लाइक स्टॉक प्राक्त किये जबकि एक प्रतेवा शाले इंजिनियर 2010 में शामिल होकर केवल 2 मिलियन डॉलर बना पाया क्योंकि स्वामितव वित्रित करते समय सही निश्पक्चता हासिल करना असंभव है इसलिए संस्ताफक विवरन को गुपत रखने के लिए अच्छा प्रदर्शन करेंगे एक कंपनी वियापी इमेल भेजना जो हर किसी के स्वामितव हिस्सेदारी को सुची बद करता है वहे आपके कारियले पर परमाणूं मम छोड़ने जैसा होगा ज्यादातर लोग इक्विटी नहीं चाहते हैं पेपाल में हमने एक बार एक सलाकार को निउप्त किया वहे पांस अजार डोलर देनिक नकत वेतन था उन्होंने स्टाक विकल्प को मूल भूत्रोप से स्विकार करने से इंकार कर दिया स्टार्टप शेफ की कहानिया करोनुकुती बनने के बजाए लोगों को अक्सर एक्विटी एवांचित लगता है यह नकदी की तरह तरल नहीं है यह एक विशिष्ट कमपनी से चुड़ा हुआ है और अगर वहे कमपनी सबल नहीं होती है तो यह बेकार है इन सीमाओं के कारण इक्विटी एक शक्तिशाली उपकर्ण है कोई भी जो आपकी कमपनी का हिस्सा नकदी में मुगदान करने के लिए पसंद करता है वहे लंबे समय तक प्रात्मित्ता और भविश्य में आपकी कमपनी के मुल्य को बढ़ाने की वचन बद्दा को दर्शाता है इक्विटी सही परोचसान नहीं बन सकती लेकिन संस्तापक के लिए कमपनी में सभी को व्यापक रूप से संगठित रखने का यह सबसे अच्छा तरीका है स्ताबना की और बढ़त बोब डाइलन ने कहा जो बनने में व्यस्त नहीं है वह मरने में व्यस्त है यदि यह सही है तो बनना सिर्फ एक पल में नहीं होता है और कम से कम कविता की रूप में इसे किसी भी तरह से करना जारी रख सकते हैं हलांकि कमपनी का संस्तापक शण वास्तों में केवल एक बार होता है केवल शुरुवात में ही आपके पास ऐसे नियमों को स्थाफित करने का आवशर होता है जो भविष्या में मुल्य के निर्मान के लिए लोगों को अलाइन करेंगे सबसे मुल्यवान परकार की कमपनी आविस्कार के लिए खुले पन को बरकरार रखती है जो शुरुवात की सबसे विशेष्टा है यह संस्तापक की दूसरी कम स्पष्ट समझ होती है यह तब तक चलता है जब तक कोई कंपणी नई चीजें बना रही है और जब निर्मान बंद हो जाता है तो यह स्माप्त हो जाता है यदि आपको सही क्षण मिल रहा है तो आप एक मुल्यवान कंपणी बनाने से अधिक कर सकते है आप फिरासत में सफलता की अध्यक्सता के बजाए नई चीजों के निर्मान की दिशा में अपने दूर के बविश्य को हासिल कर सकते हैं आप अपनी स्थापना एनिश्चित काल तक बढ़ा सकते हैं धन्यवाद हिंदी ओडियोगुक डोटको आईए चलते हैं अध्याइद 10 की ओड आपका दिन शुब हो अध्याइद 10 मोनोपली और संगठन करता हिंदी ओडियोगुक डोटकोम एक विचार के साथ शुरू करें आदर्स कंपनी संस्कृति कैसी होती है करमसारियों को अपने काम से प्यार करना चाहिए उन्हें कारेले में जाने का अनंद लेना चाहिए कि अपसारिक व्यवसाइक समय का कोई ओचोते नहीं हो और कोई भी गड़ी को नहीं देखता हो वर्क स्पेस खुला होना चाहिए यानि ज़्यादा भीड़वाला नहीं होना चाहिए शरमिकों को घर जैसा महसूस करना चाहिए पिन बैक कुर्सियां और पिंग टॉंग टेबल फाइल केविनेट से ज़्यादा होनी चाहिए मुफ्त मालिश साइट पर सुसी शेफ और यहां तक की योग अक्षाएं भी दरशे को मीठा कर देंगी पालतु जानुरों का भी स्वागत होना चाहिए शायद करमचारियों के कुट्थे और बिलियों को आधिकारी कंपनी मसकट के रूप में वे मचली को विकारले में शामिल करना चाहिए इस तस्वीर में गलत क्या है इसमें कुछ बेतु के बत्ते शामिल है सिलिकोन वैली इसे पसंद करती है इन सब पतार्थों में से किसी के बिना काम भी तो नहीं चलता है आप अपने कारले की सजावट करने के लिए एक इंटिरियर चेजाइनर को भरती करके पार थक कुछ भी पूरा नहीं कर सकते है किसी भी कमपनी की कमपनी संस्कृती उसके अलावा कहीं मुझूद नहीं है हर कमपनी एक संस्कृती है एक स्टार्ट अप एक मिशन पर लोगों की एक टीम बनाता है और एक अच्छी संस्कृती प्रोफेस्नलिजम से आगे पहली टीम जिसे मैंने बनाया है सिलिकोन वैली में उसे पेपाल माफिया की रूप में जाना जाता है क्योंकि मेरे कई सही होगी एक दूसरे की मदद करने और सपल तकनिकी कमपनियों में निवेश करने में मदद करने के लिए चले गए हैं हमने पेपाल को 2002 में डेट बिलियन डॉलर में इबे को बेश दिया तब से एलन मस्क ने स्पेस एक्स की स्थापना की और टेलसा मोटर्स की सह स्थापना की रीड हाप मैन ने लिंकडिन की सह स्थापना की स्टीव चेन, चाड हरले और जावेद करीम ने एक साथ यूट्यूब की स्थापना की जेरेमी स्टॉपलमेन और रेसल सिमंस ने येपल की स्थापना की डेविड सैक्स ने येमर की सह स्थापना की और मैंने पेलेंटियर की सह स्थापना की आज उन सभी साथ कंपनियों में प्रते एक बिलियन डॉलर से अधिकी मुलेवान है पेपाल के कारेले की सुविदाओं को कभी भी ज़्यादा प्रेस कवर नहीं मिला लेकिन टीम ने एक साथ और व्यक्तिगत ऐसा धरन रूप से अच्छा प्रदर्शन किया है संस्क्रतिक मूल कंपनी को पार करने के लिए प्रयाप्त मदबूत थी हमने रेजुमेज के माद्यम से चेट चाड़ करके और सबसे प्रभावशाली लोगों को भरती करके माफिया इकठा नहीं किया जब मैंने न्यू यार्क कानून फर्म में काम किया था तो मैंने उस द्रिष्टी कोण के मिश्रित प्रयनाम पहले ही देखे थे जिन वकेलों के साथ मैंने काम किया वह एक मुल्यवान व्यवसाइद चला रहे थे और वे एक-एक प्रभावशाली विक्ति थे लेकिन उनके बीच संबंद अजीब महीन थे उन्होंने पूरे दिन एक साथ बिटाया लेकिन उन मेंसे कुछ को कारेले के बाहर एक दूसरे से कहने के लिए बहुत कुछ है ये साल लग रहा था उन लोगों के समुग के साथ क्यों काम करें जो एक दूसरे को भी पसंद नहीं करते कई लोगों को लगता है कि यह पैसा बनाने के लिए जरूरी बलिदान है लेकिन कारियस तल का एक मातर पेशे वर दरिश्टिकोन होना जिसमें मुक्ट एजेंट लेंदेन के आधार पर चेक इन और चेक आउट करते हैं ठंड से भी बत्तर है यह तरक संगत भी नहीं है चोंकि समय आपकी सबसे मुलेवान संपती है इसलिए यह उन लोगों के साथ काम करने में विर्थ है जो किसी भी दिर्ग का लिन बविश्य की कलपना नहीं करते हैं यदि आप काम पर अपने समय के फल के बीच ठिकाव रिस्तों की करना नहीं करते हैं तो आपने अपना समय अच्छी तरह से निवेस्ट नहीं किया है यहां तक की पूरी तरह से वित्य शर्तों में भी शुरुआत से मैं पेपाल को लेन दिन के बजाए कसकर करना चाता था मैंने सोचा कि मजबूत संबंद हमें काम पर केवल खुश और बेहतरी नहीं बलकि पेपाल से भी अधिक हमारे करियर में भी सफल होंगे इसलिए हमने उन लोगों को लेने के लिए तैयार किया उसे हमारे साथ काम करने में उत्साहित होना था वह पेपाल माफिया की शुरुआत थी तंसल्टेंट बर्ती बर्ती किसी भी कंपनी के लिए एक परमुक्योग गेता है इसे कभी आउट सोर्स नहीं किया जाना चाहिए आपको उन लोगों की जरूरत है जो कागज बर कुशल नहीं है बल्कि भरती करने के बाद एक साथ मिलकर काम करेंगे पहले चार या पांस बड़े एक्विटी हिस्से या उत्स परफाइल जिम्मेदारियों से आकर्शित हो सकते हैं उन स्पस्ट पेशकर्शों से अधिक महत्वपूर्ण इस सवाल का आपका जवाब है बीसमे करमचारी को आपकी कमपनी में क्यों शामिल होना चाहिए परतिवाशाली लोगों को आपके लिए काम करने की आवशक्ता नहीं है उनके पास बहुत सारे विकल्प है आपको खुद के प्रशन का एक और अधिक स्पष्ट उत्तर पूछना चाहिए जब कोई व्यक्ति गूगल में काम करके अधिक पैसा और अधिक प्रतिष्टा प्राप्ट कर सकता है तो वह आपकी कंपनी की बीसमें इंजिनियर के रूप में क्यों शामिल होना चाहेगा यहाँ कुछ बुरे जवाब दिये गए है आपके स्टोक विकल्प कहीं अधिक मुल्यवान होंगे आप दुनिया के सबसे बुद्धिमान लोगों के साथ काम करना चाहेंगे आप दुनिया की सबसे चुनोती पूर्ण समश्याओं को हल करने में मदद कर सकते हैं क्या बखवास है मुल्यवान स्टोक, स्मार्ट लोग या दुनिया की समश्याओं कुछ नहीं लेकिन हर कंपनी इन दोनों दावों को बनाती है इसलिए वे आपकी मदद करने में मदद नहीं करेंगे सामन्य पिच इस बारे में कुछ नहीं कहती है कि भरती योग्ये लोग अन्य की बजाए आपकी कंपनी में शामिल होना चाहिए के वल अच्छे जवाब आपकी कंपनी के लिए विसिस्ट है इसलिए आप उन्हें इस पूस्तक में नहीं पाएंगे लेकिन दो सामन्य परकार के अच्छे उत्तर हैं आपके मिशन के बारे में जवाब और आपके टीम के बारे में जवाब यदि आप यह समझ सकते हैं कि आपका मिशन क्यों आकरशक है तो आप उन करमचारियों को अकरशित करेंगे सामन्य रूप से यह क्यों मेहतोपून नहीं है लेकिन आप कुछ मेहतोपून क्यों कर रहे हैं कि कोई और नहीं कर रहा है यही एकमातर चीज है जो इसके महतों को एद्वितिया बना सकती है पेपाल में यदि आप अमेरिकी डोलर को बदलने के लिए एक नई डिजिटल मुद्रा बनाने के विचार से उपसाइब थे तो हम आपसे बात करना चाहते थे यदि नहीं तो आप हमारे लिए सही फिट नहीं है यहां तक कि एक महान मिशन प्रयाप्त नहीं है भरती की तरह जो करमचारी के रूप में सबसे अधिक व्यस्त होगा वह भी आश्चरेचकित होगा क्या ये ऐसे लोग हैं जिनके साथ मैं काम करना चाहता हूँ आपको यह समझाने में सक्षम होना चाहिए कि आपकी कंपनी व्यक्तिगत रूप से उनके लिए एक एद्वित ये मैच क्यों है और यदि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो शायन वह सही मैच नहीं है सबसे पहले परक युद से लड़ो मत कोई भी जो मुफ्त कपड़े दोने की पिकप या पालतू जानुरों की देखबाल से जारा प्रवावित होगा आपकी टीम के लिए एक बुरा सिलेक्शन होगा बस स्वास्ते अभीमा जैसी मूल बातें शामिल करें और फिर वादा करें कि कोई अन्य क्या कर सकता है महान लोगों के साथ एक एद्वितिय समश्या पर एपरिवर्थनिय काम करने का अवसर आप शायद मुवावजे या भत्ते के मामले में 2014 का गूगल नहीं हो सकते हैं लेकिन यदि आप पहले से ही अपने मीशन और टीम के बारे में अच्छे जवाव रखते हैं तो आप गूगल की तरह हो सकते हैं सिलिकोन वैली के उडियन्स में क्या है बाहर से आपकी कंपनी में हर कोई एक ही तरीके से दिखना चाहिए पुर्वी तट पर लोगों के वीपरिट जो सभी अपने उद्ध्योग के आधार पर एक ही पतला जीन्स या सेप्रिंस सूट पहनते हैं माउंटेन व्यू और पालो आल्टों में यूवा लोग टीशिट पहने काम पर जाते हैं यह एक बात है कि तकनिकी शिर्मिकों को वे जो पहनते हैं उसके बारे में परवान नहीं करते हैं लेकिन यदि आप उन टीशिटों पर बारीकी से देखते हैं तो आप पहनने वालों की कमपनियों के लोगों देखेंगे स्टार्टप करमचारी जो तुरंट बाहरी लोगों के लिए अलग लग होता है वह ब्रांडेट टीशिट या हूडी में जो उसे अपने सहकर्मी के समान दिखाता है स्टार्टप वर्दी एक सरल लेकिन आवशक सिदांत को समाहित करती है आपकी कमपनी में हर किसी के समान तरीके से अलग होना चाहिए समान विचारधरा वाले लोगों की जनजाती को कमपनी के मिशन के लिए समर्पित रूप से समर्पित किया जाना चाहिए पेपाल में मेरे सह संस्तापक मैक्स लेविनिन कहते हैं कि स्टार्ट अप को अपने प्रारम्भी करमसारियों को जितना संभव हो उतना व्यक्तिगत बनाना चाहिए स्टार्ट अप में सीमित संसादन और छोटी टीम होती है बने रहने के लिए उन्हें जल्दी और कुशलता से काम करना चाहिए जब हर कोई दुनिया की समझ साजा करता है तो ऐसा करना आसान है शुरुवाती पेपाल टीम ने अच्छी तरह से काम किया क्योंकि हम सभी एक ही तरह से क्रेजी थे हम सभी को विज्ञान कथा पसंद थी और हमने पूंजी वादी स्टार वार्स के कम्यूस्ट स्टार ट्रेक को पसंद किया सबसे महतो पून बात यह है कि हम सभी डिजिटल मुद्रा बनाने के लिए चकित थे क्योंकि उन्हें सरकारों के बज़ाए व्यक्तियों द्वारा नेंतरित किया जाएगा कम्पनी के काम करने के लिए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि लोग किस तरह दिखते थे या वे किस देश से आई थे लेकिन हमें समान रूप से चकित होने के लिए हर नई नियुक्ति की आउशक का थी एक काम करो अंदर प्रतेग व्यक्ति को उसके काम की तेजी से पर्तिस्ठित किया जाना चाहिए स्टार्टप में करमचारियों को जिम्मेदरिया आमटित करते समय आपकारियों के साथ परतिवाओं को उसलता पूर्वक मिलान करने के लिए इसे सरल अनुकूलन समश्या के रूप में पेस करके शुरू कर सकते हैं लेकिन अगर आप इसे किसी भी तरह से सही तरीके से जान सकते हैं तो भी कोई भी समादान जल्दी तूट जाएगा आंसिक रूप से एसा इसलिए है क्योंकि स्टार्ट अप को तेजी से आगे बढ़ना पड़ता है इसलिए व्यक्तिकत भूमी का लंबे समय तक स्थाई नही में भी है पेपाल में मैंनेजर के रूप में मैंने जो सबसे अच्छी चीज की वह थी कंपनी में हर व्यक्ति को सिर्फ एक चीज करने के लिए जिम्मेदार बनाना प्रतेक करमचारी की एक चीज अनूठी थी और हर कोई जानता था कि मैं केवल उस चीज पर उसका मुल्या मैंने लोगों के प्रबंदन के कारिये को सरल बनाने के लिए यह करना शुरू कर दिया था लेकिन फिर मैंने एक गहरा परिणाम देखा भूमिकाओं को परिवाशित करने से संगर्स कम हो गए एक कंपनी के अंदर ज्यादातर जगड़े तब होते हैं जब सह करमी एक ही जि होता है परतिस परदा को खत्म करना हर किसी के लिए देर कालिन संबंद बनाने के लिए आसान बनाता है जो केवल व्यवसाइकता से आगे निकलता है इससे भी अधिक आंतरिक शांती एक स्टार्टप को जीवित रहने में सक्षम बनाता है जब स्टार्टप विफल हो जाता तो हम अच्छर कल्पना करते हैं कि यह परतिसपर्दी परिष्टितिक तंतर में हिंसक परतिवादियों के लिए चुका हुआ है लेकिन हर कंपनी का अपना एक परिष्टतिक तंतर होता है और गुटों के संगर्स से यह बाहरी खत्रों के प्रति संवेदन सील हो जाता है आंतरिक संगर्स एक आटोम्यूनम बिमारी की तरह है मोत का तकनिकी कारण निमोनिया हो सकता है लेकिन वास्तुई कारण सादे द्रश्चे के पीछे चिपा हुआ है समू और कंसल्टेंट सबसे गहन परकार के संगठन में सदस्य केवल अन्य सदस्यों के साथ बाहर निकलते हैं वे अपने परिवारों को अंदेखा करते हैं और बाहरी दुनिया को छोड़ देते हैं बदले में वे संबंधित लोगों की मजबूत बहुनाओं का अनुभव करते हैं और शायद सामान्य लोगों को अंजान सत्य से बंचित कर देते हैं हमारे पास ऐसे संग्ठनों के लिए एक शब्द है कल्ट यानि समू कुल समरपन की संस्कृती बाहर से क्रेजी दिखती है क्योंकि सबसे कुख्यात संपरदाए हूमी की डेल थे और चार्ल्स मैंसन ने अच्छा नहीं किया लेकिन उद्वियों को चरम समरपन की संस्कृतियों को गंभिरता से लेना चाहिए क्या किसी के काम में एक हलका रवया मानसिक स्वास्त्य का संकेत है क्या केवल एक पेशेवर द्रिष्टि कोण ही एक मातर द्रिष्टि कोण है एक पंथ का चरम विप्री टेक सेंचर जैसे प्रामर्श फर्म है ने केवलिस में अपने स्वें के एक विसिस्ट मिशन की कमी है बलकि व्यक्तिगत सलाकार नियमित रूप से उन कम्पनियों में से बाहर निकल रहे हैं जिन के पास दिर का लिन कनेक्शन नहीं है प्रतेक कम्पनिय संस्कृति को रेखिये स्पेक्टरम पर फिट किया जा सकता है सबसे अच्छे स्टार्ट अप को थोड़ा कम चरम परकार का होना चाहिए सबसे बड़ा अंतर यह है कि संपरदाए कुछ मैतवपूर्ण चीजों के बारे में कट्रपन्ती रूप से गलत होते हैं एक सफल स्टार्ट अप में लोग कट्रपन्ती रूप से कुछ के बारे में सही हो सकते हैं आप सलाकारों से उस परकार के रहश्यों को नहीं सिखेंगे और आपको चिंता करने की जरूर्ट नहीं है कि क्या आपकी कंपनी परंपरागत पेशवरों को समझ में आती है या नहीं आती है उन्हें एक पंत या यहां तक की एक माफिया कहा जहना बेहतर है धन्यवाद हिंदी ओडियो बुक डोट कॉम आईए चलते हैं अध्याए 11 की और आपका दिन शुब हो अध्याए 11 यदि इसे बनाया जाएगा तो क्या वे आएंगे हिंदी ओडियो बुक डोट कॉम दुनिया में हर जगे सेल्ज ही है लेकिन फिर भी ज़्यादातर लोग इसके महतव को कमांगते हैं सिलिकॉन वैली तो इसे और भी नीचा मानता है एक काल्पनिक लेग दाहेची कर्स गाइड टू दा गैलेक्सी में भी हमारे ग्रह की स्थापना को सेल्ज के खिलाप की परतिकिरिया के रूप में बनी हुई मानते हैं जब एक बड़ी आपता के समय मानवता को बचाने की आवशक्ता होती है तब जनसंक्या को तीन विशाल जहाजों में भरा जाता है विचारक, नेता और प्राप्ट करता एजहाज में बैठते हैं विक्रेता और सलाकार बी शिप पकड़ते हैं वैश्रमित और कारीगर सी शिप में बैठते हैं बी शिप को पहले चलाया जाता है और उसके सभी यात्रियों को आनंद प्राप्त होता है लेकिन सेल्ज वालों को यह पता नहीं होता कि वे एक जाल में फंस गए हैं A शिप और C शिप के लोगों ने यह सोचा कि B शिप के लोग बेकार थे इसलिए उन्होंने उनसे चुटकारा पाने की साजी सरची और यह B शिप ही था जो प्रत्वी पर उत्रा था इस वितरन का काल्पनिक दुनिया में कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन यह हमारे लिए महतो कून है हम वितरन के महतो को समझते हैं क्योंकि हम उसी चाहाज को A शिप और C शिप के लोगों के लिए मानते हैं जिने विक्रेता और अन्य विचोलियों का माना जाता है और हम यह भी जानते हैं कि एक अच्छे उत्पाद के निर्मान से वितरन परवा जादोई रूप से समान होना चाहिए सपनों की अउधारना का ख्शेत्र इसे सुरूप से सिलिकोन वैली में लोग परिये है जहां इंजिनियरों को बेचने के वज़ाए कूल स्टप बनाने की दिशा में बढ़ने को कहा जाता है लेकिन ग्रहाग सिर्प इसलिए नहीं आएंगे क्योंकि आप इसे बनाते हैं आपको तो बस इसे दिखने में बढ़िया बनाना है एक्सपर्ट बनाम सेल्जमेन यूएस विग्यापन उद्योग डेट सु अरब डालर का राश्ट्रिय राजसोवे कतर करता है और चैलाग से अधिक लोगों को रोजगार देता है सालाना 450 मिलियन डोलर के साथ अमेरिकी बिक्री उद्योग काफी बड़ा है जब वे सुनते हैं कि 3.2 मिलियन अमेरिकी बिक्री विवसाई में काम करते हैं तो अनुबव यदिकारियों को संदे होगा कि संख्या कहीं कम तो नहीं लेकिन इंजिनियरों को इसे समझने में परिशानी हो सकती है सिलिकोन वैली में एक्सपर्ट्स विग्यापन, विप्रन और विक्री पर संदे करते हैं क्योंकि वे सताही और तरकहिन लगते हैं लेकिन विग्यापन महत्वपूर्ण है क्योंकि यह काम करता है यह एक्सपर्ट्स के लिए भी और आपके लिए भी काम करता है आप सोच सकते हैं कि आप एक अपवाद हैं आपकी प्रात्मिक ताइं भिन है इसलिए विग्यापन के उलाने लोगों पर काम करता है सबसे इस पस्ट बिक्री पीचों का विरोध करना आसान है इसलिए हम अपने सुतंदर्ता के जूटे आतम विश्वास का मजा लेते हैं लेकिन विग्यापन आपको अभी उत्पात खरीदने के लिए मौजूद नहीं है यह है तो आपके दिमाग में सुक्षम इंप्रेशन एंबेड करने के लिए मौजूद है जो बाद में विक्री को चलाएगा जो कोई भी अपने आप पर अपने संभावित प्रवाव को स्विकार नहीं कर सकता है वह है अपने आपको दोगुना दोगा दे रहा है पारदर्शिता के लिए एकसपर्ड का उप्योग किया जाता है वह कंप्यूटर प्रोग्रामिंग जैसे तक्निकी कोशल में विशेशग्या बनकर अपने मुल्या को बनाते हैं इंजिनिरिन विशों में एक समाधान या तो काम करता है या यह फिफल हो जाता है आप किसी और के काम की तुलनात मत आसानी से मुल्याकन कर सकते हैं क्योंकि सताय की उपस्तिती ज़्यादा माईने नहीं रखती है वीकरे में इसके बिलकुल विपरित होता है आंतरिक वास्तविक्ता को बदले विना सताही वास्तविक्ताओं को बदलने के लिए एक आर्केस्टेटड अवियान है यह मूल रूप से बैमान नहीं होने पर इंजिनिर्यों को तुछ मानता है वे जानते हैं कि उनके अपने नोकरियां कठिन है इसलिए जब वे किसी ग्रहाक के साथ फोन पर हंसते हुए या दो गंटे के लंच जाने वाले विक्रेता लोगों को देखते हैं तो उन्हें संदे है कि कोई वास्तविक काम नहीं किया जा रहा है यदि कुछ भी हो तो लोग विज्ञान और इंजिनिर्न की सापेक्ष कठिनाईयों को अधिक महतव देते हैं क्योंकि उन ख्षेतरों की चुनोतियां स्पस्ट है क्या नर्स में सियाद है कि वो कैसे विक्री को आसान बनाने के लिए कड़ी मेहनत करती है विक्री चिपी हुई होती है सभी सेल्जमेन अभिनेता होते हैं उनकी प्रात्मिक प्रेरना है इमानदारी नहीं यही कारण है कि सेल्जमेन सब्द छुपा हो सकता है और वास्तों में वह कार डिलर हो लेकिन हम केवल अजीब स्पस्ट विक्रेता यानि बुरे लोगों के लिए नकारात्मक परतिक्रिया देते हैं बिक्री ख्रमता की एक विस्तरत सेंखला है नोसिखियों विसेसग्यों और मालिकों के बीच कई कर्मिकरन है यहां तक कि बिक्री ही सब कुछ है यदि आप किसी भी बड़ी सेल्स को नहीं जानते हैं तो एसा इसलिए नहीं है क्योंकि आपने उनका सामना नहीं किया है बलकि इसलिए कि उनकी कला सादे द्रिश्टी में चिपी हुई है टाम सायर अपने प्रोस के दोस्तों को उनके लिए बाड़ को सफेद करने के लिए राजी करने में कामियाब रहे एक कुशल कदम लेकिन उन्हें वास्तों में उनके काम करने के विशेशा दिकार के लिए बुगधान करने के लिए आश्वर्ष्ट करना एक बड़ा कदम था जबकि उसके दोस्त बुद्धिमान नहीं थे 1874 में ट्वेन ने लिखा था क्योंकि बहुत कुछ नहीं वगला है अभी ने की तरह चिपियोवी विक्री सबसे अच्छी तरह से काम करती है यह बताता है कि लगवग हर किसी के जिनके काम में वितरन सामिल है चाहे वे विक्री, विपनन या विग्यापन में है उनके पास नोपरी का सीर्षक है जिनका उन चीजों से कोई लेना देना नहीं है जो लोग विज्यापन बेशते हैं उन्हें अकाउंट आफिसर कहा जाता है जो लोग ग्राकों को बेशते हैं वे बिजनस डेवलेपमेंट में काम करते हैं जो लोग कम्पनियां बेशते हैं वे इन्वेस्टमेंट बेंकर होते हैं और जो लोग खुद को बेशते हैं उन्हें राजनेता का आ जाता है इन पुनर विचारों का एक कारण है कि जब हम बेचने जा रहे हैं तो हम में से कोई भी इसे याद नहीं रखना चाहता है हम चाहे अपने करियर में जो कुछ भी करें लेकिन सेल्स की एक शमता हमें सूपर स्टार से भी अलग करती है वोल स्ट्रीट में तक्नीकी विशे सग्यता की रक्षा करने वाले विशले सक के रूप में एक भरती शुरू हुई है लेकिन वास्तों में उसका अलगशा एक डील यहां तक कि विश्व जैला के प्रोपेसरों जो विद्वानों की उपलवदी से अधिकार का दावा करते हैं स्वें प्रमोटरों से इर्शा रखते हैं जिनकी अपने फिल्ड में मास्ट्री होती है इतिहास या अंग्रेजी के बारे में अकादमी की विचार नय केवल अप की मौलिक बोतिकी का एजेंडा और केंसर अनुसंदान के बविश्य के मार्ग भी प्रिर्णा के प्रिनाम है सबसे मौलिक कारण यह है कि व्यवसाइक लोग बिक्री के महतव को कम समझते हैं इसे गुपत रूप से संचालिक दुनिया में हर क्षेतर के हर स्तर पर छिपाने के लिए व्यवस्तित प्रियास होते हैं इंजिनियर्स ग्रेल एक इतना बड़ा उत्पाद है कि यह इसे खुद ही बेचता है लेकिन जो भी वास्तों में असली उत्पाद के बारे में यह कहता है कि उन्हें जूट बोलना चाहिए या तो वे ब्रमित हैं या वे कुछ एसा बेच रहे हैं जिनमें खुद से ही विरोदावाश हो रहा है पॉलर व्यापार क्लेंच चेतावनी देता है कि सबसे अच्छा उत्पाद हमेशा नहीं जीतता है अर्थ सास्त्री से पत्थ निर्वरता के लिए जिम्मेदार ठहराते हैं विशिष्ट कूनवत्ता परिस्तित से सोतंत्र विशिष्ट परिस्तितियों का निर्धारन कर सकते हैं कि कौन से उत्पादों को व्यापक रूप से अपनाने से आनंद मिलता है यह सच है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आज हम जिस ओपरेटिंग सिस्टम का उप्योब करते हैं और टाइप करने के लिए प्याविश्कार किया है तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उत्पाद कितना अच्छा है अगर आपने इसे बेचने के लिए एक प्रभावी तरीका नहीं खो जा है तो आपके पास एक बुरा व्यावसाय है उत्पाद को कैसे बेचें? सुपिरियर बिक्री और वितरन के द्वारा कोई भी प्रडेक्ट मोनिपली बना सकता है इसका उलट सत्य नहीं है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका उत्पाद कितना मजबूत है बले ही यह बढ़िया है और यह आजमाने के बाद तुर पूर्वक इस्ते हैं एक ग्रहाग के साथ आपके रिष्टे के दोरान ओशत कुल सुद्धलाम जो आप एक नया ग्रहाग बनाने के लिए खर्च की गई राशी से अधिक होना चाहिए आम तोर पर आपके उत्पाद की कीमत जितनी अधिक होगी उतना ही आपको बिक्री करन के लिए खर्च करना होगा और इशे खर्च करने के लिए इतनी ही अधिक समझधारी लगेगी वितरन वीडियों को बनाने के लिए इसे निरंतरता पूर्वक इस्तेमाल किया जा सकता है जटिल विक्री यदि आपकी ओसत विक्री साथ अंकों या उस से अधिक है तो प्रते आप जिसे एक साल में एक या दो बार विक्री करते हैं, फिर आपको आम तोर पर सेल्स के बाद उत्पाद को स्थापित करने और सेवा के दोरान उसका पालन करना होगा. ऐसा करना मुश्किल है लेकिन इस तरह की जटिल विक्री कुछ सबसे मुल्यवान उत्पादों को बेज मस्क ने नासा को स्पेस एक से एक नए डिजाइन किये गए जहाज के साथ हटाए गई अंतरिक शटल को बदलने के लिए अरब डोलर के अनुबंदों पर हस्ताक्सर करने के लिए राजी किया. राजनिती सामान्य रूप से तक्निकी चालाकी की रूप में बड़े सोदों म माइने रखती है. इसलिए यह आसान नहीं था. स्पेस एकस ज्यादातर कैलिफोर्निया में तीन जार से अधिक लोगों को रोजगार देता है. पारंपरिक यूएस एरो स्पेस उद्ध्योग पांच लाग से अधिक लोगों को रोजगार देता है. जो पूरे पचास राज केवल कुछ सोदों की आफशक्ता होती है. इसलिए एलन मस्क जैसे विक्रे ग्रांड मास्टर उस समय का उप्योग सबसे महतोगों दोगों पर द्यान के अंधिरित करने के लिए कर सकते हैं. और यहां तक की राजनितिक जड़तों को दूर करने के लिए भी कर सकते हैं. कॉंप्लेक्स विक्री तब सबसे अच्छा काम करती है जब आपके पास विक्रेता नहीं होते हैं. पलंटियर डेटा एनलेटिक्स कमपनी जो मैंने अपने लास्कूल के सहपाटी एलेक्स कार्ग के साथ सह स्थापित की है. अपने उतपात बेचने के लिए अलग से काम नह बैठक करते हैं. हमारे सोदे काकार एक मिलियन डॉलर से सो मिलियन डॉलर तक है. उस मुल्य विंदु पर CEO खरीदारों से बात करना चाहते हैं. बिक्री के वीपी नहीं. जटिल बिक्री मॉडल वाले व्यवसाइज सफल होते हैं. यदि वे एक दसक के दोराल सालाना 50% से 100% ब्रदिक प्रप्त करते हैं. वाइरल विकास के सपने देखने वाले किसी भी उद्दमी को यह धीमा लगेगा. जैसे की ग्राहाग बहतर उत्पाद को सपस्ट रूप से सीखते हैं. आप राजसों के दस गुना तक बढ़ने के उमीद कर सकते हैं. लेकिन यह लगबग कभी नहीं होता है. एक अच्छी इंटरप्राइजिस बिकरी रननिती छोटी शुरू होती है. जैसा की यह आउशक है. एक नया ग्राहाग आपके सबसे बड़े ग्राहाग बनने के लिए सहमत हो सकता है. लेकिन वे शायद ही कभी आपके द्वारा बेची गई चीजों के साथ प तो आप कभी भी बड़े सोदों की और बढ़ने का लंबा और विदिव्यत काम शुरू कर सकते हैं. व्यक्तिकत बिकरी अधिकतर बिकरी विशेश रूप से जटिल नहीं होती है. और सताकार सोदे दस अजार डोलर और एक लाख डोलर के बीच हो सकते हैं. और आम दोर पर ऐसे CEO को खुद बेजने की जरूरत नहीं होती है. यहां चुनोती किसी विशेश बिकरी को बनाने के बारे में नहीं है लेकिन एक प्रक्रिया कैसे स्थापित करें जिससे मामूली आकार की बिकरी टीम उतपाद को व्यापत ग्राहकों तक ले जा सके. 2008 में बॉक्स के पास क्लाउड में सुरक्षित रूप से और आसानी से डेटा को स्टोर करने का एक अच्छा तरीका था. लेकिन लोगों को पता नहीं था कि उन्हें ऐसी चीज़ की जरूरत है. क्लाउड कम्प्यूटिंग अभी तक लोगों की पहुंच में नहीं था. उस गर्मी में बॉक्स के तीसरे विक्रेता के रूप में बदलने में मदद करने के लिए हायर किया गया था. उन्होंने उप्योग करताओं के छोटे समों से शुरू किया जिसके पास एक फाइल शेयर करने की सबसे गंभीर समश्या थी. बॉक्स के पिक्री परतिनेदी ने कमपनी के प्रतेक ग्रहाक से संबंद स्ताफित किया. 2009 में बलेक ने स्टेनफोर्ड स्लीब क्लिनिक में एक छोटा सा बॉक्स अकाउंट बेचा जहां शोद करताओं को प्रियोगात्मक टेटा स्टोर करने के लिए एक आसाल सुरक्षिक तरीका चाहिए. आज विश्विद्याले अपने चात्रों और संकाई सदस्यों में से प्रतेक को स्टेनफोर्ड ब्रांडेड बॉक्स अकाउंट पर दान करता है और स्टेनफोर्ड होस्पिटल बॉक्स पर चलता है. यह है उद्दम के व्यापक समाधान पर विश्विद् प्रता मान लिया. इसके बजाई विक्तिगत बिक्री ने इसे एक अरब डॉलर का करोवर बना दिया. कभी-कभी उत्पाद ही एक परकार का वितरन होता है. जोक्टाग एक संस्तापक फंड पोर्टोलियो कमपनी है जो लोगों को चिकित सा नियुक्तियों को ओनलाइन ढू कुछ हजार डॉलर के ओस अताकार के सोदों के लिए जोक्डोक को बहुत सारे विक्रेताओं की जरूरत है. इतने सारे कि उनके पास आंतरिक भरती टीम है. वो भी कुछ नहीं करने के लिए. लेकिन डोक्टरों को व्यक्तिगत विक्री करना सिर्फ राजसों में नहीं आता है. नेटवर्क में डोक्टरों को जोड़कर विक्रेताओं और उबोगताओं के लिए व्यापक अधिक मुल्यवान बनाते हैं. हर महीने पांस मिलियन से अधिक लोग पहले से ही सेवा का उप्योग करते हैं और यदि यह अधिकांस वियावसाईयों को शामिल करने के लिए अपने नेटवर्क को स्केल करना जारी रख सकता है. तो यह यूएस स्वास्ते देखवाल उद्ध्योग के लिए एक मौलिक उप्योगिता बन जाएगा. डिस्टिबुशन डोल्डरम व्यक्तिकत बिक्री और पारंपर की विध्यापन के बीच एक डेड़ एरिया है. मान लें कि आप एक सोफ्टेर सेवा बनाते हैं जो सुईदा स्टोर मालिकों को उनकी सूची ट्रेक करने और ओर्डर करने में साहिता करता है. एक अजार डोलर केमत वाले उत्पाद के लिए छोटे व्यवसायों तक पहुँचने के लिए कोई अच्छा वितरन चैनल नहीं हो सकता ताकि वे इसे खरीद सके. यदि आपके पास बस्ट मुल्य परस्ताव हैं तो आप इसे ग्रहाकों को कैसे सुना सकते हैं? या तो एक संभावित ग्रहाक से बात करने के लिए वास्त्यों की व्यक्ति को भेजने के लिए संसादन नहीं होते हैं. यही कारण है कि बहुँच से चोटे और मद्यमाकार के व्यावसायों एसे उपकर्ण का उप्योग नहीं करते हैं, जिन का उप्योग बड़ी कंपनियों के ल उत्पादा है. विप्णन और विज्यापन तुलनात्मक रूप से कम कीमत वाले उत्पादों के लिए विप्णन और विज्यापन कारिये जिन में वाइरल वितरन की कोई विदी नहीं है केवल अपील है. प्रोक्टर एंड गेमल दर्वाजे से लेकर घरेलू कपड़े दो कमपनी को टेलिजन विज्यापनो प्रिंट कूपन का उत्पादन करना पड़ता है. समाचार पत्रों में और ध्यानाकरशित करने के लिए अपने उत्पाद बक से डिजाइन किये हैं. विज्यापन स्टार्टप के लिए भी काम कर सकता है लेकिन केवल तभी जब आपके ग अधी ग्रहन लागत और ग्रहा का जीवन मुल्य हर दूसरे वित्रन चैनल को असंभव बनाते हैं. ये कामर स्टार्टप आरबी पारकर पर विचार करें जो खुत्रा आईवेर वित्रकों को विक्री अनुमंद के बजाए ओनलाइन फैशनेबल चस्मा डिजाइन और प्रि जोड़े खरीदता है. कंपनी का सी एलवी कुछ सो डॉलर है. प्रते एक लेन देन पर व्यक्तिकत ध्यान देने के लिए यह बहुत कम है. लेकिन दूसरी योड बहुतिक उत्पात सोदे वास्तों में वाइरल नहीं होते हैं. विज्यापन चलाकर और क्वेर की टीवी बहतर कम महेंगी पेश कश करने में सक्षम है. कंपनी स्पस्ट रूप से अपनी वेब साइट पर बताती है कि टीवी एक बड़ा मेगा फोन है. और जब आपके वल नई ग्रहक को प्राप्त करने के लिए दरजनों डॉलर खर्च कर सकते हैं तो आपको सबसे बड़ा मेगा पोन चाहिए जो आपको मिल सकता है. प्रते कुदमी एक इरशा पहचानने योग्य विग्यापन अभियान लेकिन स्टार्ट अप को सबसे यादगार टीवी स्पोर्ट या सबसे विश्दरस्त पी यार स्टेंट पर रखने के लिए अंतहीन प्रतियोगता में बड़ी कमप हमारे यादिकारिक प्रवक्ता बनने के लिए स्टार्ट रेक पर स्केटी खेला. जब हमने पाम पिलोट के लिए अपना पहला सौप्टेयर जारी किया तो हमने पत्रकारों के कारकर में अमंत्रित किया जहां वे जेम्स की इस अमर लाइन को पढ़ सकते थे. मैं अपने अपना को कवर करने के लिए आई थे. वे प्रभावित नहीं हुए थे. हम सभी निरुचाई थे. इसलिए हमने सोचा कि स्कोटी मुख्य अभियंता कप्तान क्रिक की तुलना में अधिक आधिकार के साथ वो बोगताओं से बात कर सकते थे. हम गलत थे. जब प्रिंसलाइन विलियम शत्रन टीवी स्पोर्ट की एक प्रशिद सरंकला में उनके लिए काम किया. लेकिन तब तक प्रिंसलाइन एक प्रमुख खिलाडी था. शुरुवाती चरण में स्टार्ट अप बड़ी कमपनियों के विग्यापन बचट से मेल नहीं खा सकता है. वाइरल मार्केटिंग एक उतबात तब वाइरल होता है जब इसकी मूल का रेक्षमता वो बोगताओं को अपने दोस्तों को उप्योग करता बनने के लिए आमंतरित करने के लिए प्रोचसाहित करती है. इस प्रकार फेस्बुक और पेपाल दोनों तेजी से बढ़े हर बार कोई दोस्त दूसरे को साजा करता है या बुगतान करता है वे वास्त्वे क्रूप से नेटवर्क में अधिक से अधिक लोगों को आमंतरित करते हैं यह सिर्प रास्ता नहीं है यह तेज भी है यदि हर नया उप्योग करता एक से अधिक अतिरित उप्योग करता की और जाते हैं तो आप गातिय व्रदी की स्रंखला प्रतिकरिया प्राप्त कर सकते हैं आधर्स वाइरल पोश जितना संभव हो उतना तेज होना चाहिए मनोरंजक यूट्यूब वीडियो या इंटरनेट के पास लाकों विचार बहुत जल्दी खोजे जाते हैं क्योंकि वे बेहत कम समय में कोच सकते हैं क्योंकि वे उनके पास हैं जिने वे आपको बताते हैं लोग बिल्ली के बच्चे को देखते हैं वार्म महसूस करते हैं और अपने दोस्त को फोरवड करते हैं पेपाल में हमारा प हुआ हलांकि लोगों को सीधे साइन अप करने के लिए बुगदान करके और फिर मित्रों को रेफरल करने के लिए उन्हें अधिक बुगदान करके हमने ऐसाधान ब्रदी हासिल की। इस रर्निटी में हमें प्रती ग्राहक 20 डॉलर खर्चाया लेकिन इससे दैनिक विकास में 7% की व्रदी हुई जिसका आर्थ है कि हमारा उपयोग करता आधार लगवग 10 दिनों में दोगुना हो चुका था चार या पांच महीनों बाद हमारे पास सैंक्डों हजारों उपयोग करता थे और हमारे ग्राहक अधिक रण लागत से काफी कम फीज के साथ धन पाने की सेवा प्राप्त करके एक माहन कंपनी बनाने का एक वेवारिय अवसर था वाइरल क्षमता वाले बाजार के सबसे महतवपूर्ण खंड पर हावी होने वाला कोई भी व्यक्ती पूरे बाजार में आखिरी प्रेरक होगा पेपाल में हम अधिक उप्योग करताओं को शामिल नहीं करना चाहते थे हम पहले सबसे मुल्यवान उप्योग करताओं को प्राप्ट करना चाहते थे एमेल आदारित बुगतानों में सबसे स्पष्ट बाजार अब भी लाकों परवासी वेस्टन यूनियन और वायर का उप्योग करके अपने परिवारों को डॉलर बेज रहे थे हमारे उत्पाद ने इसे इतना आसान बना दिया लेकिन फिर भी लेन दिन बहुत कम थे हमें एबे की निलामी बाजार के माद्यम से ओनलाइन सामान बेशने वाले पेशेवर विक्रेताओं ने इबे पाउर सेलर्स में एक सेग्मेंट के साथ एक छोटे से उच बाजार की अफशक्ता थी जिनकी संक्या केवल बीस अजार थी अधिकांस में कई निलामी होती थी और उन्होंने लगबग उतना ही खरीदा जितना उन्होंने बेचा इसका मतलब मुगदान की निरंतर धारा थी और क्योंकि बुगदान की समश्या का इबे का अपना समाधान जबरदस्थ था इसलिए ये व्यापारी बेहद उच्छा ही थे और प्रारंभिक परियोग के बाद ही इसे अपनाने वाले थे एक बार पेपाल इस सेगमेट पर हवी हो गया और इबे के लिए बुगदान मंच बन गया तो इबे पर कोई और पकड़ नहीं बना पाया था किसी भी व्यावसाई के लिए इन वीडियो में से एक दूसरे की तुलना में कहीं अधिक शक्तिशाली होने की संभावना है वीतरण अपने आपके एक पावर कानून का पालन करता है यह ज़्यादातर उद्मियों के लिए सहज ग्यान है जो मानते हैं कि इससे भी अधिक हो सकता है लेकिन कुछ विक्रेता लोगों को रोजगार, कुछ पत्री का विग्यापन और उत्पाद की वाईरल कार्यक्षमता को विचार करने वे जोडने पर प्रियास करें लेकिन यह काम नहीं करता है अधिकांस व्याउसायों को काम करने के लिए सुन्य वित्रन चैनल मिलते हैं खराब उत्पाद की वज़ाए, खराब विक्री, विफलता का सबसे आम कारण है यदि आप काम करने के लिए सिर्फ एक वित्रन चैनल बना सकते हैं तो आपके पास एक अच्छा व्यावसाय है, यदि आप एक साथ कई के लिए प्रयास करते हैं, तो आप स्माप्त हो जाएंगे। गैर ग्राहकों को बेचना आपकी कमपनी को अपने उत्पाद से अधिक बेचने की जरूरत हैं, आपको अपनी कमपनी को करमचारियों और निवेशकों को भी बेचना होगा, जूट का एक मानो संसादन संसक्रण है कि महान उत्पाद ही बिखते हैं, यह कमपनी इतनी अच्छी है कि लोग इसमें शामिल होने के लिए प्रयास करेंगे, और एक धन उगाने वाला संसक्रण भी है, यह कमपनी इतनी महान है कि निवेशक, निवेश करने के लिए हमारे दरवाजे को टकर मारेंगे, मीडिया में अपनी कमपनी को बेचना, हर किसी को बेचने का एक आवशक हिस्सा है, जो सहस्ता से म देखा करने की कोशिश करने की गलती करते हैं, लेकिन जैसे ही आप लोगों को कभी भी किसी भी वित्रण रननिती के बिना अपने स्पस्ट गुनों पर बेहतर उत्पात खरीदने की उमीद नहीं कर सकते, आपको कभी यह नहीं मानना चाहिए कि लोग सारोजनिक संबन रनन के बिना अपनी कंपनी की प्रसंसा करेंगे, यहां तक कि यदि आपके विसेश उत्पात को ग्रहकों को प्राप्त करने के लिए मीडिया एक्स्पोजर की आफशक्ता नहीं है, आपके पास वाइरल वित्रण रननिती है, जो प्रेस निवेशकों और करमचारियों को क्या पाता है या उसे क्या नहीं मिलता है, तो यह आपकी कंपनी की सबलता के लिए महतोपूर्ण होगा, हर कोई बेच रहा है, एक्सपर्ट्स चाते हैं कि वित्रण को अंदेखा किया जा सके और सेल्जमें दूसरे ग्रह पर चले जाएं, हम सभी विश्वास करना चाते है कि हम अपने दिमाग कंट्रोल में रखें, ताकि विक्री हमारे उपर असर नहीं कर सके, लेकिन यह सच नहीं है, हर किसी के पास बेचने के लिए एक उत्पाद है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप एक करमचारी, संस्थापक या निवेशक हैं या नहीं, यह सच है, बले ही आपकी कंपनी में, केवल आप और आपके कंप्यूटर शामिल हो, चारों और देखो, यदि आप कोई विक्रेता नहीं देख रहे हैं, तो आप ही एक विक्रेता है, धन्यवाद, हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम, आईए चलते हैं अध्याइब बारा की ओर, आपका अध्याइब बारा, मनुष्य और मसीन, हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम, चितने परिपकवत इंडस्ट्रीज हो गई है, सुचना प्रोधोगी की उतनी ही तेजी से बढ़ी है, और अब यह तकनिक के समानार्थी बन गई है, आज डेड करोड से अधिक लोग, जेव के आक के उपकरनों का उप्योग कर, दुनिया के ग्यान तक तुरंट पहुंच कर उसका अनन्द लेते हैं, आज के स्मार्ट फोन में से, प्रतेक में, कंप्यूटरों की तुलना में, हजारों गुना अधिक प्रोसेसिंग पावर है, जिन से चंदर मां पर बैठे, अंतरिक सियात को निर्देशित किया जा सकता है, यदि लोव आफ मूर इसी तरहतेजी से चलता रहा, तो आने वाले कल के कंप्यूटर और भी शक्तिशादी होंगे, कंप्यूटरों में पहले से ही उन गतिवीदियों में बहतर प्रदर्शन करने की प्रयाप्त शक्ति है, जो हम विशिस् केरी कास्परों को हराया, जियो पारडी के सबसे अच्छे प्रतितरंदी केन जेनिंस, 2011 में आईवियन के वाटसप से हरे, और गूगल की सेल्फ ड्राइविंग कारें पहले से ही कैलिफोर्निया की सडकों पर है, डेल एरन हाट जूनियर पहले से ही डरे हुए है, वैसे भी सेल्फ ड्राइविंग कार बेरोजगारी की अगली लहर को ला सकती है, हर कोई कम्प्यूटर के भविशय में और अधिक करने की अपेक्षा करता है, इसमें और भी सीक्रेट्स मुझूद हैं, आज से 30 साल बाद क्या लोगों के पास पुस करने के लिए भी बचेगा, सोफ् वी सी, हेंडी केसलर लगबग आलसे की तरह बताते हैं कि उत्पादक्ता बनाने का सबसे अच्छा तरीका लोगों को चुटकारा दिलाने का है, और फोरुज पतरीका ने पाठकों से पूछा कि क्या एक मशीन आपको बदल देगी, भविश्यवादी इसका उत्तर हा में मह हैसूस कर रहे हैं, लूडी साइट्स इस बारे में बहुत चिंतित हैं कि इसे बदलने की बजाए वे नई तकनीका निर्माण ही त्वंद कर देंगे, कोई भी पक्ष इस आधार पर सवाल नहीं करता कि बहतर कंप्यूटर मानव सर्मिकों को जरूरी रूप से बदल देगा लेकिन वह आधार गलत है, कंप्यूटर मनुश्यों के लिए जरूरी है, विकल्प नहीं, आने वाले दस्कों के सबसे महतवपून व्यवसाई, उन उदमियों द्वारा बनाई जाएंगे, जो उन्हें ऐ प्रसलित बनाने की बजाए, लोगों को सशक्त करना चाहेंगे विकल्प बनाम पूरक पंद्रह साल पहले, अमेरिकी मजदूर, सस्ते मेक्सिकन मजदूरों के विकल्पों से पर्तिश परदा के बारे में चिंतित थे, अब यह समझ में आया, कि इनसान वास्तों में एक दूसरे के लिए विकल्प हो सकते हैं आज लोग सोचते हैं, कि वे रास पैरियोड की विशाल द्वने को एक बार फिर सुन सकते हैं, लेकिन वे इसे टिजवाना के कट्रेट कारखनों के बज़ाएं, टेकसास में कहीं सरवर फिल्प में इसे पाते हैं अमेरिकियों को निकट भविशय में प्रोधोगिकी से डर हैं, क्योंकि वे इसे निकटतम वैस्वी करण की पुन्रावर्दी के रूप में देखते हैं लेकिन हालात बहुत अलग हैं, लोग नोकरियों और संसादनों के लिए परतिस परदा करते हैं, कम्प्यूटर परतिस परदा नहीं करते हैं वैस्वी करण मतलब विखल्ब जब पेरों ने विदेशी परतिस परदा के बारे में चेतावनी दी तो जार्ज डवलू बुश और बिल क्लेंटर दोनों ने मुक्त व्यापार के सू समचार का परसार किया क्योंकि प्रतेट व्यक्ति के पास कुछ विशेश नोकरी के सापेक्ष ताकत होती है सिधान्त रूप में अर्थ व्यवस्ता जब अधिकतन कमाती है जब लोग अपने फाइदों के अनुसार विशे सग्य होते हैं और फिर व्यापार करते हैं व्यवारिक रूप से यह स्पस्ट नहीं है कि कम शर्मिकों के लिए मुक्त व्यापार कितना अच्छा काम करता है तुल्नात्मक लाब में बड़ी वी संगती होने पर व्यापार से सबसे बड़ा लाब होता है लेकिन मजदूरों की वैस्विक आपूर्ती बेहद कम मजदूरी पर दोहराओ वाले कारियों को करने को मजदूर होते हैं लोग सर्मिकों की आपूर्ती करने के लिए परतिस्परदा नहीं करते हैं वे एक ही संसादन की मांग करते हैं जबकि अमेरिकी उपोगताओं को चीन के सस्ते खिलोने और वस्त्रों को खरीदने से पाइदा हुआ है उन्हें लाखों चीनी मोटर चालकों द्वारा वांचित गैसोलिन के लिए उच कीमतों का बुगदान करना पड़ा है चाहे लोग सेंड येगो में, संगाई या फिस्ट एकोस में शार्क फिन खाते हैं सभी को बोजन की जरूरत हैं और सभी को घर की आपशकता है लेकिन इच्छा निवा पर नहीं रुपती, लोग वैस्विकर्ण जारी रखने के लिए और अधिक मांग करते हैं अब लाखों चीनी की सान, अंततय, मुनियादी कैलोरी की सुरक्षित आपूर्ती का अनंद ले सकते हैं वे चाहते हैं कि उन में से अधिक तर सिर्फ आदाज के बजाए सुर का मास मांगे इच्छा का विस्तार सिर्श पर है और यह स्वस्ट है सभी वर्गों में क्रिस्टिल से रूस के प्योंग यांग तक एक ही स्वाद होता है टेक्नोलोजी का मतलब पूरक्ताब अब मानो सर्मिकों की परतिस परदा के बजाए कम्प्यूटर से परतिस परदा की संभावना के बारे में सोचें आपूर्ती पक्ष पर कम्प्यूटर एक दूसरे से भिन होते है लोगों की तुलना में कहीं अधिक अलग होते है पूरुष और मशीन मौलिक रूप से अलगलग होते हैं हम जटल परिस्थित्यों में योजना बनाते हैं और नेरने लेते हैं हम बारी मात्रा में डेटा याद रखने में कमजोर होते हैं कम्प्यूटर इसके बिल्कुल वीकृत है वे कुशल डेटा प्रोसेसिंग पर कारे करते हैं लेकिन वे बन्यादी नेरने लेने के लिए कमजोर होते हैं जो कि किसी भी मानों के लिए आसान होगा इस भीनिता के पैमाने को समझने के लिए गूगल के कम्प्यूटर के लिए मानों परतिस्थापन परियोजना पर विचार करें 2012 में यूट्यूब वीडियो के 10 मिलियन थमनेल स्कैन करने के बाद उनके सूपर कम्प्यूटरों में से एक ने यह बताया कि इसने पिचेतर परतिसत सटीकता के साथ बिल्ली की पहचान करना सीख लिया है क्या आप इससे प्रभावित हुए बिल्कुल नहीं क्योंकि चार वर्षिय बच्चा भी इसे निर्दोस तरीके से कर सकता है जब एक सस्ता लेक्टोब कुछ कारियों में सबसे बुद्धिमान गणितग्यों को डरा सकता है लेकिन 16,000 सीपियों वाले सूपर कंप्यूटर्स किसी बच्चे को हरा नहीं सकता है तो आप बता सकते हैं कि इनसान और कंप्यूटर एक दूसरे से ज़्यादा शक्तिसाली नहीं है पेसपस्ट रूप से अलग है मनुश्य और मसीन के बीच के अंतर का मतलब है कि कंप्यूटर से काम करने के लाब अन्य लोगों के साथ व्यापार के लाब से कहीं अधिक है हम पसुदन या लेंप्स के साथ व्यापार करने की वजाए कम्प्यूटर के साथ प्यापार नहीं करते हैं और यही बात है कि कम्प्यूटर उपकरण है प्रतिद्वन्दी नहीं मांग पक्स पर मतवेद भी गहरे हैं और जोगिक देशों में लोगों के विगरिट कम्प्यूटर कैप भेराट में अधिक शांदार भोजन या बीच फरंट वीला के लिए उत्सुत नहीं है उन्हें केवल बिजली की मामूली मातरा की आफशक्ता होती है और वे जारा स्मार्ट भी नहीं दिखना चाते हैं जब हम समश्याओं को हल करने में मदद के लिए नई कम्प्यूटर तकनीक तैयार करते हैं तो हमें संसादनों के लिए परतिस फर्दा किये बिना एक अतिस हमेदन सिल व्यापार भागिधार के सभी दक्षता लाब मिलते हैं उचित रूप से समझ में आया है कि एक वैश्वी करन दुनिया में परतिस फर्दा से पसने के लिए टेकनोलोजी एक तरीका है जैसे जैसे कंप्यूटर अधिक से अधिक सक्तिसाली हो जाते हैं वे मनुश्यों के लिए विकल्प नहीं होंगे वे उनके पूरक होंगे पूरक व्यावसाई कंप्यूटर और मनुश्यों के बीच उरुकता सिर्फ एक मैक्रो स्केल तत्या नहीं है यह एक महान व्यावसाई बनाने का भी मार्ग है मुझे पेपाल में मेरे अनुल से यह समझ में आया कि साल 2000 के मद्धे में हम डोट कॉम दुरुगर्णा में बच गए थे और हम तेजी से बढ़ रहे थे लेकिन हमें एक बड़ी समझ्या का सामना करना पड़ा हम हर महीने क्रेडिट कार्डों का दरी से 10 मिलियन डोलर से ज़्यादा खो रहे थे चुकि हम प्रति मिनट सेंकडों या हजारों लेंदेन कर रहे थे इसलिए हम संभावते प्रतेक की समिक्षा नहीं कर सके कोई भी मानुगुणवत्ता नियंदरन तेम इतना फास्ट काम नहीं कर सकती थी हमने इंजिनीरों के समूगों समाधान को ओटोमेटिक करने की कोशिस करने के लिए कहा सबसे पहले मैक्स लेविनिन ने तोखादरी को पकड़ने के लिए गणित्तग्यों की एक विसिस्ट टीम को इकठा किया फिर हमने जो कोश जाना और समझा उसे रियल टाइम में ओटोमेटिक रूप से फरजी लेंदेन को पहचानने और रद करने के लिए एक सोफ्ट्वेर बनाया लेकिन यह जल्दी ही सपस्ट हो गया कि यह द्रिष्टी कौन काम नहीं करेगा एक या दो घंटे बाद चोरों ने हमारी रननेती को पकड़ लिया और बदल दिया हम एक जाने अंजाने दुस्मन से निपड रहे थे और हमारा सोफ्ट्वेर उन्हें पकड़ने में अनुकूल नहीं था दोखा धरीके इस अनुकूली उत्पिडन में हमारे ऑटोमेटिक पहचान अलगोरिधम को बेफूप बना दिया लेकिन हमने पाया कि उन्होंने हमारे मानव इसलेस्कों को आसानी से मुक नहीं बनाया तो मैक्स और उसके इंजिनियर एक हाइबरिड दिश्टिकों से इस सोफ्ट्वेर को फिर से लिखते हैं कम्प्यूटर एक अच्छी तरह से डिजाइन किये गए उपयोग करता इंटरफेस पर सबसे संदीग दिलेन देन को अंकित करेगा और मानव ओपरेटर अंतिम्स विकारियता को उनकी वैदता के रूप में तयार करेंगे इस हाइब्रेट सिस्टम के लिए धन्यवाद हमने रूसी दोखादरी के बाद इसे इगोर नाम दिया जिसने अभी तक हमला नहीं किया हम उसे भी रोप पाएंगे हमने 2002 की पहली ती माही में हमने अपना पहला त्री मासित मुनाफ़ा पतल दिया FBI ने हमसे पूछा कि क्या हम उन्हें वितिय अपराद का पता लगाने में मदद के लिए इगोर का उपियोग करने देंगे और मैक्स सचमुद दावा करने में सक्षम था कि वह अंडर इंटरनेट शेल कोहुंग था इस तरह के मैन मशिन सिंबायोसिस ने पेपाल को व्यावसाई में रहने में सक्षम बनाया जिसने बदले में हजारों चोटे व्यावसाईों को इंटरनेट पर पढ़ने के लिए आवशक बुद्दान स्विकार करने में सक्षम बनाया मैंन मसिन जमारान के विना इस में से कोई भी संबव नहीं था भले ये अधिकांस लोग इसे कभी देख नहीं पाई थे या इसके बारे में कभी सुनेंगे भी 2002 में पेपाल बेजने के बार मैंने इस बारे में सोचना जारी रखा यदि मनुश्य और कंप्यूटर आके ले ही नाटकिये रूप से बेहतर परिणाम प्राप्त कर सकते तो इस मूल सी दान्त पर अन्य मुल्य अवान्य अवसाई कैसे बनाई जा सकते हैं अगले साल मैंने एक नए स्टार्ट अप विचार पर एक पुराने इंजिनियर स्टैन्फोर्ड सहभाटी, एलेक्स कारप को और एक सौफ़वेर इंजिनियर स्टिफन कोहिन से बातचित कर तयार किया हम आंतकवादी नेटवर्क और वित्य दोकादरी की पहचान के लिए पेपाल की सुरक्षा परनाली से मानों कम्प्यूटर हाइबरिड धिस्टिकोन का उप्योग करेंगे हम पहले से ही जानते थे कि ABI हमें दिल्सश्वी ले रहा था और 2004 में हमने एक सौफ़वेर कंपनी पलंटियर की स्थापना की जो लोगों को जानकारी के अलग-अलग स्त्रोतों से आंत्रिक जानकारी निकालने में मदद करती है कम्पनी 2004 में एक बिलियन डॉलर की बिकरी बुक करने के ट्रैक्टर है और फॉर्म्स ने ओसमा बिन लादेन को डूमने में सरकार की मदद करने में अपनी अपवाब उमिका के लिए पलंटियर के सोफ्टियर को हत्यारा एप कहा है हमारे पास उस ओपरेशन से सांजा करने के लिए कोई विवरण नहीं है लेकिन हम कह सकते हैं कि ने तो मानोग खोपिया तंत्र और ने ही कम्प्यूटर अकेले हमें सुरक्षित मनाएंगे अमेरिका की दो सबसे बड़ी जासुस एजेंसिया वीप्रित रिष्टिकोन अपनाती है केंद्रिये खोपिया एजेंसी उन जासुसों द्वारा संचालित होती है जो मनुष्यों को विसे साधिकार देते है राष्टिय शुरक्षा एजेंसी उन जनरलों द्वारा संचालित होती है जो कम्प्यूटर को प्रात्मिक्ता देते हैं CIE विशलेसकों को इतने शोर से गुजरना पड़ता है कि सबसे गंभीर खत्रों की पहचान करना बहुत मुश्किल है NSA कम्प्यूटर बड़ी मात्रा में डेटा संसाधित कर सकते हैं लेकिन अकेले मशीने अधिकरत रूप से निर्धारित नहीं कर सकती है कोई आंतगवादी कारेवाई कर रहा है या नहीं पलंठियर का उदेश्य इन विरोधी पूर्वागरों को पार करना है इसका सोफ्वेर उस डेटा का विशलेशन करता है जिसे सरकार फीड करती है यमन में कट्रपंति क्लियरिक्स के फोन रिकोर्ड या आंतगवादी सेल गतिवीदी से जुटी बैंक खातों उधारन के लिए और एक परशिक्षित विशलेशक की समिख्षा के लिए संदीक्त गतिविद्यों को फ्लैक करता है आंतगवादियों को डूमने में मदद के अलावा पलंतियर के सोप्टोयर का उप्योग करने वाले विशलेशक यह अनुमान लगाने में सक्षम हुए है कि अफगानिस्तान में विद्रोयों ने E.E.D. कब लगाया था हाई परुपाय, चाइल्ड पॉर्नोग्राफी, वैदेव या पार मामलों पर मुगदमा चलाया बोजन संबन्दी बीमारी के परकोप से लड़ने में रोग नियंतर और रोगताम के केंद्रों का समर्थन किया और उन्नत दोकादरी का पता लगाने के मात्यम से सालाना वानेजिक बैंकों और सरकार के लाखों डोलर बचाई उन्नत सोप्टेर ने इसे संबव बनाया लेकिन इसके साथ मानव विशलेश कों अभी योजकों वैज्यानिकों और वित्ये पेशेवर भी अधिक मेहत्वपोन थे जिनकी सक्रिये सहब आगीता के बिना सोप्टेर बेकार था सोचें कि पेशेवर आज अपने नोक्रियों में क्या करते हैं वकीलों को कई अलगलग तरीकों से कांटेदार समश्याओं के समवाधान को स्पस्ट करने में सक्षम होना चाहिए जिकित्सकों को गैर विशिसग्य रोगियों को समवाध करने की ख्षमता के साथ नैदानिक समझ से अपनाने की अवशक्ता है और अच्छे सिक्षक सिर्फ अपने विशों में विशिसग्य नहीं है उन्हें यह भी समझना चाहिए कि विभिन व्यक्तियों के हीतों और सिखाने की सैलियों को वे उनके निर्देश को कैसे तयार किया जाए कंप्यूटर इन कारियों में से कुछ करने में सक्षम हो सकते हैं लेकिन वे उन्हें प्रवावी डंग से संयोजित नहीं कर सकते कानून, चिकित्सा और सिख्षा में बेतर तकनीक पेशवरों को परतिस्थापित नहीं करेंगी यह उन्हें और भी करने की अनुम्ति देगा लिंक डन ने भरती करने वालों के लिए बिल्कुल ऐसा किया है जब 2003 में लिंक डन की स्थापना होई तो उन्होंने राहत की आवशकता में अलग दर्द बिंदू खोजने के लिए भरती करने वालों को मतदान नहीं किया और उन्होंने सौफ्ट्वेयर बनाने की कोशिस नहीं की जो भरती करताओं को पूरी तरह से बदल देगा भरती भाग जासुसी कारिया और भाग विक्री है आपको आवेदकों के इतिहास की जांच करना उनके उद्दिश्यों और संगतता का आंगलन करना है और सबसे अधिक आशाजनक लोगों को आप से जुगने के लिए राजी करना है कम्प्यूटर के साथ उन सभी कारियों को परभावी डंग से बदलना है संबाव होगा इसके बजाए लिंक डंग ने यह बदलने के लिए तयार किया कि भरती करने वालों ने अपनी नोक्रिया कैसे की आज 97% से अधिक भरती करता लिंक डंग का उप्योग करते हैं और सत्रोत नोक्री उमिदवारों को इसकी 36 साली खोज और फिल्ट्रिंग कारियक्षमता का उप्योग करते हैं और नेटवर्क सेंख्डों लाख पेशवरों के लिए भी मुल्य बनाता है जो अपने नीजी ब्रांड को प्रबंदन करने के लिए इसका उप्योग करते हैं अगर लिंक डंग डंग तकनीक के साथ भरती करने वालों को बस बदलने की कोशिस नहीं की होती तो आज उनके पास कोई वेबसाई नहीं होता कंप्यूटर विग्यान की विचारदारा इतने सारे लोग पुर्वक्ता की शक्ते को क्यों नहीं पहचान सकते यह स्कूल में शुरू होता है सोफ्वेर एंजिनियर उन परियोजनों उपर काम करते हैं जो मानव परियासों को परतिस्थापित करते हैं क्योंकि यही वह है जो उन्हें करने के लिए परसिख्षेद किया जाता है अकादमिक विचेश शोध के माद्यम से अपनी परतिस्था करते हैं उनका प्रात्मिक लक्षै कागजात प्रकाषित करना है और प्रकाशन का अर्थ किसी विशेश अनुशाशन के सिमाओं का सम्मान करना है कम्प्यूटर विग्यानिकों के लिए इसका मतलब है कि मालोक शम्ताओं को विशेश कारियों में कम करना जिसे कंप्यूटर एक-एक करके जीतने के लिए परशिक्षित किया जा सकता है आज कंप्यूटर विग्यान में सबसे आधुनिक शेत्रों को देखें शब्द मशीन लगने परतिस्तापन के इमेजरी को उजागर करता है और इसके बूस्टर मानते हैं कि कंप्यूटर को लगपक कोई कारिये करने के लिए सिखाया जा सकता है जब तक कि हम उन्हें परियाप्त पर्शिक्षन डेटाप फीड देंगे नेट्फलिक्स या एमेजरी के किसी भी उप्योग करता ने मशीन सीखने के परिणामों का अनुवग किया है दोनों कमपनियां आपके देखने और खरीद इतिहास के आधार पर उत्पादों की अलुसंसा करने के लिए इलगरीदम का उप्योग करती है उन्हें अधिक डेटा फीड दें और सिभारी से हमेशा बेहतर हो जाएंगी गूगल अनुवग उसी तरह काम करता है जो असी भासाओं में से किसी एक में किसी ने किसी परकार की सेवा योग्य अनुवग परदान करता है क्योंकि सोफ्ट्वेर मानव भासा को समझता है लेकिन इसके टेक्स के विशाल बंडार के शांकिकिय विसलेशन के माद्यम से पैटर्न निकाले है अन्य बजवर्ड जो परतिस्तापन की और पूरुवा ग्राइका परतीक है बड़ा डेटा है आज की कंपनियों के डेटा के लिए एक लाल सा भूक है गलती से यह मानते हुए कि अधिक डेटा हमेशा अधिक मुल्यवान होता है लेकिन बड़ा डेटा आम तोर पर गुंगा डेटा होता है कंप्यूटर एसे पैटर्न जून सकते हैं जो मनुष्यों को आकरशित करते हैं लेकिन वे नहीं जालते कि विविन स्रोतों से पैटर्न की तुलना कैसे करें या जटिल व्यभारों की व्याख्या कैसे करें क्रिया शेल अंतरद्रश्टी केवल मानव विश्लेशक या सामानी क्रत्रिम वुद्धी की तरह हो सकती है जो केवल विज्ञान कता में मुझूद है हम केवल बड़े डेटा से उच्छाइट हुए हैं क्योंकि हम प्रोदोगी की का बैस्तार करते हैं हम अकेले कंप्यूटरों द्वारा हासिल की गए चोटी सी चीजों से प्रभावित हैं लेकिन हम उरत्ता की बड़ी उपलदियों को अंदेखा करते हैं क्योंकि मानव योगदान उन्हें कम एनेटिक बनाता है वाटसन, डेपलू, और हमेशा बहतर मशिन बनाने के लिए एलिगोरिदम काफी कूल है लेकिन भविश्य में सबसे मुल्यवान कंपनिया यह नहीं पूछेंगे कि अकेले कंप्यूटरों के साथ क्या समच्चाइं हल की जा सकती हैं इसके बजाई वे पूछेंगे कंप्यूटर कैसे मनुश्यों को कथोर समच्चाओं का समाधान करने में मदद कर सकते हैं स्मार्ट कंप्यूटर मित्रिया शत्रू कंप्यूटर का भविश्य अनिवालिया रूप से अज्याद से भरा है सीरी और वाटसन जैसे चीजों के हार्बिंगर्स के रूप में कभी-कभी स्मार्ट, एंड्रामोर्फिडाइज रोबोट बुद्धिमानी को देखने के लिए अभ्यस्त हो गया है एक बार अगर कंप्यूटरों को हमसे सवाल पूछना पड़े तो वो शायद ये पूछेंगे कि उन्हें हमारे लिए क्यों रहना चाहिए इस परतिस्थ अपनवादी सोच के लिए तार्किक इंटेलिजेंस को मजबूद AI कहा जाता है कंप्यूटर जो हर महतवपूर्ण आयाम पर मनुश्यों के द्वारा गहन करते है बेशक रूड़ी साइट्स इस संभावना से ड़ते हैं यह भविश्य वाजियों को थोड़ा ऐस हैज बनाता है यह स्पस्ट नहीं है कि मजबूद AI मानवता को बचाएगा या इसे नश्ट कर देगा या नहीं टेक्नोलोजी परकरती पर हमारी निपूंता बढ़ाने और हमारे जीवन में मोकों की भूमिका को कम करने के लिए माना जाता है मानव से अधिक कम्प्यूटरों का निर्माण वास्तों में एक परतिशोत ला सकता है मजबूत AI एक प्रभांडियल लोटरी टिकट की तरह है अगर हम जीतते हैं तो हमें यूटोपिया मिलती है अगर हम हार जाते हैं तो स्काई नेट में हमें अस्तितों से बाहर कर दिया जाता है लेकिन बले ही मजबूत AI एक असंबव रहश्य की बजाए वास्त्विक संभावना है यह इतनी जल्दी नहीं होगा कम्प्यूटर द्वारा परतिस्तापन 22 स्ताप्दी की चिंता है दूर भविश्य के बारे में एनिश्चित कालिन भे हमें आज निश्चित योजना बनाने से नहीं रोग सकता लोडी साइट्स का दावा है कि हमें उन कम्प्यूटरों का निर्मान नहीं करना चाहिए चो किसी दिन लोगों को परतिस्तापित कर सकें क्रेजी वविश्य वादियों का तर्क है कि वे हमें चाहिए पारस्परिक रूप से अलग है लेकिन वे पौर्ण नहीं है आगे के दस्कों में लोगों के बीच एक बहतर दुनिया बनाने के लिए जगय है चुकि हमें कम्प्यूटर का उप्योग करने के नए तरीके मिलते हैं इसलिए वे पहले से ही काम करने वाले लोगों की तरह बहतर नहीं होंगे वे हमें एसा करने में मदद करेंगे जो पहले एकलपनिय था धन्यवाद हिंदी ओडियो बुक टोटकों आईए चलते हैं अध्यायत 13 की ओग, आपका दिन शुब हो अध्यायत 13 आशावादी रहें हिंदी ओडियो बुक टोटकों 21 स्ताफदी की शुरुवात में सभी सहमत थे कि अगला बड़ा व्यवसाई क्लीन टेकनोलोजी का था और यह होना भी चाहिए बीजिंग में धुआ इतना ज़्यादा पढ़ गया था कि लोग एक इमारत से दूसरी इमारत तक भी नहीं देख पा रहे थे यहां तक की सांस लेना भी स्वास्ते के प्रती जोखिम था बंगला देश के आशेनिक युक्त पानी के बारे में नियुयार्क टाइम्स ने इतिहास का सबसे ज़्यादा जहरिला पानी कहा था यूएस में इवान और कैटरेना तुपान को ग्लोबल वार्विंग से उत्पन होने वाले विनास के संदेश वाहक के रूप में देखा जा रहा था अलगोर ने हमें इन समश्याओं से उस तरह ततकालता और संकल्प के साथ निपटने का आगरे किया जैसे पहले भी युद्ध के लिए राष्टर संगठित होती रही थे दुनिया को क्लीन करने की तलाश शुरू हो चुकी थी उद्वियों ने तुरंत हजारों क्लीन टेक कंपनियों की शुरूआत की और निवेशकों ने उनमें पचास अरब डोलर से अधिक का निवेश किया लेकिन इसने काम नहीं किया एक स्वस्त ग्रह की बजाए हमें एक विशाल क्लीन टेक कचरा मिला सोलर इंडस्ट्री सबसे मशूर ग्रिन भूत साबित हुई अधिकांस क्लीन टेक कंपनिया इसी तरह के विनाश का रिखात में की ओर अग्रसर थी अकेले साल 2012 में 40 से अधिक सोर निर्माता व्यावसाय चोड़ चुके थे इन में से ज्यादातर इसी साल दिवालिया हुए थे वेकल्पिक उर्जा कंपनियों का अग्रनी सुचकांग क्रैश उनकी अप्षपिती को दरसाता है कलेंटेक क्यों विखल हुआ कंजर्वेटिव्स का मानना था कि वे पहले ही इसका जवाब जानते थे उनका मानना है कि जैसे ही ग्रीन उर्जा सरकार के लिए प्राथमिकता बन गई वैसे ही यह जहर बन गई लेकिन वास्तों में ग्रीन उर्जा बनाने के लिए अच्छे कारण मोजूद थे जो आज भी मोजूद है कलेंटेक के बारे में सच्चाई सरकार के विफलता से अधिक जटिलोर महतोपूर्ण है अधिकांस कलेंटेक कमपनिया धराशाई हो गई क्योंकि उन्होंने इन साथ प्रशनों में से एक को भी नहीं अपनाया था जिने हर व्यावसाई के लिए आउशक माना जाता है जो इस प्रकार से है पहला इंजिनिरिंग प्रशन क्या आप ब्रहद सील सुधारों की बजाए एक सफल तकनिक बना सकते हैं दूसरा समय प्रशन क्या आप आपका विशेश व्यावसाई सुरू करने का सही समय है तीसरा एकादिकार प्रशन क्या आप एक छोटे से बाजार के बड़े हिस्से से शुरू कर रही है चोथा लोगों के बारे में प्रशन क्या आपके पास सही टीम है पांचमा वितरन प्रशन क्या आपके पास ने सिर्फ बनाने बलकि उसके वितरन का कोई तरीका है छठा स्थाईतो प्रशन क्या आपकी बाजार स्थिती भविश्य में 10 या 20 साल तक आपके व्यावसाई की रक्षा करने योग्य होगी साथमा सीक्रेट प्रशन क्या आपने एक अनूठा मोगा पहचाना है जिसे दूसरों ने नहीं देखा हमने पहले भी इन तत्वों पर चर्चा की है आपका उद्ध्योग कोई भी हो लेकिन बढ़िया बिजनस प्लान आपके व्यावसाई के प्रतेक भाग से संबंधित होता है यदि आपके पास इन सवालों के अच्छे जवाब नहीं है तो आप दुर्भग्य से नहीं बच सकते और आपका व्यावसाई भी है सफल हो जाएगा यदि आप इन सभी साथ नियमों का प्रियोग करते हैं तो आप भग्य हासिल करेंगे और सफल होंगे अगर इन में से पांच या छे भी सही काम कर रहे हों तो भी व्यावसाई चल पड़ेगा लेकिन क्लिन टेक ववल के बारे में असल बात यह थी कि उन लोगों ने इन साथ नियमों में से एक को भी नय अपना कर कमपनियों को शुरू कर रहे थे और इसका मतलब था कि वे लोग किसी चमतकार की उम्मीद कर रहे थे यह जानना मुश्किल है कि कोई विशेश क्लिन टेक कमपनी विफल रही थी बलकि लगबग सभी ने कई गंभीर गलतियां की थी चुकि इन में से कोई भी गलती आपकी कमपनी को बरबाद करने के लिए प्रयापत है इसलिए क्लिन टेक के हारने वाले स्कोर बोर्ड की अधिक कहराई से समिक्षा करना उचित है पहला इंजिनिरिंग प्रशन एक महान टेकनोलोजी कमपनी की मालिकाना टेकनोलोजी को अपने निकरतम विकल्प से बहतर परिरामवाला होना चाहिए लेकिन क्लिन टेक कमपनिया शायद ही कभी 2X तक बहतर होंगी 10X तक बहतर होना तो भूल ही जाए कभी कभी उनकी पेशकर्ष उन उत्पादों से भी बत्तर होती थी जिने उन्होंने परतिस्तापित करने की मांग की थी सोलर उर्जा कमपनियों ने बेलनाकार शोर कोशिकाओं का विकास किया लेकिन पहले अनुमान के लिए बेलनाकार कोशिक आई केवल एक अनुपात पाई के रूप में ठीक थी लेकिन उन्हें उतनी सीधी दूप नहीं मिलती थी जितनी आवशक थी कमपनी ने पैनलों के सेल्स को गरम करने के लिए अधिक सूरिय परकास के लिए मीरर का उपयोग कर इस कमी को पूरा करने की कोशिस की लेकिन मूर रूप से प्रारंबिक बिंदू के रूप में इसे दोबारा पाना मुश्किल था कमपनियों को टैनेक्स तक बेहतर बनने के लिए प्रियास करना ही चाहिए क्योंकि केवल व्रदशिल सुधार अकसर आखिरी उपयोग करता के लिए कोई सुधार नहीं होता है मान लीजिए कि आप एक नई विंटर बहिन विक्षित करते हैं जो कि किसी भी मौजूदा तकनिक की तुल्ना में 20% अधिक कुशल है जब आप प्रियोग साला में इसका परिक्षन करते हैं तब यह पहली बार अच्छा लगता है लेकिन प्रियोग साला परिनाम वास्तिक दुनिया में किसी भी नए उत्वाद द्वारा किये गई खर्चों और जोखिमों की भरपाई नहीं करेगा और यहां तक कि यदि आपका सिस्टम वास्तों में ग्रहाक द्वारा खरीदे जाने पर 20% बहतर ही है तो आप इसे बेचने के लिए इसके लाबों को बढ़ा चड़ा कर बताते हैं तो आपको संदे की नजरों से देखा जाता है जब आपका उत्पाद 10X तक बहतर हो केवल तभी आप ग्रहाक को पारदर्शी से रिष्टा उतलब्द करा सकते हैं दूसरा समय प्रशन क्लेंटे कुद्मियों ने खुद को बनाने के लिए कड़ी मेहनत की जब उन्होंने 2008 में अपनी नई कंपनियों की गोशनाएं की स्पेक्ट्रा वाट के सीईयो एंड्रियू विल्सन ने तब टी सोर कंपनी शुरू की जब 1970 के दसक के अंत में माइक्रो प्रोसेसर उद्योग शुरू हुआ था इसमें खोज करने और सुधारने के बहुत असर मोजूद थे दूसरा भाग सही था लेकिन माइक्रो प्रोसेसर समानतर रूप से तूर थे 1970 में जब से पहला माइक्रो प्रोसेसर बनाया गया था तब से कंप्यूटिंग ने केवल तेजी से बलकि बहुत तेजी से बढ़ी और विक्सित हुई इंटेल के शुरुवाती रिलेज उत्पाद के इतिहास को ही देखें पहला सिलिकॉन सोर सेल 1954 में बेल लेप्स द्वारा विल्सन की प्रेस विगवती से पहले ही पनालिया गया था दीरे दीरे और रेखिया रूप से फोटो वोल्टिक दक्षता में मद्यम वर्गी दस्कों में सुधार हुआ बेल के पहले सोर सेल में लगवत 6 प्रतिशत दक्षता थी आज की क्रिस्टिल ये सिलिकॉन को शिकाई और आदुनिक पतली फिल्म को शिकाउने इस ख्षतर में 25 प्रतिशत से अधिक दक्षता पार नहीं की है आने वाले लिफ्ट ओप 2000 के दसक के मद्यमें कुछ इंजिनिरिंग विकास हुए थे दीमी गती से चलने वाले बाजार में प्रवेश करना एक अच्छी रन्निती हो सकती है लेकिन केवल तभी जब आप के पास इसे ग्रहन करने के लिए एक निश्चित और यथार्तवादी योजना हो एस अपल क्लिन टेक कमपनियों के पास इन में से कुछ भी नहीं था तीसरा मोनोपली प्रशन 2006 में अरपती टेकनोलजी निवेशक जोन डोयर ने कहा था इंटरनेट के बाजार का आकार अर्बों डोलर में है और उर्जा बाजार ट्रिलियन डोलर में उन्होंने जो नहीं कहा वह यह है कि विशाल ट्रिलियन डोलर बाजारों का मतलब निर्दई खुनी परतिसपरदा है दूसरोंने डोयर को और अधिक बार परतिबिम्बित किया 2000 के दसक में मैंने दरजनो क्लिन टेक उदमियों की बात सुनी उन्होंने ट्रिलियन डोलर के बाजारों की कहानियों के साथ एसे शांदार रूप से पाउर पोइंट पर सूतियों को दिखाना शुरू किया जैसे कि यह है एक अच्छी और सच्छी बात थी क्लिन टेक के अधिकारियों ने सभी नए उदमियों के लिए प्रियाप्त उर्जा बाजार होने पर बल दिया लेकिन प्रतेक व्यक्ति का मानना था कि उनकी अपनी कंपनी बड़ी बने 2006 में सोर निर्माता मिया सोल के सीईयों डेव पियर्स ने एक कांग्रेस पैनल में कहा कि उनकी कंपनी एक विशेष परकार की पतली फिल्म सोर सेल विकास पर काम कर रहे कई बहुत मजबूत स्टार्ट अप में से एक थी कुछ मिनट बाद पियर्स ने भविश्यवानी की कि मिया सोल एक वर्स के भीतर दुनिया में पतली फिल्म सोर कोशिकाओं का सबसे बड़ा उत्पादक पन जाएगा एसान नहीं हुआ लेकिन हो सकता है कि उसने उनकी मदद ने की हो पतली फिल्म एक दरजन से अधिक सोर कोशिकाओं में से एक है ग्रहकों को किसी विशेश तकनीकी परवा नहीं होगी जब तक कि यह एक बेहतर तरीके से एक विशेश समश्या हल ने करती हो यदि आप एक छोटे बाजार के लिए एक एदवितिय समाधान पर मोनोपली नहीं बना सकते तो आप दूस पहिनाम में फर्श जाएंगे मिया सोल के साथ यही हुआ अपने विशिश्ट ताकवती रंजित करना एक अधिकार प्रशन को बताने का एक आसान तरीका है मान लीजिए कि आप एक सोर कंपनी चला रहे है जिसने सो मेगावाट की संयूक्त बिजली उत्पादन ख्षमता के साथ सफलता पूरवक सैंकडों सोर पैनल से स्थम स्थापित किये है चुकि कुल अमेरिकी सोर उर्जा उत्पादन ख्षमता नो सो पचास मेगावाट है इसलिए आपके पास बाजार का 10.53% हिस्सा है बढ़ाई हो आप खुद से कह सकते हैं कि आप एक सोलर बिजनस खिलाडी है लेकिन क्या होगा अगर यूएस सोर उर्जा बाजार वह बाजार ने हो क्या होगा यदि वह बाजार वैस्विक सोर बाजार है जिसमें 10 गीगावाइट की उत्पादन ख्षमता है आपके 100 मेगावाट आपको वास्तों में बहुत चोटी मचली दिखाते है अचानक आप बाजार के एक प्रतिसत से भी कम के मालिक हो जाते है और क्या होगा यदि यह वैस्विक सोर नहीं है बलकि सामन्य रूप से नवी करण यह उर्जा है नवी करण से विश्व स्तर पर वार्सिक उत्पादन ख्षमता 420 गीगावाट है अब आप बाजार के 0.02 परतिसत तक पहुँच के और 15,000 गीगावाट की कुल वैस्विक बिजली उत्पादन ख्षमता की तुलना में आपके 100 मेगावाट समूंदर में बस एक बूंद जैसा ही है बाजारों के बारे में कलेंटेक उद्मियों की सोच निरासा जनक रूप से उलजन में थी वे युनीक दिखने के लिए अपने बाजार को उदारता पूर्वक कम कर देंगे लेकिन यदि आप इस बारे में कल्पनिक हैं तो आप एक सब मार्केट पर हावी नहीं हो सकते हैं और विशाल बाजार अत्यदिक परतिसपर दीवे पहुँच से परे हैं अधिकांस क्लेंटेक संस्तापक शहर पालो आल्टो में एक नए ब्रिटिस रेस्टरा कोलने से ज़्यादा बेहतर नहीं रहे होंगे चोथा लोगों के बारे में प्रशन उर्जा की समश्याएं इंजिनिरिंग की समश्याएं है इसलिए आप क्लेंटेक कंपनियों को चलाने की उमीद करेंगे लेकिन आप गलत होंगे विफल होने वाले लोग चोंकाने वाली गैर तक्निकी टीमों द्वारा चलाए गई थे ये सेल्ज ओफिसर पूंजी जुटाने और सरकारी सबसीडी हासिल करने में अच्छे थे लेकिन वे उन उत्पादों के निर्मान में कम अच्छे थे जो ग्रहाग करीदना चाहते थे संस्ताफक कोश में हमने यह देखा कि सबसे सपस्ट सुराग सार्थक था क्लिंटे का दिकारी सूट और टाई पहनने के आसपास दोड रहे थे यह एक बड़ा रेड फ्लैक था क्योंकि वास्त्विक टक्नीशियन टी शट और जिंस पहनते हैं इसलिए हमने एक कंबल नियम स्थापित किया हमने किसी भी एक कंबनी को चुना जिनके संस्तापत पिछ मिटिंग के लिए तयार हुए हो सकता है कि अगर हम प्रते एक कंबनी की तक्नीक का विश्टार से मुल्यांकन करने के लिए समय निकाल चुके हैं तो भी हम इन बुरे निवेसों से नहीं बचेंगे लेकिन टीम एक तक्नीकी CEO में निवेस नहीं करती है जो तेजी से बेच सकता है उस CEO के साथ कुछ भी गलत नहीं है लेकिन अगर वह वास्तों में विक्रियता की तरह दिखता है तो वह शायद विक्री में खराब हो और तक्नीक में बत्तर हो क्लीन टेक कमपनियों ने प्रभावी रूप से सरकार और निवेशकों को आकरशित किया लेकिन वे अक्सर गरहाकों के बारे में भूल गई उन्होंने इसके बारे में कड़ी मेहनत करनी सीखी कि दुनिया प्रयोक साला नहीं है उत्पाद बेशना और वित्रित करना उतना ही महतोपून है जितना की उत्पाद महतोपून है इसराइली इलेक्ट्रिक माहन स्टार्ट अप जो 2007 से 2012 तक उभार पर था जिसने बिजली कारों के लिए स्विकारिय बैटरी पैक और चार्जिंग स्टेशन बनाने के लिए 800 मिलियन डॉलर से अधिक खर्च किया कंपनी ने एक ग्रीन विकल बनाने की पेशकर्श की जो अत्यदिक परदुशन कारी परिवहन टेकनोलोजी पर हमारी निवबरता को कम करेगी और यह केवल कम से कम एक अजार कारों से सुरू हुआ जो दिवालिया होने से पहले बेची कई इच संख्या थी यहां तक कि उन्हें बेचना भी एक उपलवदी थी क्योंकि उन कारों में से प्रतेक कार खरीदनी बहुत मुश्किल थी शुरुआत करने वालों को यह कभी सपस्ट नहीं था कि वे वास्तों में क्या खरीद रहे थे उन्होंने रेनाल्ड से से शेडान खरीदी और उन्हें इलेक्ट्रिक बैटरी और इलेक्ट्रिक मोटर के साथ फिट किया तो क्या आप एक इलेक्ट्रिक रेनाल्ड खरीद रहे थे या बेटर प्लेस खरीद रहे थे किसी भी मामले में यदि आपने इसे खरीदने का फैसला किया तो आपको हुप्स की एक स्रंखला से चलांग लगानी होगी सबसे पहले आपको बेटर प्लेस से अनुमोधन की आउशक्ता थी इसे पाने के लिए आपको यह साबित करना पड़ा कि आप बैटरी स्वेपिंग स्टेशन के करीब रहते थे और अनुमानित मारगों का पालन करने का बादा करते थे यदि आपने वह परिक्षा उतिल्ण कर ली हो तो आपको अपनी कार रिचार्ज कराने के लिए इंधन की आउशक्ता के लिए साइन अप करना होगा तभी आप सडक पर बैटरी पैक को स्वेप करने के लिए रोकने के नई व्यवार को सीखना शुरू कर सकते हैं बेटर प्लेस ने सोचा कि इसकी तकनीक खाश है इसलिए वेसपस्ट रूप से बाजार में कोई हलसल नहीं कर पाई बेटर प्लेस बोर्ड के निदेसक ने 2012 में कमपनी की संपत्ती को 12 लाख डोलर में बेशते समय कहा तकनीकी चुनोतियों के हमले का सफलता पूर्वक सामना किया गया लेकिन अन्य बादाओं से पार पाने में हम ऐस सफल रहे छटा स्थाई तो प्रशन प्रतेकुदमी को अपने विशेस बाजार में स्थाई बनने की योजना बनाना चाहिए यहे खुझ से यहे प्रशन पूचने से शुरू होता है दुनिया अब से 10 या 20 साल में किस तरह दिखेंगी और इसमें मेरा व्यावसाई कैसे फिट होगा कुछ क्लिन टेक कमपनियों के पास अच्छा जवाब था नतिजन सभी कमपनिया एक दूसरे को सरदांजलियां दे रही थी 2011 में दिवालिया होने के कुछ महिने पहले सोर उध्योग ने अपने अमेरिकी कारखानों में से एक को बंद करने के अपने फैसलों को सुनाया और कहा चीन में सोर निर्माताओं को काफी सरकारी और वित्य साहिता मिलती है हालांकि हमारी उतपादन लागत मूल रूप से नियोजित स्तर के नीचे और अधिकांस पस्चिमे निर्माताओं के तुलना में कम है फिर भी वे चीन में हमारे कम लागत वाले प्रतिस प्रतियों की तुलना में काफी अधिक है लेकिन दो हजार बारा तक चीन पर दो सरोपन नहीं हुआ था अपने दिवालियापन को स्विकारते हुए चर्चा करते समय अमेरिकी उर्जा विभाग द्वारा समर्थित अबाउंड सोर ने चिनी सोर पैनल कमपनियों से आकरामक मुल्य निर्धारन कारियों को दोसी ठहराया है वर्तमान बाजार स्थितियों में स्केल करने के लिए शुरुवाती चरण स्टार्ट अप कमपनियों के लिए बहुत कठोर नियम बनाई गए थे जब सोर पैनल निर्माता अपने उतपाद बेजने में परवरी 2012 में विखल रहे तब एक प्रेस वी गपती में चीन को दोसी ठहरायी जाने से भी पार चले गए और तीन प्रवक चीनी सोर निर्माताओं के खिलाब 950 मिलियन डोलर का मुगदमा दायर किया वही कमपनिया जो सोलेंडर के ट्रस्टी के दिवालियापन के रूप में उस वर्स एकादिकार, सडियंतर और हिंसक मुल्य निर्धारण में दोसी पाई गई लेकिन चीनी निर्माताओं से प्रतिसपरदा वास्तों में असंभव थी अगर क्लेंटेक उदमियों ने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया तो स्वामितों के प्रशन को हम दोबारा पूछेंगे कि चीन को मेरे व्यापार को खत्म करने से क्या यह रोग देगा जवाब के बिना परिणाम आपको आस्चरिय चकित नहीं कर सकता ग्रीन उत्वादन के निर्मान में प्रतिसपरदा की उमीद करने की विफलता से परे क्लेंटेक ने पूरी तरह से उर्जा बाजार के बारे में गुम्राध हरनाओं को ग्रहन किया था जवासम इंदन के अनुमान पर आधारित एक उध्योग को गुम्राध कर जिया गया था 2000 में अमेरिका की प्राकरतिक गैस का केवल 1.7% शेल से आया था पांच साल बाद यह आंकड़ा 4.1% तक पहुँच गया था फिर भी क्लीन टेक में से कोई भी इस प्रवर्ति को गंबेरता से नहीं ले पाया नवीकर्ण एक मातर रास्ता था जवासम इंदन समभवत भविश्य में सस्ता या क्लीन नहीं मिल सका लेकिन उन्होंने किया 2013 तक शेल गैस ने अमेरिका की प्राकरतिक गैस के 24 परतिसत पर स्वामितो स्थाफित कर लिया था लेकिन 2008 से गैस की कीमतें 70 परतिसत से अधिक तक गिर गई जो नवीकर्णिय उर्जा व्यापार माडल को तबहा कर रही थी फ्रेकिंग एक टिकाव उर्जा समाधान नहीं हो सकता है यह क्लीन टेक कमपनियों को नश्ट करने के लिए प्रियाप्त था जो इसे नहीं देख पाई साथवाँ सीक्रेट प्रशन प्रतेक क्लीन टेक कमपनी ने क्लीन दुनिया की आउशक्ता के बारे में पार्मपरिक सत्यक हिसाथ खुद को उचित ठहराया उन्होंने खुद को यह विश्वास करने के लिए ब्रमित किया कि वेकलपिक उर्जा समाधानों के लिए जबरदस्त सामाजी काउशक्ता ने सभी प्रकार की क्लीन टेक कमपनियों के लिए एक भारी व्यापार आउसर का उदे किया गोर करें कि सोर पर उच्षाई ही होने के लिए 2010 तक यह कितना पारंप्रिक हो गया था उस वर्स राश्वति जार्ज डवलू गुस ने सोर चत का बविश्य गोशित किया जो अमेरिकी परिवार को अपनी बिजली उत्पन करने में सक्षम बनाएगा निवेशक और कलिन टेक कार्यकारी बिल ग्रास ने गोशना की कि सोर की एक्षमता बहुत बड़ी है सोर निर्माता के ततकालिन सीईओ सूवी सर्मा सोलरिया ने स्विकार किया कि सोर के लिए सोने की भीड लग रही है यहां असली सोना दूप है लेकिन इस धारणा को गले लगाने के लिए दोड़ने से सोर पैनल कमपनियों के कई क्यू सिल, एवर ग्रीन सोर, स्पेक्ट्रा वाट और यहां तक की सभी ने अपने उर्जा नवाचार आदी कुछ नाम शुरुआच से दिवालियपन की अदालत में पहुँच चुके थे प्रते का हताहतों ने व्यापत सम्मेलनों का उप्योग करके अपने उज्वल वाइदा का वर्नन किया था जिस पर सभी सहमत थे महान कंपनियों के रहशे हैं सफल्ता के विशिष्ट कारण जो अन्य लोग नहीं देखते हैं सोशल इंटरप्राइज सिपकी मिथक क्लेंटेक उद्मियों का लक्षे सफल्ता से अधिक है क्योंकि अधिकांस व्यावसाई से प्रिवासित करते हैं क्लेंटेक बवल सबसे बड़ी गटना थी और सामाजी कुदमिता के इतिहास में सबसे बड़ा फ्लोग व्यावसाई के लिए यह परोपकारी द्रिष्टी कौन इस विचार से शुरू होता है कि निगम और गैर लाबकारी अब तक दुर्विय विरोध हैं निगमों की बड़ी शक्ती है लेकिन वे फिर भी उदेश्य के लिए गैर लाबकारी जनता के हितो का पीछा करते हैं लेकिन वे व्यापक अर्थ व्यवस्ता में कमजोर खिलारी हैं सामाजिक उद्मियों का लक्षे दोनों दुनिया के सर्वस्रेस्ट को जोड़ना और अच्छा करना है आम तोर पर वे ऐसा नहीं करते हैं सामाजिक और वित्य लक्षों के बीच ऐस पस्टता मदद नहीं कर सकता लेकिन सामाजिक शब्द में ऐस पस्टता एक समश्या है यदि कुछ सामाजिक रूप से अच्छा है तो क्या यह समाज के लिए अच्छा है या केवल समाज द्वारा अच्छा देखा जाता है जो कुछ भी ओडियंस से प्रसंसा प्राप्त करने के लिए प्रयाप्त है वह केवल ग्रीन उर्जा के सामन्य विचार की तरह पारंप्रिक हो सकता है कॉर्परेट लालच और गैर लाबकारी भलाई के बीच कुछ अंतर से प्रगति नहीं की जाती है इसके बजाए हम दोनों की समानता से इसे वापस आयोजित करते हैं जैसे ही निगम एक दूसरे की प्रतिलिवी बनाते हैं गैर लाबकारी सभी समान प्राथमिक्ताओं को धका देते हैं कुछ अलग करना समाज के लिए वास्तों में अच्छा है और यह भी एक नया बाजार एका अधिकार करने व्यापार को लाब पोंचाने की अनुम्ती देता है सबसे अच्छी परियोजनाओं को अंदेखा करने की संभावना है नयकी भीड के द्वारा काम करने के लिए सबसे अच्छी समश्याग सर किसी और को हल करने की कोशिस नहीं करती है टेसला साथ में से साथ टेसला कुछ क्लिन टेक कमपनियों में से एक है जो पिछले दसक के अंद में शुरू हुई थी उन्होंने क्लीन टेक की सामाजिक सर्चा को किसी से भी बेहतर बना दिया लेकिन उन्होंने सातों प्रश्णों के उत्तर जान लिये है जो सही मिले इसलिए वे सफल है टेकनोलोजी टेसला की तकनिक इतनी अच्छी है कि अन्यकार कमपनिया इस पर भरोसा करती है Demler टेसला के बैटरी पेक का उप्योग करता है Mercedes Benz टेसला पाउर ट्रेन का उप्योग करता है Toyota टेसला मोटर का उप्योग करता है General Motor ने टेसला की अगली चाल को ट्रेक करने के लिए एक टास्क पोस्ट भी बनाया है लेकिन टेसला की सबसे बड़ी तक्निकी उपलबदी किसी भी एकल भाग की घटक नहीं है बलकि इसके बजाए कई घटकों को एक बहतर उत्पाद में एकी करत करने की क्षमता है अन्त तक डेजाइन किये गए टेसला मॉडल एस सेडान इसके हिस्सों की तुलना में अधिक है उबोगता रिपोर्टों में कभी भी समिक्षा की गई किसी अन्यकार की तुलना में इसे सबसे ज़्यादा रेट किया गया है और मोटर ट्रेंट और आटोमोवाईल पत्रिकाउं दोनों ने इसे 2013 की कार आफ़दा इयर नाम दिया है समय 2009 में यह सोचना आसान था कि सरकार क्लिन टेक का समर्थन जारी रखेगी ग्रीन नोकरियां एक राजनितिक परात्मिक्ता थी संगिया निदी पहले से ही निरधारित की गई थी और कांग्रेस को कैप एंड ट्रेड कानून पारित होने की संभावना भी थी लेकिन जहां अन्य उदमियों ने उदार सबसिटी देखी जो एनिश्चित काल तक परवाही तो होती है टेसला के सीईओ एलन मस्क ने इसमें केवल हवसर देखा जनवरी 2010 में शोलेंडर ने ओवामा प्रशाशन के तहट एक साल पहले सबसीडी के सवाल के बारे में बताया और सबसीडी के सवाल को राजनेतिक बनाया टेसला ने US Department of Energy से 465 मिलियन डोलर का रिन हासिल किया 2000 के दसक के मद्य में आधा आरब डोलर की सबसीडी असंभव थी आज यह अचूक है केवल एक पल था जहां यह संभव था और टेसला ने इसे पूरी तरह से खेला मोनोपली टेसला ने एक छोटे से सब मार्केट के साथ शुरू किया जहां वह हावी हो सकता था हाई एंड इलेक्ट्रिक स्पोर्ट्स कारों का बाजार चुकि 2008 में पहली रोडस्टर ने उत्पादन लाइन को बंद कर दिया था इसलिए टेसला ने उन में से केवल 3000 कारें ही बेची लेकिन परतेक कार एक लाइक नो हजार डोलर मुल्य की थी जो मामूली नहीं थी थोड़ी कम महेंगी मौडल एस बनाने के लिए आउशक आर एंडी करने के लिए टेसला ने अनुमते दी और अब टेसला लगजरी इलेक्ट्रिक सेडान बाजार का भी मालिक है उन्होंने 2013 में 20,000 से अधिक सेडान बेचे और अब भविश्य में व्यापक बाजारों में विस्तार करने के लिए टेसला प्रमुक्स्तान पर है टीम टेसला का सीईयो उब वोगता अभियनता और विक्रेता है इसलिए यह आस्चरिय की बात नहीं है कि वह एक टीम को इकठा कर रहा है जो दोनों में बहुत अच्छा है एलन अपने करमचारियों को इस तरह से वर्णन करता है यदि आप टेसला में है तो आप विशेश बल के बराबर होने का चैन कर रहे है नियमित से ना है और यह ठीक है लेकिन यदि आप टेसला में काम कर रहे हैं तो आप अपने गेम को उपर उठाने का विकल्ब चुन रहे हैं वितरन ज्यादातर कम्पनिया वितरण को कम से कम समझती है लेकिन टेसला ने इसे इतनी गंभीरता से लिया कि उसने पूरे वितरण श्रंकला का स्वामितव करने का फैसला किया अन्यकार कम्पनिया सुतंतर डिलर्शिप्ट को देखती है पोर्ट्स और हुंड़ई कारें बनाते हैं लेकिन वे उन्हें बेचने के लिए अन्या लोगों पर भरोसा करते हैं टेसला अपने वहानों को खुद बेचती है और सेवाईं देती है टेसला के द्रिष्टिकोन की उपर की लागत पारंपरिक डिलर्शिव वितरन से कहीं अधिक है लेकिन यह गराहक अनुभाव और नियंतरन परदान करती है टेसला के ब्राण को मजबूत करती है और कमपनी के पैसे को लंबे समय तक बचाती है टिकाउपन टेसला किसी और की तुलना में तेजी से आगे बढ़ रही है इसके नेतरतव आगे के वर्सों में बढ़ने के लिए तयार है एक परतिष्टित ब्राण टेसला की सफलता का सबसे स्पस्ट संकेत एक कार अब तक के सबसे बड़े खरीद नेटियों में से एक है और हर दूसरी कार कमपनी के विपरीद इस स्रेणी में उब बहुताओं का विश्वास चीतना मुश्किल है टेसला के संस्तापक अभी भी इसके प्रभारी है इसलिए यह जल्दी ही कभी कम नहीं होगा रहश्य है टेसला जानता था कि क्लेंटेक कमपनियों ने फैशन में दिल्चस्पी ली है अमीर लोग विशेश रूप से ग्रीन दिखाना चाहते थे बले ही इसका मतलब उन्हें अपनी सबसे प्रिये या लक्की होंडा इंसाइट को चलाया आ जाए तो टेसला ने कारों का निर्मान करने का फैसला किया लियनार्डो दे केप्रियों ने अपनी सबसे पसंदीदा महंगी कार को टेसला रोड्स्टर के लिए हटा दिया जेनरिक क्लेंटेक कंपनिया खुद को अलग करने के लिए संगर्स कर रही थी टेसला ने रहशे के चारों और एक अनोखा ब्रांड बनाया कि क्लेंटेक प्रियावरणिय अनिवारिय की तुलना में एक सामाजी गटना से भी अधिक था औरजा 2.0 टेसला की सपलता साबित करती है कि क्लेंटेक के साथ स्वभाविक रूप से गलत कुछ भी नहीं था इसके पीछे सबसे बड़ा विचार यही है दुनिया को वास्तों में उर्जा के नए सुरोतों की आवशक्ता होगी उर्जा माश्टर संसादन है इस तरहे हम खुद को समझाते हैं घर बनाते हैं और आराम से रहने के लिए हमें जो कुछ भी चाहिए उसे बनाते हैं दुनिया भर में अधिकांस लोग आराम से रहने के सपने देखते हैं जो वैस्वी करण से गंभीर उर्जा चुनोतियों का कारण बन जाएगा जब तक कि हम नई तकनिक नहीं बनाते उर्णे द्रिष्टी कोण को दोहराने या समरदी के लिए अपना रास्ता फिर से वित्रित करने के लिए दुनिया में परियाप्त संसाधन नहीं है क्लेंटेक ने लोगों को उर्जा के वहिश्य के बारे में आशावादी होने का एक तरीका दिया लेकिन जब एनिश्चित काल तक आशावादी निवेशक ग्रीन उर्जा वित पोशित क्लेंटेक कंपनियों की सामने विचार पर 60 वाजी करते हैं जिन्में विसिस्ट व्यावसाई की युजनाओं की कमी होती है तो परिणाम एक बुलगुला था 2000 के दसक में नास्टैक के उदे के साथ वेकलपिक उर्जा फर्मों का मुल्यांकन करना और एक दसक पहले गिरना आप एक ही आकार को देखते हैं 1990 के दसक में एक बड़ा विचार था कि इंटरनेट बड़ा होगा लेकिन बहुत सी इंटरनेट कमपनियों के पास बिल्कुल वही विचार था और अन्य कोई नहीं एक उद्दमी मैक्रो स्केल अंतर दरश्टी से लाब नहीं उठा सकता है जब तक कि उसकी योजना माइक्रो स्केल पर शुरू नहीं हो क्लिंटेक कमपनियों को एक ही समश्या का सामना करना पड़ा इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि दुनिया को कितनी उरजा की जरूरत है लेकिन एक फर्म जो एक विसिष्ट उरजा समश्या के लिए बेहतर समाधान परदान करती है वहें पैसा कमा सकती है कोई भी क्षेतर कभी इतना महतोबों नहीं होगा कि इसमें भाग लेना केवल एक महान कमपनिय बनाने के लिए प्रयाप्त होगा तकनीकी बुलगुला क्लिन टेक से कहीं बड़ा था और दुरगटना और भी दर्पनाक थी लेकिन नब्बै के दसक का सपना साबित हुआ संशेवादी जिनोंने संदे कि कि इंटरनेट मौलिक रूप से परकाशन या खुद्रा विक्री या रोजमर्रा की सामन्य जीवन को 2001 में परमाने की रूप से बदल देगा लेकिन आज वे हश्यप और रूप से मुर्ख दिखते है क्या क्लिन टेक क्रेश के बाद सफल उर्जा स्टार्टप की स्तापना की जा सकती है जैसे विब 2.0 स्टार्टप सबलता पुर्वक टोटकों के मलवे के बीच लौच किया गया उर्जा समाधान के लिए मैक्रो की जरूरत अभी भी असली है लेकिन एक मुल्यवान व्यवसाई एक आला कोज और एक छोटे से बाजार पर हावी होने से शुरू होना चाहिए फेस्बुक ने दूसरे स्कूलों और फिर पूरी दुनिया में फैल जाने से पहले सिर्फ एक विस्वी देले पर इस सर के लिए एक सेवा के रूप में शुरू हुआ था उर्जा समाधानों के लिए छोटे बाजारों को ढूनना मुश्किल होगा आप रिमोट दूइपों के लिए डीजल को बिजलिस रोत के रूप में बदलने का लक्षे रख सकते हैं या शायद सतुर्ता पूरुट शेत्रों में सेन्य परतिस्टानों पर तुरित तैनाती के लिए माडूलर रेक्टरों का निर्मान कर सकते हैं विरोधावासी रूप से एनरजी 2.0 बनाने वाले उद्मियों के लिए चुनोती है धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम आईए चलते हैं अध्यायद 14 की ओर आपका दिन शुब हो अध्यायद 14 संस्थापकों के विरोधा भास हिंदी ओडियोबुक डोट कॉम पेपाल सुरू करने वाले 6 लोगों में से 4 ने हाइ स्कूल में कभी बंबनाई थे उन में से 5 सिर्फ 23 साल की आईउ से छोटे थे हम में से 4 सहिंत राजय अमेरिका के बाहर पैदा हुए थे तीन कमिनिष्ट देशों से थे चीन से यूपेन पोलेंड से ल्यूक नो से और सोवियत यूकरेन से मैक्स लेविनिन बंबनाना उस समय उन देशों के बच्चों में सामान्य बात थी हम में इसे 6 कोसन की रूप से देखा जाता था ल्यूक के साथ मेरी पहली बातचीप इस बात के बारे में थी कि वह क्रोनिक्स के लिए कैसे साइन अप करेगा जो चिकित सा पुनुरुथान की आशा में रुपे हुए थे मैक्स ने देश के बिना होने का दावा किया और इस पर गरो किया उसके परिवार को राजनेक लिंबो में डाल दिया गया था जब अमेरीकी ऐसे सिमेंस से बचने के दोरान यूए से सार द्वस्त हो गया था जो एक पार्क से सिर्फ गनित और इलिनोईस में विज्यान स्कूल से बच निकला था केवल केन हाउरी एक विशेसा दिकार प्राप्त अमेरीकी जो बच्पन के रूडी वादी के लिए फिट पैटता है वह पेपाल का एक मात्र एगल स्काउट था लेकिन केनी के साथियों ने सोचा कि वह हमारे बाकी हिस्सों में शामिल होने के लिए क्रेजी था और एक बड़े बैंक द्वारा पेस किये गई वेतन का सिर्फ एक तीमाही हिस्सा बना रहा था तो वह भी पूरी तरह से समन्य नहीं था क्या सभी संस्तापक ऐसा मन्य लोग होते हैं या फिर हम सिर्फ उनके बारे में सबसे ऐसा मन्य चीजों को याद रखते हैं वे उन्हें बढ़ा चड़ा कर पेश करते हैं अधिक महतोपून बात यह है कि कौन सा व्यक्तिकत गुन वास्तों में संस्तापक में महतोपून है यह अधियाए इस बात के बारे में है कि यह अधिक शक्तिशाली क्यों है लेकिन साथ ही साथ एक कंपनी के लिए एक विशिस्ट व्यक्तिके नेतरतों के बजाए एक विजलित प्रवंदग अधिक खतरनाक होता है अलग अलग प्रेहनाई कुछ लोग मजबूत हैं, कुछ मजबूर हैं, कुछ प्रतिवाशाली हैं, कुछ कमजोर हैं लेकिन ज़्यादातर लोग बीच में हैं चुकि इतने सारे संस्तापकों में अत्यधिक लक्षन लगते हैं तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि केवल एक संस्तापक के लक्षन दिखाते हुए अंत में अधिक लोगों के साथ फैटर टेली होगी लेकिन यह संस्तापकों के बारे में अजीब चीज़ पर कबजा नहीं करता है आम तोर पर हम विपरित लक्षनों को पारस्परिक रूप से अलग होने की उम्मीद करते हैं उधारन के लिए एक सामान्य व्यक्ती एक ही समय में अमीर और गरीब दोनों नहीं हो सकता है लेकिन यह संस्तापकों के लिए हर समय होता है स्टाटप सीईओ नकद गरीब हो सकते हैं लेकिन कागस पर करोड़पती हो सकते हैं वे सूलेन जटके और आकर्शक करिश्मा के बीच आ सकते हैं लगबग सभी सफल उदमी एक साथ अंदरूनी और बाहरी लोग हैं और जब वे सभल होते हैं तो वे दोनों परशिदी और बदनामी को अकर्शित करते हैं जब आप उन्हे बाहर निकालते हैं तो संस्तापक की लख्षण एक सामनय वितर्ण का पालन करते हैं लख्षणों का यह आजीब चरम शेयोजण कहाा से आता है वे जन्म से उपस्थित हो सकते हैं या किसी वेक्ति के परियावण से प्राप्त हो सकते हैं लेकिन शायद संस्तापग वास्तों में उतना चरम नहीं होता जितना वे दीखते हैं क्या वे रणनितिक रूप से कुछ गुणों को बढ़ा चड़ा कर दिखा रहे हैं या यह संभव है कि हर कोई उन्हें बढ़ा चड़ा कर पेश करता है, यह सभी प्रवाव एक ही समय में उपस्तित हो सकते हैं, और जब भी वे उपस्तित होते हैं, तो वे शक्तिसाली रूप से एक दूसरे को मजबूती देते हैं, यह चक्र आम तोर पर ऐसा मन्य लोगों के स साथ सुरू होता है, और उनके साथ काम करता है, और अधिक ऐसा मन्य लग सकता है, उधारन के लिए, वर्जिन ग्रूप के अरपति संस्ताफ़क सन रिचर्ड ब्रेंसन को लें, उन्हें एक प्रकरतिक उद्धमी की रूप में वर्नित किया जा सकता है, ब्रासंस ने 16 साल की उमर में अपना पहला व्यावसाय शुरू किया, और केवल 22 में उन्होंने वर्जिन रिकार्ड की स्थापना की, लेकिन उनके नाम के अन्य पहलू, ट्रेडमार्ख शेर के कम प्रकरतिक है, एक संदीग्दवे सटीक रूप से पैदा नहीं हुआ था, जैसा के ब्रेंस ने अन्य चरन गुनों को बढ़ाया है, मीडिया ने उत्सुकता पूर्वक उसे सिंगासन दिया है, ब्रासंस वर्जिन किंग है, पी यार का निर्विबाद राजा, ब्रांड आफ किंग इंग, ध किंग आफ देजर्ट एंड स्पेस, जब वर्जिन अट्लांटिक एरवेज न यात्रियों की सेवा करना शुरू किया, तो वह पे ब्रांसेस के चेहरे की तरह आकार के बर्फ के क्यूब के साथ आइस किंग बन गया, क्या ब्रेसन सिर्फ एक सामान्य वेवसाई है, जो एक अच्छी पी यार टीम की मदद से मीडिया द्वारा शेर बना हूँ, या क्या वह खुद बत्रकारों द्वारा अकेले ब्रांडेड परतिवाशाली पैदा हुआ है, जो छेट सार करने में इतनी अच्छे हैं, यह कहना मुश्किल है, शायद वह दोनों ही है, एक और उधान शान पारकर का है, जिसने अंतिम बाहरिस्तिती के साथ शुरुवात की, आप एक दिन उन्होंने श्यान के कीबोर्ड मिड हैक को हटा दिया, शौन लोग आउट नहीं कर सका, एक पी आई ने देखा कि जल्द ही संगी एजेंट उसे गिरफतार कर रहे है, शौन एक मामुली इनसान था, क्योंकि वह आसानी से पकड़ा गया, अगर कुछ भी हो तो परक योकरतों को एकतरित किया, जो इसे हर समय के सबसे तेजी से बढ़ते व्यावसायों में से एक बना देता है, लेकिन रिकोर्ड कमपनियों ने मुगदबा दायर किया, और संगीय न्याइदिस ने इसे शुरू करने के 20 महीने में ही बंद कर दिया, केंदर में एक पर बातचित करने के में मदद की और कमपनी के संस्तापक अध्यक्स मने, उन्हें 2005 में दवा उपयोग के आरोपों में काम के बीच से ही गिरफदार किया गया, लेकिन इस से केवल उनकी कुख्या तब बढ़ गई, जब से जस्टिन टिम्बर लेक ने उन्हें सोसल नेटव के लिका दोरा करता है, तो लोग पूचते हैं कि वह शौन पारकर ही है ना, दुनिया के सबसे परसित संस्तापक लोग भी हैं, एक कमपनी के बजाए हर से लिबरिटी एक व्यक्तिकत ब्रांड बनती है और उसे संजोती है, उधारन के लिए लेडी कागा सबसे परतिवा श जानता है या इसकी परवान नहीं करता है, वह इसी वेस बुसा पहनती है ताकि किसी भी अन्य पहनने वाले को अनेचिक मनों विग्यान के खक्रे में डाल दिया जा सके, गागा आपको विश्वास दिलाएगी कि वह इस तरह पैदा हुई थी, जैसे कोई और पैदा नहीं ह हुआ है, उसके सिर से बाहर आने वाले सिंगों के साथ एक जोंबी की तरह दिख रही है, इसलिए गागा को स्वे निर्मित मिधक होना चाहिए, राजा कहां से आते हैं, मानों मामलों में संस्तापक आंकडे नहीं नहीं हैं, ये पोरानिक कताओं से भरे हैं, ओडिपस स्पिकन्स की पहली को हल करने के लिए परियाप्त स्मार्ट था, रोमुलस और रिमस शाही खांदान में पैदा हुए थे और अनाथों के रूप में त्याग दिये गए थे, जब उन्होंने अपने वन्शावली की खोज की, तो उन्होंने एक शहर खोजने का फैसला किया, उन्होंने गोशना की, उनका नाश करूब जो दिवार पर चड़ेगा, कानून निर्माता और कानून म्रेकर, आपरादिक बहिशकार और राजा ने रोम को परिभासित किया, रोमुलस एक आतम विरोधी अंदरूनी व्यक्ति था, सामन्य लोग ओडिपस या रोमुलस की तरह नहीं है, जो वास्तों में जीवन को पसंद करते हैं, उनके बारे में पुरानिक संस्क्रणों में केवल चरम सिमाई याद की जाती है, लेकिन ऐसादार लोगों को याद र रहते हैं, समरदी के लिए उनकी प्रसंसा की जाती है, वो दुर्भगय के लिए दोसी ठैराया जाता है, आदिम समाजों को सबसे उपर एक मुलिक समश्या का सामना करना पड़ा, अगर उन्हें रोकने का कोई तरीका नहीं था, तो वे संगर से अलग हो जाएंगे, पर्तिदोंदियों ने धम की दी, समाज के लिए एक ही व्यक्ति पर पूरा दोस्ट डालना फाइवे मन्द था, कोई भी इस पर सहमत हो सकता था, जिसे हम बली का बकरा कहते हैं, एक प्रभावी बली का बकरा कोन बनाता है, संस्तापकों की तरह, बली का बकरा चरम और विर गर्स को कम कर सकता है, वह समुदाय का सबसे शक्तिशाली सदश्य है, बली से पहले, बकरों की अक्सर देवताओं की तरह, पूजा की जाती थी, एस टेक्स ने अपने पीडितों को उन देवताओं के सांसारी ग्रूपों में माना, जिन के लिए उन्हें बलितान दिया गया जब तक आपका संक्सिप्ट साशन समाप्त नहीं हो जाता, तब तक आप ते ओहारों में अच्छे कपड़े पहन सकते हैं, ये राजशाई की जड़े हैं, हर राजा एक जीवित बगवान था और हर बगवान एक हत्यारा राजा था, शायद हर आदुनिक राजा सिर्फ एक बली का बकरा है, जो अपने सुमे की बली में देरी करने में काम्याब रहा है, अमेरिकन रोयल्टी, कुछ हस्तियां जिनें अमेरिकी रोयल्टी माना जाता है, हम अपने पसंदीदा कलाकारों को भी सिर्फ देते हैं, एल्विस प्रेसली, चट्टान का राजा था, माइकल जैक्शन पोप का राजा था, ब्रिटनी स्पियर्स पॉप राजकुमारी थी, एल्विन अधिक बजन के कारण अपने सोचाले पर बैठे बैठे सतर के दसक में स्मे को नश्ट कर दिया और अकेले मर गई, आज उनके प्रतिरूपन करने वाले वसा और स्कैची है, दूबल और कूल नहीं, माइकल जैक्सन प्यारे बाल सितारे से एक एनियमित शरिर्ग रूप से प्रतिकूल नशे की लट के कारण काल में गए, दुनिया ने अपने परेक्शनों के वेरण में खुलासा किया, ब्रेटनी की कहानी सवीन से नट किया है, हमने उसे कुछ भी नहीं बन कूले में अपने बच्चों को लेने के लिए गवा आ दी, क्या वह हमेशा थोड़ा पागल थी, क्या प्रचार सिर्फ उसे मिला, या उसने और अधिक प्रचार पाने के लिए यह सब किया, कुछ गिरने वाले सितारों के लिए मृत्यू पुनुर्थान लाती है, जेनिस ज यह सेट 27 कलब के रूप में अमर हो गया, 2011 में कलब में शामिल होने से पहले, एमी वाइन हाउस ने काया, उन्होंने मुझे जीवन देने के लिए कोशिश की, लेकिन मैंने कहा, नहीं, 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 शायद जीवन इतना एवांचित लग रहा था, क्योंकि यह अमरताओ के मार्क को अवरुद कर रहा था, हम वेकलक्पी ग्रूप से टेकनलोजी संस्ताफकों की पूजा करने को तुछ मानते हैं, हम बस उने के वलहस्तियां मानते हैं, हवर्ड यूजेस ने प्रशिदी के लिए 20-20 स्ताफदी के टक्निकी संस्ताफक का सबसे नाट किया मसला है, व रहे हमेसा लगजरी के वजाए इंजिनिंग में अधिक रूची रखता था, उन्होंने 11 साल की उमर में हियूस्टन के पहले रेडियो ट्रांसमिटर का निर्मान किया, उसके बाद उन्होंने शहर की पहली मोटर साइकल बनाई, 30 साल की उमर में, जब वह होलिवूड तक्न की सीमा पर था, तब उसने 9 व्यवसाई ग्रूप से सफल फिल्में बनाई, लेकिन हुजेज विमानन में अपने समानांतर करियर के लिए भी और परशिद्ध था, उन्होंने विमानों को डिजाइन किया, उनका निर्मान किया, और उन्हें स्में पाइलेट किया, हुजेज इस ने सिर्ज एर स्पेड सबसे तेज ट्रांसकांटिनेटल उडान और दुनिया वर में सबसे तेज उडान के लिए विस्वर रिकॉर्ड स्थाफित किये, हुजेज हर किसी की तुलना में उडने के लिए मसुहुर था, उन्होंने लोगों को बताया कि वह केवल एक मानव ही है, ने की ग्रीक ईश्वर उनके वकील ने संगी अदालत में एक वार तरक दिया था, यूजेस ने वकील को यह कहने का मुक्तान किया कि एक आदमी और मेरे लिए समान मानकों को लागूर नहीं कर सकते हैं, लेकिन न्यूयार्क टाइम्स के अनुसार, न्यायदिस या यूस्टेन को विमानन में उनकी उपलब्दियों के लिए 1949 में कॉंग्रेस के स्वर्ण पदक से समानित किया गया, कई साल बात राश्पति डियूमेन ने उन्हें वाइट आउस में बुलाया, यूजेस के अंत की शुरुवात 1946 में हुई, जब उन्हें अपने तीसरे और स सबसे खराब विमान दूर गटना का सामना करना पड़ा, अगर तब वह मर गया होता, तो उसे हमेशा के लिए सबसे खतरनाक और सफल अमेरिकियों में से एक के रूप में याद किया जाता, लेकिन वह मुश्किल से बच गया, वह दर्द निवारकों का आदी हो गया, और ज कि कम लोग एक क्रेजी व्यक्ति को परेशान करना चाते हैं, लेकिन जब उसके इस क्रेजी पन की वज़े से उसका जीवन बदल गया, तो वह इतना बहबीत हुआ कि दयालुता की एक वस्तू बन गया था, हाल ही में बिल गेट्स ने दिखाया है कि अत्यदिक केंदरित सब अत्यदिक केंदरित हमलों को कैसे आकरशित करती है, गेट्स ने संस्ताफक आर्केटाइप को अवशोशित किया, वह एक अजीव सहयोगी, बाहरी व्यक्ति और दुनिया का सबसे धनी व्यक्ति था, क्या उन्होंने एक विसिस्ट व्यक्तितव बनाने के लिए गणनेतिक ग्रूप से अपने गीकी चस्मे का चैन किया, या अपनी ए सुरक्षित निरस्ता में क्या उसके गीक चस्मा उसे चुनते हैं, यह जानना मुश्किल है, लेकिन उनका प्रभूतव निर्विवाद था, माइक्रोसोप्ट के विंडोज ने 2000 में ओपरेटिंग सिस्टम के लि मुझे नहीं पता, पर यह एक अच्छा सवाल है, यूएस डिपार्टमेंट आप जस्टिस ने खुद को असिस्ट परसनों तक सिमित नहीं किया, उन्होंने एक जांच खोली और माइक्रोसोफ्ट पर एंटी कमपेटिव आचरन के लिए मुग्दमा चलाया, जून 2000 में एक अधालत ने आदेश दिया कि माइक्रोसोफ्ट अलग हो जाए, बिल गेट्स ने 6 मएने पहले माइक्रोसोफ्ट के CEO के रूप में पद छोड़ दिया था, उन्हें अपने अधिकान समय को नई तकनिक के निर्मान के बज़ाई, कानूनी खत्रों का जवाब देने के लिए आद में उन्होंने अपील की, तब एक अदालत ने ब्रेकप आउडर को उलट दिया और माइक्रोसोफ्ट ने 2001 में सरकार के साथ समझोता कर लिया, लेकिन तब तक गेट्स के दुस्मनों ने पहले से ही अपने संस्तापक की पूरी कमपनी को उससे अलग कर दिया था, और मा के यूग में प्रिवेस किया, आज गेट्स को टेकनोलोजिस्ट के बजाए एक परोपकारी के रूप में जाना जाता है, राजा की वापसी, जैसे ही माइक्रोसोफ्ट पर कानूनी हमला बिल गेट्स के प्रभूतों को समाप्त कर रहा था, स्टीव जोग की एपल में वाप कार थे, पसंदीदा सिस्टम को बंद किया, और अपने समय को महान उत्पादों के बारे में सोचने में बिताया, गेट्स एक व्यापारी थे, उन्होंने अपने उत्पादों को खुला रखा, लेकिन दोनों अंदरूनी वेब बाहरी लोग थे, और दोनोंने कमपनियों को आगे बढ़ाने के लिए पुश किया, उन्होंने उन उपलवदियों की शुरुवात की, जिने कोई छू भी नहीं पाएगा, यह विश्वास करना मुश्किल है कि इस तरह के अजीब पर्थाओं से एपल के वल आहार का हिस्सा नहीं थे, लेकिन 1985 में इस सभी संकीता ने उ भावी डंक से जोब को अपनी ही कमपनी से निकाल दिया, बारा साल बाद एपल में नोकलियों की वापसी से पता चलता है कि व्यापार में सबसे महत्व पूर्ण कारिये, नए मुल्यों के निर्मान को एक सुतर में कम नहीं किया जा सकता है, जिने पेशवरों द्वारा ला पर ला दिया था, उस साल माइकल डेल ने मशूर एपल के लिए कहा, मैं क्या करूंगा, मैं इसे बंद कर दूंगा, और शेर दारकों को पैसे वापस दे दूंगा, बदले में जोब ने खराब स्वास्ते के कारण 2011 में इस्तिपा देने से पहले, आईपेड 2001, आईपोन 2007 औ और आईपेड 2010 की शुरुआत की, और अगले ही साल एपल दुनिया की सबसे मुल्यवान कमपनी बन गई थी, एपल का मुल्य महतवपोन रूप से किसी व्यक्ति विशेज के एगवचन दरश्टी पर निर्वर करता है, यह आजीब तरीके से संकेत देता है, जिसमें नई ट यह संस्तापक आधिकारिक निर्ने ले सकता है, मजबूत व्यक्तिकत वफादारी को प्रेरित कर सकता है और दसकों तक आगे की योजना बना सकता है, विरोधावासी रूप से परशिक्सित पेसेवरों द्वारा कारियरत ऐ व्यक्तिक नोकरशाही किसी भी जिवन काल से आई लेवल मैनेजमेंट के साथ कारिया करते हों, व्यवसाई के लिए सबक यह है कि हमें संस्तापकों की आउशकता है, चाहे कुछ भी हो हमें संस्तापकों के बारे में अधिक शेहन सील होना चाहिए, जो आजीब या चरम लगते हैं हमें ऐसा दारन व्यक्तियों को केवल ब्रद सेलता से परे कंपनियों का नेतरतों करने की आउशकता है, संस्तापकों के लिए सबक यह है कि इस शर्थ को छोड़कर व्यक्तिकत महतव और अनुकर्ण का आनंद कभी नहीं लिया जा सकता है, कि किसी भी समय व्यक्तिकत की उख्याता और राक्षज जैसे व्यवहा के लिए इसका आदान परदान किया जा सकता है, इसलिए सावधान रहें। कि हमें एन रेंडियन प्राइम मूवर की पूजा करने के लिए बुलाया जाता है, जो उनके चारों और से हर किसी से सोतंतर होने का दावा करते हैं। इस संबन में रेंड एक मात्र आदे महान लेखक थे, उनके खलनाएक असली थे, लेकिन उनके हीरों नकली थे। कोई गल्ट का गुलच नहीं है, समाज में कोई अलगाव नहीं है, अपने आप में विश्वास करने के लिए, कि देविये आतम प्रयाप्तता के साथ, निवेश एक मजबूत व्यक्तिका प्रतिक नहीं है, बनकि उस व्यक्तिका है, जिसने भीर की पूजा को गलत किया है। एक संस्तापक के लिए सबसे बड़ा खत्रा मिथक को निश्चित मानना है, जिससे वह अपना तिमाग खो देता है, लेकिन हर व्यवसाई के लिए समान रूप से कप्टी खत्रे वह सभी मिथक बावनों को खोना और ग्यान प्राप्त करना ही असली उदेश्य है। धन्यवाद हिंदी ओडियोगुक डोटकॉम आपका दिन शुब हो।